चलिए तो हमको बात कर रहे थे NCEIT बुक्स के बारे हैं तो इसमें कच्छा छटवी से लेकर कच्छा नौवी तक की सभी बुक्स देख चुके हैं कच्छा दसभी की भी आपकी एक बुक्स हम लोग खतल कर चुके हैं लोगतंत्रिक्राज़नेटी 2 के नाम से उसे पूरी तरह से कंप्लीट कर चुके हैं अब हमें करनी है संकालीइन भारत 2 को आपकी बुक्स का नाम है उसी को हम लोग बात करनी हैं यह Google की वोक्स है, एक बात आप लोगों यहाद रखिए, अगर आप Civil Service for State PCS, इनकी एक्जाम की तैयारी कर रहा हैं, तो आप NCEIT समय रहते हुए पढ़ लें, और जो जो आपको NCEIT जरूरी हैं, वो सभी आपकी टेलिग्राम पर डाल दे गए हैं, वहां से डाउनलोड करके र और एक बात में इसा याद रखिए, अगर वैसे आप लोग कक्छा 20 से कक्छा 12 तक ही पढ़ लेते हैं, तो बहुत अच्छी बात हैं, अगर आपके पास टाइम नहीं है, कुछ जाना ही वैस्ते हैं, तो आप कक्छा 9 से लेकर कक्छा 12 तक तो आपको पढ़ना ही है, हर हाल म आप इतना कर सकते हैं कि जैसे आप देखिए कि हिस्टरी की बुक्स लिए, NCEIT पढ़ लिए और एक कोई आप इस्पेसल बुक्स पढ़ लिए इन से सम्मंदित, तो चाहिए आप पॉलिटी की बात करें तो पॉलिटी में आप NCEIT पढ़ लिए, एहम लक्षमी कान पढ़ स सकता नहीं है, इनी से आप लोग नोट्स भी बना सकते हैं, बहुत अच्छी तरह के से, किसी दूसरे की नोट्स लेने की वज़ाए अगर आप खुद बनाएं तो मुझे लगता है कि आपको आसान होगा पढ़ने में, और तयारी भी आपकी वेहतर हो सकती है, तो आज हम ल अच्छा दस की बोबोल, ठीक है, सभी डाल दी गई है, पीडियाक वहां, वहां से डाउंडोड कर लें और बाकी ये पढ़ते रहे हैं, जो भी आपको ज़रूई लगी, ठीक है, सबसे पहले तो आप भारत का संभिदान देख लिए, मुझे लगता है कि भारत का संभिदा हम भारत की लोग भारत को एक संपूर, प्रभुद्ध संबन समाजवादी, पंत निर्पेथ लोकतांत्रिक गड़राज बनाने के लिए, और उसकी समस्त नाग्रेकों को सामाजी कार्थिक और राजनितिक न्याय, बिच्चार, अधि वेक्ती, विश्वास धरम और उपासन की सुतनता, पितिष्ठा और अउसर की समता प्राप्त कराने के लिए, तथा ओंसम में बेक्ती की गरिमा, अवरार्ट की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंदुता बढ़ाने के लिए, दर्ड संकल्प कोकर अपनी समिधान सभा में, आज तारीक 26 नवंबर 19 24 को इत्त द्वारा इस समिधान को अंगीकित, अधीनिमित और आत्मप्रिट करते हैं, एक बात आप लोग को पता होना चाहिए, कि आपका कुछ प्रावधानों के साथ समिधान आपका लागू हो चुका था 26 नवंबर उन्निश्चित को, लेकिन पूरी तरह से अगर आप स विसाय सुची की बारे में बात करेंगे, तो कौन-कौन सी चेक्टर भी देखना है, तो चेक्टर एक में आपका संसाधन एवं विकास की बारे में दिया गया है, इसके बारे में विस्ताल से बढ़ेंगे, बन वन जीब संसाधनों के बारे में बात करेंगे, जल संसाधन द देख लेंगे और विसे भी सब्धावलिया आपके रहा जांगी किसे कहते हैं पर्यया भूखोल क्या है इस तरह की जो भी सब्धावलिया शटेता है Ses ए करणवा जाती है अब सबसे जरूरी एक सूचना रहती है बहरत का समिरान harap आप चार में आपके नांग्रिकों के मू giants कर्तब दिये गए जिस तरहसे आपको मौलीग अधिकार मिली हुगे हैं यानि कि उसी तरह से आप जोड़का देख सकते हैं कि आपकि सी बरी वरुसा करते हैं तो आपका क्या हो मौलीग अधिकार मालए सामते हैं और उसका कर्तब भी क्या है कि उस भरोसे को बरकरा रखा जाए यानि कि उस भरोसे को नात तोड़ा जाए यही मौली कर्तब होते हैं यानि कि सरकार आपको कुछ अधिकार दे रही है तो आज जैसे बोलने का अधिकार दे रही है आपको तो आपका भी तो कर्तब बनता है कि इसा नहीं कि बोलने के अधिकार का गुर्वियों करते हुए किसी को गाली देने लगें आपको धर्ना पिदरसन का और अंदुलन करने का मौलिक अधिकार दिया जा रहा है अधिकार है अपके देश में तो ऐसा नहीं कि आप सरकारी संपत्ति को जलाएं किसी दूसरे को चोट पहुँचा है या नहीं पहुँचा है तो इस तरह कि आपके मौलिक कर्तब है याद रखिए आपके अगर देश में मुझे लगता है कि अगर मौलिक अधिकार और जो आपके कर्तब है इन दो को सभी जागरू को जाये इन दो के पिदि तो आपके 80-90% समस्याइं जो हैं वो आराम से कर्तब हो सकती है समझ रहे आपको यही दोनों कारण बने हुए है कि लोगों को जिने नागरिकों को अपने अधिकार पता है उन्हें कर्तब पता नहीं है जिने कर्तब पता है उन्हें अधिकार पता नहीं है और सभी देखते भी नहीं है इसके बारे में जादा सोचते भी नहीं है यह आपका अनुच्छ इंक्यावन का है इसमें आपके समलेते हैं मूल कर्तब भरत के पिदेख नागरिग का या कर्तब होगा क्युग है समगों करें समीधान का पराओधान आपसमाज़ करें जैसे आपकी आदर्स, उसके आदर्स हैं, जो संस्थाएं हैं, राष्ट दर्जे, राष्टगान हैं, उनका सब का आदर करें, ये जवर्जस्ती नहीं है आपकी पर कि आप लोग इसे पालन करना चाहिए, लेकिन आपका कंतब है कि इसे पालन करना चाहिए, अब आप देखत पर आपका सुदंता के लिए हमारे राप्टी आंदुरुन को पेरेद करने वाले उच आदासों को हिदय में सजोई रेखें और उनका पालन करें भारत की संद्रभूता एकता उखंडता की रक्षा करें और उससे अच्छुन बना रेखें देश की रक्षा करें और आहान किये जाने पर राष्ट की सिवा करें भारत की सभी लोगों में समरस्ता और समान भात्ति की भावना का निर्माण करें जो धरम भासा और प्देश या फिर बर्ग पदा धरित सभी भेदभाव सी परिवों ऐसी पिधाओं का त्यार करें जो महलाओं के सम्मान की विरूत हो। दूर रखें। लेकिन आप देखते हैं कि सबसे पहले जब भी आंदोरन होता है या कुछ इस तरह के काम होते हैं। तो सबसे पहले सरकारी संपत्ती की तोड़-पोड़ की जाती है। बसे जलाना, रेलवे पटली को उखारना, रेलवे जलाना तो आप देखते रहते हैं। इसलिए कि आप देखते हैं, जोगी सारवजेनेक संपत्ती की वहानी होती है। उनकी आखेर लाष्ट में भरपाई आप लोगों भी आमजन्ता को ही कहनी बढ़ती है। तो इससे पर्चेतर हैं। बैक्ति के तो सामुही गतिविधियों की सभी चेतरों में उतकर्स की और बढ़ने का सतक पिर्यास करें। जिससे राष्ट नेंतर बढ़ते हुए प्रतन और उपलवदियों की नई उचाईयां को छू सके। यदि माता पिता यासन रख्चत हैं तो 6-14 वर्ष तक की आयूवाली अपने यह था इस्तिती बालक या पिती पाल को सिक्छा के उससर पिदान करें। याद बरकिए अगर आपका कभी मेंस में लिखने के लिए आता है क्योंकि आपको देखते हैं MPPSC, UPPCS की जो इस्टेट PCS हैं उन्हें पूंच लिया जाते हैं। अगर आपको सभी 11 के 11 जो आपके मौलिक कर्तब हैं यह आपको याद हैं अगर सभी करम से याद हैं तो ही करम डालें इसका। अगर आपको करम से याद नहीं है तो आप 10 लेगा कर लिख सकते हैं। यह करम डालने की आपको जरूरत नहीं है। यह तभी डालें जब आपको clear याद है तो आज इसमें नहीं बात करा हूं कभी भी point तभी दें जब आपके पास निर्धारिट point हो आपको सभी point याद हो परना आप डेस्ट लगाकर लिखें तो बहतर रहेगा आपकी लिए तो इस तरह से आपका यह हो जाता है मूल कर तब आपकी और इसमें बचता है आपका हम लोग पहला दिया देखेंगे संसादन एवं पीकास के बारे में जानेंगे इसमें कि देखेंगे मैं सब कुछ किलियर कर देखेंगे संसादन एवं बिकास के बारे में जानेंगे एक बात यहां बता देना चाहिता हूं कि देखेंगे मैं सब कुछ किलियर करके ही डालता हूं आप लोग कमेंट करते रहते हैं कि वो कच्छा दस्वी पॉलिटी की नहीं पड़ाई राजनी दिविग्यान तो याद रखी एक बात देख जरूर लिए करिएगा तेले लिष्ट सूची में जाकर वहां जरूर वियाक की उपराउद्यान तो यानि कि पॉलिटी की भुक्स भी पड़ा दी गई है आज हमें बाद कर रहे हैं संकालीन भालत के बारे में सेकेंड के बारे में इसे भी उसके बाद तीन बुक्स और बश्ती हैं कि उन्हें भी हम लोग करम से देखेंगे संसाधन एवं विकास क्या आप उन बस्तूओं का नाम बता सकते हैं जो गाओं और सहरों में हमारे जीवन को आराम पहुंचाते हैं ऐसी बस्तूओं की एक सोची तेयार करें इनको बनाने में प्रयोग होने वाली पदालतों का उपयोग बताएं याद रखिए अपने सोच कि आपको बनाते हुए नहीं बैठना है सेविल सर्वेस या अच्टेट पीसेस में आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप पैक्टीकल करते हुए बैठते रहें तो आपको के बंद दिमाग में सोच लिया करिएगा सोची बनाने के लिए आ रहा है या पिर कहीं प्रयोग पी ऐसा आपको सब्द नहीं मिलेगा जो आपको समझ में ना है बस आपको बड़े मन से पढ़ना है हमारी परयावन में उपलब्ध पितेकबस्तु जो हमारी आवस्तक्ता को पूरा करने में प्रयोप्ध की जा सकती है और जिसको बनाने की प्रोदभी की उपलब्ध है जो सोचिए कि आज से पहले और कई साल पहले आपने देखा है कि रेद बजरी का काम नहीं जो अभी नदियों में आती है उसका उप्योड़ नहीं होता था तब तक वो मेरे अलिए या हमारे लिए सबके लिए संसाधन नहीं थे आप देखते हैं कि लुहा बहुत पहले से था लेकिन लुहा का प्रियोग नहीं होता था तब तक हमारे लिए वो संसाधन नहीं था तो आप कह सकते हैं कि जो भी आपकी जरूरत हो और वो प्योग करने लाइक हो प्योग करने लाइक तो उसे ही हम लोग संसाधन कर देते हैं मानो संसाधन, मानो पूंजी सबसे बड़ी पूंजी है आप जापान को देखिए दो बार परमाडू हमला धिलने के बाद 1945 में आपने देखा है कि फिर भी विक्सित देशों की सूची में जा खड़ा हो रहा है तो वहां कि अभी कुछी दन पहले राष्ट अद्देश ने कहा था राष्ट पे मुग ने कि हमारी सबसे बड़ी बिजय है कि हमारे आप मानो पूंजी है यानि कि हमारे आप कारसी पूंजी है लोग पड़े लिखे हैं, लोग जानते हैं समझ रहे हैं? एक कावण भी सुनते रहते हैं तो वह था कि दस गंटे की जगए 12 गंटे काम कर सकती है और कई जगए आप ने सुनाएगी हर्ताल होती है बहुत हो रही हिस तरही कि जो भी कमपटीयों के खराब हर्ताल हो रही है असरे करकार के तो समय कम्पटीवानी क्या करते है पदा है कमपनी में जो मज़दूर काम करते हैं वहां की बात कर तो क्या होगा कि हर्टाल कर रहा हैं तो पूरी तरह से बंद कर जाएगी कंपनी तोड़-फोड करेंगे सरकारी संपत्ती की तोड़-फोड करेंगे तो इसलिए हम लोग पिछड़ी रहे गए हैं कि अश्यागे हमसे बेटर इस्तिती में चायणा पहुंच चुका है कहा जा रहा है कि एडिप के मामले में चायना कुछ सालों बाद पहले नंबर पर पहुंच जाएगा और देखते हैं आप लोग वैसे भी बहुत से डेक्स आते हैं जिनमें चाहिना हमसे ऊपर ही रहता है समझ रहे हैं? हमारे परियावन में उपलव्द बस्तुऊं के रूपांतर्ण विक्रीपरक्यती पुरुधव्दोगी संस्थाओं के पारस पर ही कृयात्मक सम्द्में ने हैते मानोपुरुधव्दोगी द्वारें प्रक्यती के साथ किया करते हैं और अपने आर्थिक विकास की गती को तेज करने के लिए संस्थाओं कर निर्माद करते हैं क्या आप भी अन्वस्त बहुत से लोगों की तरह संसाधन को प्राक्टिक उपहार समझते हैं ऐसा नहीं है संसाधन मानवी ये क्रियाओं का पईडाव मानव स्वयम संस्थाओं कमात्कूंड हिस्सा है बेपर्यावण में पाए जाने वाले पदार्थों को संस्थाओं में परिवर्थित करते हैं और उने प्रेयोब करते हैं, इन संस्थानों का बरेगी कर निम्नितकार से किया जा सकता है एक बात आप सोचिए, कि आप लोग यी तो संसादनों को बनाते हैं कहा जा रहा है ना कि मानव संसादन सब से ऊपर है आप सोचिए कि परयाबड में हजारों बस्तू हैं हमारी धर्ती पर हाजारों बस्तू है, हाजारों तरह की पतारत अपलब दे, क्या सबको पता है कि इस तरह का यूज होता है, जब आप ही इसे यूज के काविल बनाते हैं, उपयोग के काविल, तब जाके वो संसाधन बनता है, कोई ही बस्तू अपने आप में पूरी तरह से स संसाधन ना बनाए यानि कि उसकी जाचपरक ना करें आप देखते रहते हैं कि कई तरह की सब्गियां बनने लगी है जो पहले नहीं बनती थी तो मानों ने उस परकार किया और जाना कि इसकी भी सब्गी बन सकती है तो वह भी वहारे लिए संसाधन हो गया एक तरफ सी समझ है तो यही है अगर संसाधनों की पेकार की बात करें तो उत्पत्ति के आधार पर जैब और असेब और सामपेटा के आधार पर नभी करनी है योग और आणभी करनी है योग नभी करनी है उर्जा पर वी देख रहे हैं आप लोग किस तरह से जोड़तिया जा रहा है स्वाम प्रक्ति प्रुद्ध की और संस्थान संस्थाओं के मध्ध अंतर संबनध यह माना हो गया अब करेवन प्रक्ति की संस्थावो तर्या नहीं थिये गए आप देख सकते़ हैं हैं कि koola कोईला है फिर या कच्चा तील हूँ एक समय के बाद इस खतम हो जाएगा और आप जानते हैं कि कोईला हो या फिर कच्चा थेल इसे बनने में 1000 साल लगते हैं और अगर आप सूर से अगर सूर से हमारे उर्जा प्राप्त करेंगे या पवन से या जल से तो ऐसी उर्जा हैं इस से ऐसी उर्जा मिलेगी जो जब तक आप सुचिए हवा चलेगी तक तक आपको उर्जा मिलती रहेगी आप समझ सकते हैं कि पबन जिस दिन चलना बंद हो गई उस दिन हमारा भी रहना इस पित्वी पर मुश्कर हो जाएगा तो आपके साथ साथ यह चलती रहेगी यह आप उसके साथ साथ चलती रहेगे उसके बाद आ नभी करनी है यह योग इसमें पुना चक्रिये जैसे धातू आ चक्रिये जैसे जीवास इनन मान भी अगर की बात करें तो सरचनाए एवं संस्थाए मात्रा एवं गुडबत्त क्रिया खलाग पितिक संबर्ग में कम से कम दो संस्थानों की पैच्छान करें संसाथनों की पिकार उत्पत्ति के अधार बागे हम बात करें तो जैब संसाथनों इन संसादनों की प्राक्ती है जीव मंदल से होती है और इनमें जीवन व्याप्त हैं लुआ मस्या नंवर्जय और पसुर हैं यह आपके जयव संसादनों में आते हैं जाते हैं अगर सामप 2010 कि आगर पर बात करें तो नभी करनी यंग संसादन चेहां निजह बहुत दीम रसाईने उयांत्रिक टपन किया जा सकता है उन्हें नभी करण योग अत्वा उना पूर्तियोग साधनों कहा जाता है, संसाधन कहा जाता है, उधारन के लिए ले सकते हैं सो और पबन उर्चा, जल बन और बन जीवन, इन संसाधनों को सतत अत्वा प्रभास संसाधनों में विवाजित किया गया है, फिर दूसरे आपकी आध इन संसादनों का विकास एक लंबे भू बिक्यानिक रत्राओं में होता है. खणे जो और जीवासमी इनन इस पेकार के संसादनों की उधारन है. इनके बन्य में लाकों बर्स लग जाते हैं, कि राकों, हजारों लाकों साथ लग जाते हैं? इन में से कुछ संसादम जैसे दातू में पुना चक्री हैं, कुछ संसादम जैसे जीवास में इनन आचक्री हैं, वे एक बार के प्रयोग के साथ ही खतम हो जाते हैं, लोहा आप देखते हैं, इस टेल देखते हैं, या पर कोई और भी दातू देखते हैं, तो जैसे ही आप द जानते हैं कि जब आपकी गाड़ी में प्यट्रोल लगता है, उसके बाद आप चलाते हैं तो उसे दोबारा ऐसा कुछ नहीं बचता है, उसमें की दोबारा उपयोग कर सकते हैं, अगर स्वामित्य के आधार पर हम लोग संसादनों की बात करें तो बैक्तिकत, बैक्तिकत संस संसादन, संसादन निजी बैक्तियों के स्वामित्य में भी होते हैं, बहुत से किसानों के पास सरकार बारा आवटित भूमी होते हैं, जिसके बदले भी सरकार को लगान चुकाते हैं, गाउं में बहुत से लोग भूमी के स्वामी भी होते हैं, और बहुत से लोग भूमी ह होते हैं सेहरों में लोग भूखंड घरों वा अन जयजात के मालिक होते हैं बाग चारागाय तालाब कुओं का जल आधी संसादनों के डीजी स्वामित के कुछ इत्यादी नगरिये छेत्रों में सार्वजनिक पार्ग पिकने के स्थल खेल के मैदान वहां रहने वाली लोगों सभी लोगों के लिए उपलफ्द होते हैं यानि कि यह किसी एक बैक्ती के लिए नहीं है सब के लिए यह उपलफ्द रहेंगे अब सोचें आपकी समसान है जो किसी एक बैक्ती यह उच करें इसा नहीं होता है आप भी जा सकते हैं पर कोई भी हम भी जा सकते हैं कोई भी जा सकते हैं आपने इसे तालाब देगी है आप लोग यह वो अलग समय था कि तालाब छुआ-चूद रहता तो जो निशले तपके के लोग थी उन्हें नहीं बे सकते हैं राश्टि यह संसादन की बात कर करें अगर हम लो तो तकनीकी तर पर देश में प Oil आजाने बाली स्वी सारे संसादन राश्टि है देश की सरकार को कानूर नी अधिकार है कि वहाए बैक्तिगर संसादनों के भी आम जंता की इतमें अधिगेत कर सकती है आपने देखा होगा कि साड़के नहरें रेल लाइने बैक्तिगर स्वामित भाले खेतों में बनी हुई सहरी विकाफ प्रादीकर्ण को सरकार ने भूमी अधिगेंड का अधिकार दिया है सारी खनिच पदार गल संसादन बन वन जी बन राजनितिक सीमाओं के अंदर सारी भूमी और बारे समुद्री मिल यानि कि आप लेज सकते हैं कि 22.2 किलोमीटर की तक महासागरी एचित भूग भागिये संबुद्री मिल इसमें पाई जाने वाल इस अंसादन राष्ट की संबुद्रा है एक बात जयाता रखए कि आपकी अभी जमीन अगर अधिगरण की जाती है तो आपको मुआप्चा दी दिया जाता है और आप जानते ही कि अगर मुआप्चा ना दें आप जबर जफ्यश्टी कराएं कि हमें नहीं जाईगी तो भी आपकी जमीन जाएगी इसके लिए आप कोई नियालाय में नहीं जा सकते हैं कि आपने देखा था कि संपत्ति का दिकार आपका था मौली का दिकारों में जुड़ा था कि अगर इसका अनन होता तो आप सुप्रिंग कोट जा सकते थे या हाई कोट जा सकते थे लेकिन आपने देखा है कि 44 समिधान सलसुदन द्वारा इसे हटा दिया गया है 1978 में तो अब ऐसा कोई प्रावदान नहीं है कि इसका अगर कोई आपकी जमीन हड़पता है मतलब सरकार तो आप अंतराष्टी या कहीं भी किसी भी न्यालाय में जा सकें आगर अंतराष्टी संसादों की बात करें कुछ अंतराष्टी संस्ता हैं संसादों को नियर्धीक करते हैं तटरेका से 200 समुद्री मिल की दूरी अपुवर जक्र आर्थिक छेत सित्पर एखुली महासागरी संसादों पर किसी भी देश का दिकार नहीं है इन संसादनों को अंतराश्टी संस्ताओं की सहिमती के पिना उपयोग नहीं किया जा सकता है विकास के स्थर के अधर प्रग्राम लोग बात करें तो संभावी संसादन या विये संसादन हैं जो किसी विदेश में बिद्धिमान होते हैं परंतु इनका उप्यों को नहीं किया गया है उधारन के तोर प्रफश्य मीं बात देशिस का राजिस्थान और गुजराट में पणर और सहरूर्जा संसादनों के अपारत संभा होना है परंतु इसकाड़ी सही डंग से भीकास नहीं हुआ नहीं होई विकास नहीं हुए है अगर विक्सित संसाधनों की बात करें तो बे संसाधन जिनका सर्विक्षन किया जा चुका है और उनके उपयोग की गुर्वत्ता और मात्रा निर्धारित की जा चुकी है विक्सित संसाधन कहलाते हैं संसाधनों का विकास प्रोधुगी की और उनकी सं से बाहर हैं बंडार में सामिल हैं उधारन के लिए जल दो गैसों हाइड्रोजन ऑक्सीजन का योगिक है हाइड्रोजन उर्जा का मुक्स रोध बन सकता है परंतु इस उद्देश से इसका प्रियोग करने के लिए हमारे पास उन्नत तक ने की ज्यान होना आवस सके और कि बहुत अच्छा इंधर माना जाता है इससे कम पिलूशन भी फैलता है और भवस का इंधर कहा जाता है इसका इसे ठीक है आप सोचिए कि अगर धरती में कहीं भी आपके कोई आपके आभी अगर तेल है या पर कोई भी धातु है तो उसे जब तक आप नहीं निकालेंगे तक आपके लिए वो संसाधन कैसे बन सकता है नीचे तो सब कुछ है आप सुचें कि आपको मिले तब तो सही तभी तो कहा जा सकता है संसाधन तो आपकी पहुच नहीं है वो संसाधन नहीं कह सकते हैं मालव जाता की जाती की पर ये एक में particular किसी वेक्ति को मत रख लेंस थे मालू चला आपके पास सुपिधा नहीं पड़ोस्थी के पास सुपिधा है तो आपकेहें कि हमाद एस संसाथन है innerayan कि हमांत अलाई नहीं है कि हमाद ₹ अभी आरम नहीं हुआ है इसका उपयों भविष्व में आवस्था फूर्थी के लिए किया जा सकता है न्यदियों के जल को विद्धोत पैदा करने में प्रुक्त किया जा सकता है परणतू बारत्मान समय में इसका उपयोग सीमित परमाने पर ही हो रहा है इस पिकार बांदों में जल, बन, आदी, संचित कोशें जिसका उप्योग भविस्व में किया जा सकता है पर आपके संसाधनों का विकास की बात अगर हम लोग करें तो संसाधन जिस पिकार मनुस के जीवन यापन के लिए अत्याव सकें उसी पिकार जीवन की गुर्वक्ता बनाए रखने के लिए भी ये महत्कुन है ऐसा विश्वास किया जाता था जी संसादन प्रक्यती की दय है पाईडाम स्वरूप मानाव ने इसका अधादूंद उपयोग किया जिससे निमलिकित मुक्त समस्याएं पैदा हो गई है आप समझे कि आपके यहां बन हैं ठीक है एक प्रक्यती ने दिये हुए है समझे रहे हैं लेकिन हम इन्हें उपयोग करते रहें सीमित समय के लिए आप अगर एक बन काट रहें, दो बन काट रहें, दो पेड़ काट रहें, तो उसकी जगए एक दो पेड़ आप लगा तो सकते हैं, तो ये संतुलन बना रहेगा, लेकिन हम क्या करते हैं, कि जब पेड़ काटते जाएं, चंगल साप करते जाएं, लेकन हम उसकी जगए पेड नहीं लगाएंगे तो इसी का पेडाम होता है कि आप बीमारियां देखते हैं तरह तरह की इसी के कारण उप्तंबन होती है कुछ ब्यक्तियों के लालच बस संसादनों का हिरास हो रहा है एक आपने गांदी जी की कोर्स सुना होगा कि हमारे जो भी प्रक्ति है यह हमारी प्रूड़त को पूरा कर सकता है लेकिन किसी एक लालच बैक्ति के अगर मन में लालच चा जाता है तो उसके लिए इस सभी संसादन कम पढ़ सकते हैं समझ रहे हैं क्योंकि आप देखते हैं कि किसी के पास एक खेत है वो खेत से उतना खाने के लिए उत्पन हो रहा है कि उ उसकी लालच कियांगे पूरी प्रकेती कम पढ़ जाएगी। संसादन समाज के कुछ ही लोगों के हाथ में आगे है। जिससे समाज दो हिस्सों में संसादन संपन और संसादन हीन अर्थात अमीरों गरीव में बढ़ गया है। संसादनों के अधादन सोशन से बैस्विक परिष्थित की संकट पैदा हो गया। जैसे भूम अंडलिये तापन, ओजोन परत आउचर, पर्याबन, पिदूशन, और भूमी, निम्नीकरन, आधी ये सभी देखे जा रहे है। और एक बात हो आप लोग ने देखे होगी, कि अभी कुछी दहने पहले आपने देखा है कि अंटार कीटा पर भी, अंटार कीटी का पर भी पिदूशन देखने को मिल रहा है। वहां तो मानोजाती रहती भी नहीं है, फिर भी वहां भी इस तरह की आवांचिरिया तत्त देखे जा रहे हैं। तो आप सोच सकते हैं कि एक बहुत बड़ी चिंता का कारण भी पंता जा रहा है। कि जब जहां मानो जाती रह नहीं रही है, अगर वहां भी पीदूसन फैलने लगी, तो आप जहां हम लोग रह रहे हैं, वहां की स्थिति आप जान सकते हैं, मानो जीवन की गुडबत्ता और विस्व सांती बना रखने के लिए संसाधनों का समाज में नियाय संकत, बटवार आवसेक हो गया है, यदि कुछी व्यक्तियों या देशों द्वारा संसाधनों का वर्तमान दोवन जारी रहता है, तो हमारी पितिवी का भविस्थ खत्रे में पड़ सकता है, इसलिए हर तरह की जीवन का अस्तित बनाय रखने के लिए संसाधनों के उपयोग की योजना ब विकास की अर्त हुता है कि विकास फर्यावन को बिना नुक्सान पाफशाय हो, वर्तमान विकास की पिक्रिया भिवविस्क्य पेणियों के आउने के सकत है कि औरना intent strip की आप इतना उपयोग कीजिए पर्यावन का कि आने वाली पीड़ी के लिए बच्छा रहें। समझ रह आते हुए इतना रख जाएंगे कि उनके वच्चे सुखी रहें तो इस यही परियावण के साथ भी करना होगा कि हमें इतना वच्छा के रखना चाहिए कि हमारी आने वाली पीडी को सतत मतलब सभी उपयोग होते रहें उसके सुद्ध हवावलती रहें पानी भी मिलता रहें एक आप सम्मीलन सुनते हैं रियो डी जिन्रो पिदिवी सम्मीलन 1992 में हुआ था जून 1992 में सौ से अधिक राष्ट अधेट्ष ब्राजील की सहर रियो डी जिन्रो में पिथम अंतराष्टी पिदिवी सम्मीलन में 31 हुए सम्मीलन का आएजिन विस्विस्तर पर उभरती परियावन सरक्षन और सामाजी कार्थिक विकास की समस्याओं का हल दूनने के लिए किया गया था इस सम्मीलन में 31 नेताओं ने भूह मंडलिये जलवाई परिवतन और जयविक बिवित्ता पर एक गुष्णापत पर हस्ताक्चर किये रियो सम्मीलन में भूह मंडलिये बंच दानतों पर सहमती जताई और 21 भी सदी में सतत पोष्णी अभिकास के लिए एजिंडा 21 को सुईकिती पिदाल किये याद रखिए आप लोग कि आप लोग कुछ समय पहले देखते थे कि पानी के देखते थे तो कितना बरसाद होती थी साथ साथ दिन तक बरसाद हो रही ही बराबर हर जगे आपको हर्याली देखिती थे आप घर से ही जब निकलते थे तो हर्याली शुरू हो जाती थी और आज आप देख रहे हैं कि फानी ना के वराबत बर्वसरा है आप देख रहे हैं कि बंग आपको मुश्किल से कहीं कहीं दिखाई दे रहे हैं एजेंडा 21 की अगर बात करें 21 तो यह एक गोठना है जिसे 1992 में विराजील के सहर रियो डी जिन्रों में सहीवत राष्ट पर्याबन और विकास सम्मीलन की तत्वाधान में राष्ट अध्यक्चों द्वारा स्विकित किया गया था इसका उद्देश भूम अडली सतत्थ पोष्ण यह विकास अंसिल करना है यह है कि एक कारी सुची है जिसका उद्देश समानेतों पारस पर एक आवसकता हो एवं सम्मीलिक जिम्मेदारियों के अमसार विस सहयोग के द्वारा पर्याबन चति गरीवी और रोगों से निबटना है एजेंडा 21 का मुकुद्देश यह है कि पितेक इस्थानिये निकाय अपना इस्थानिये एजेंडा 21 तेयार करें संसादनों के अगर नेवजन की बात करें हम लोग तो संसादनों की बिवेक पूर उपयोग के लिए निवजन एक सर्व मान रर निदी यानि की एवजना बनाने के तरह इसलिए बारत जैसे देश में जहां संसादनों की उपलग्दिता में बहुत अधिक बिवित्ता है यह और भी मात्कून है यहां ऐसे पिदेश भी है जहां एक तरह के संसादनों की पिचोडता है परंतु दूसरे तरह की संसादनों की कमी है कुछ ऐसे ही पिदेश भी है जो संसादनों की उपलग्दिता की संदर में आत्म निर्वर है कुछ ऐसे भी आपको पिदेश देखने को मिलेंगे जहां मत्कूर संसादनों की अत्यधिक कमी देखने को मिलेंगे उधारन के लिए आप जारकंड मत्विदेश चत्तीस गड़ आधी परांतों में खने जोग और कोईले की पिच्चुर बंडार ले सकते हैं अरुनाचल पिदेश में जल संसादन पिच्चुर मात्रा में पाये जाते हैं परन्तु मूल विकास की कमी है हुआ राजिस्थार में देखेंगे कि बबन और सौरूर्जा संसादनों की बहतायाते यानि कि यहां अधिक देखने को बेगा लेकिन यहां जल संसादनों की आपको कमी देखने को मिलेगी लद्दा की अगर बात करेंगे तो सीत मरूस्तल देश के अन्न भागों से अलग दलग पड़ता है यह पिदेश सांस्कितिक विरासत का धनी भी है लद्दा परन्तु यहां जल आधार भूद आवसर रचना वो कुछ मत्कून खनेजियों की कमी देखी जाती है इसलिए राष्टिये प्रांतियों और प्रादिसिक और इस्थानी स्तर्ब संतुलन संसादन नियोजन की आवस्ता है भारत में अगर संसादन नियोजन की बात करें हम लो तो संसादन नियोजन एक जटिल पिक किली आ है हमारे देश में जिसमें निमलेखी सौपान है देश के वेवेशन पिदेशों में संसादनों की पहिंचान कर उनकी तारिका बनाना इस कार में चेत्री सर्वेट्चंड मांचित बनाना, संसाधनों का गुरुवत्ता पूर्ण ये इवं मात्रात्मत अनुवान लगाना बाभमापन करना एक हमारी सामने समस्या है संसाधन विकास ये लागू करने के लिए उपिफ्त प्रोद्गी कोसल संस्थागन नियुजन राच्टी विकास युजनाओं में समनवे इस्ताफित करना स्वाधिनता के बाद भारत में संसाधन युजन के उत्यस की पूर्थी के लिए पितम पच्चबर्शी युजना से ही प्रयाज किये अब युजना युजना युग सुनते थी न ये आपका उनी सो बचास में ही बनाय गया था लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ये 2014 में आपका गोशना वो चुकी थी कि नीती आयोग आएगा युजना युग की जगए और एक जन्मरी 2015 को नीती आयोग आ चुका है युजना युजना युग को पिती स्थापित करके यानि कि युजना युजना युग की जगए अब आपका नीती आयोग आ चुका है और बार सक सार्थ है परंत पुरदुगी की वह संस्थाओं में तदन रोपी परिवर्तनों के आभारों में मात्य संसादनों की उपलगता से विकास संभव नहीं है देश में बहुत से चेथ हैं जो संसादन समर्द होते हुए आर्थिक रूप से पिछड़ी पिदेशों की घिंदि मे आते हैं इसके विपरीत कुछ ऐसे प्रिदेश हैं जो संसादनों की कमी होते हुए भी आर्थिक रूफ से विक्सित हैं आप बुंदेलखन को ही ले लेज़े या कई आदी आपको देखने की कुमिली बैदबा को आप ले सकते हैं बैदबा में मुझे लगता है कि आपका बार से जहलों में तो आप समझ सकते हैं कि बेदे उप्यों को सकता है कि आप संसाधन संबंस परणतों और आर्थिक रूप से प्रिदेश्यों के नाब बता सकते हैं ऐसी प techniques?" या इसी का उत्तर विदेश का जासी का उधारान ले सकते हैं कि पास में ही आपका 14-15 km बैतवा नदी दूर ही है इतना ही होगा है 10-12 km फिर भी आप देखते हैं जहांसी किस तरह से पानी की केलव से परिशान रहता है उस तरह आप देख सकते हैं कि सिंदू नदी है सिंदू नदी वो भी आपकी जाना दूर ही नहीं है अगर विवस्था करना चाहें तो दूर भी होगा तब भी पानी की सुग्जा हो सकती है उपनिवेशन का इदिहास हमें बताता है कि उपनिवेशों में संसाधन संबल पिदेश विदेशी आखमणगारीयों के लिए मुक्ष आगर्सन रहे हैं उपनिवेश कारी देशों ने बहतर पुरुदगी की के सारे उपनिवेश्यों को संसाधनों का उत्सोचन किया उन पर अपना अधिप पत्य इस्थाफित किया अता संसाधन किसी पिदेश के विकास में तभी युदान दे सकते हैं जब वहाँ उपिप पुरुदगी की विकास और संसाधन परीवत्तन किये जया बलकि इसमें परदुगी की मानव संसाधन की गुर्वत्ता और इतिहासिक अनभव का भी युगदान रहा है आप जानते हैं कि आपके हां जो कपड़ा होता था आपके हां जो मसाले होते थे इसी की ब्यापार के शक्कर में अंग्रेज आयव हुए थे आपके हां लेकिन उन्होंने यहां आकर देखा कि हमारे यहां जहांदा उपयोग नहीं किया जा रहा है निकार तो उन्होंने कुछ दिनों तो अपना व्यापार किया उसके वाद हमारे उपर सासन करना सुरूं कर दिया आप जानते हैं कि जो हमारे समुद्र महासागर हैं आप हिंद महासागर आपके पास महीं है इसका उप्यूंग हम नहीं करते थे पहले हम लोग महासागर में जाना पाप समुझते थे आपने सुना होगा कि अन्वेजों के समभाए अगर कोई हमारे यहां का समुद्र पार कर गया है या समुद्र में कदम भी रखा तो उसे पापी माल लिया जाता था और आप जानते हैं कि जब तक आप समुद्रों में नहीं जाएंगे तो आप मचली कहांसे पकड़ेंगे कितनी अगर पालन भी कर रहे हैं मचली पालन तो कितना कर पाएंगे समुद्रों में कुछ जानदा ही संसाधन रहते हैं आज आप देख रहे हैं कि संसाधन महासागर सब के लिए जरूरी होते जा रहे तो अंग्रेजों ने उनके पास तकनीक भी थी उनके इस पास परोदगी की भी थी तो उनोंने आकर इसे बढ़ावा दिया संसाधनों का सरक्षण की अगर बात करेंगी सुरक्षा की तो संसाधन किसी भी तरह है कि विकास में मत्पूर्ण भूमी का निवाते हैं परन्तु संसाधन का विवेग पूर्ण उपयोग और अती उपयोग के कारण कई सामाजी कारती और परियावणी समस्याँ पैदा हो सकती हैं इन समस्याँ से बचाओं के लिए विविन इस तरह पर संसाधनों का सरक्षण आवस्ते हैं बूतकाल से ही संसादॐनों का सरक्षन बहुत से निताओं और चिंतकों के लिए चिंता का विसेभीरा है। उधारन के लिए गांधी जी ने संसादॐनों की सरक्षन अपर अपनी चिंता इस सब्दों में वैक्त की थी। अब देखिए, हमारे पास हर बैक्ति की आवस्ता, आवस्ता पूर्टी करने के लिए बहुत कोछ है, लेकिन किसी के लालच की संतुर्टी के लिए है नहीं, अर्थात हमारे पास पेड़ भरने के लिए बहुत है, लेकिन पेटी भरने के लिए नहीं, इसका मतलब सीधा सा है, कि हमें प्रक्किति ने इतना दिया कि सभी व्यक्तियों की धर्ती पर जो भी रह रहा है उनकी आवस्तिता पूरी हो सकती है लेकिन आप सोचिए कि अगर कोई लालची पैदा हो जाता है उस समाज में तो उसकी लालच को पूरा करने के लिए हमारे पास इतना संसाधन नहीं है सभी संसाधन कम पढ़ जाएगे उनकी अनसार विस्तितर पर संसाधन हिरास के लिए लालची और स्वार्थी व्यक्ति तथा आधुनिक पुरुदगी की सोचना आत्मत प्रवित्ती जिम्मेदार है अधितिक उत्पादन की विरुद थी और इसके स्थान पर अधिक बड़े जन्वसंदाय द्वारा उत्पादन के फक्चवर भी थे एक बात आप लोग सोचिए कि आपके पास फेड़ है कही तरह कि आप सोच रहें कि कच्चा तेर भी हमारे पास कोईला भी है तो अगर एक सुचिए कि आप तो एक सीमित तक खर्च करते हैं तो ठीक है लेकिन एक लालच की नजरिये से आप खर्च करना लगते हैं तो एक कम पढ़ जाएंगे और इससे क्या होगा कि आप समझे कि सियोटो यानी की कारबंडा या ओक्साइड की मात्रा बढेगी पिरताम मान पड़ेगा इससे कई हमारे सामने समस्याइं भी c यहीं कहा जा रहा है कि जो परयावन जब यहां वह सभी परयावन को हणी पहुंचाने की हमें यहीं कहा जा रहा है अंतराश्टी इस्तर पर विवस्तित तरीके से संसाधन सरक्षन की वकालत वकालत उनीस सो सट में किलब और रॉम ने की थी तत परशाथ उनीस सो चोटर में सुमे सरफ ने अपनी पुस्तक इसमाल इस ब्यूटीफुल मैं विसाय पर गांधी जी के दर्शन की एक बार फिर से पुनावित्ति की उनीस सो सताथी में बोड ब्रोंड ब्रोंड लेंड आयो की रिपोर्ट द्वारा व्यस्विक इस्तर पर संसाधन सरक्षन में मूलाधार योगदान किया इस रिपोर्ट में सतत पुष्णी ये विकास की संकल्मा पिस्तुत की और संसाधन सरक्षन की बकालाद भी किया यह रिपोर्ट बाद में हमारा सांजा वविस सीशत पुस्तक सिक किरू में पिकासित भी वी इस अंदर में एक और महत्पूर एकदान रियो डी जिनरो ब्रा संसाधन हैं हम भूमी पर रहते हैं इसी पर आने एक आर्थिक किरिया कलाब भी करते हैं विवेन रूप मेंड का उपयोग भी करते हैं अता भूमी एक बहुत महत्पून प्राक्तिक संसाधन है प्राक्तिक बनस्वती वन जीवन मानो जीवन आर्थिक किरिया है परिवहन त अगर आप गिरामीट सित में रहते हैं, तो आपने देखा हुआ कि आपका केत है, उसके बाद दूसरा केत है, पर चाहे आपका हो या पड़ोसी का हो, तो उसके बीच एक मैड कहलाती थी, इतनी जगे छोड़ दी जाती थी, कि एक टेक्टार आराम से आ जाया करता था, लेकि इसके थी उस समय की ठीक थी, कि कम से कम इतना छोड़ देते थे फिर भी इतना उपयो उत्वादन होता था, कि आपकी पूर्ती पूरी होती जाती थी, बारत में भूमी पर विवेंड पिकार की भुवाक्तियां, जैसे परवत पठार मैदान और दूई पाए जाते हैं, जादियों के प्रवार को सुनिचित करते हैं, पर एटन, विकास के लिए अनकूल परिस्तितियां पिदान करते हैं, और बारिस्तितिकी के लिए मात्पूने, देश के चितपल्म का लगभव 27 सितिती सर्थ हिस्सा पठारी चित, इस चित में आपको खनेज जीवासमी धन औ सुद्बनों का अपार सुम्चे देखने को मिलेगा, यह देख रहा है आपको, मुख भू आक्तियों के इंतकर चेत, यह आपका परवत हो गया, यह आपका पठार हो गया, यह आपका मैदान हो गया, 30% आपके परवत, 27% आपके पठार, और 43% मैदान देखने को मिलेंगे, सामान भू उपयोग संबग 1961 की बात की जरी यहां देखिए फिर आपका 2014-15 में दिया जारा है 2014-15 का यहां आप देखेंगे कि आप बन कहां है बन यह आपका बन 18.11 उसके बाद आप देखेंगे कि यह है आपका क्या बंजर बंजर तथा किरसी आयोग भूमी फिर उसके बाद आप देखेंगे कि यह आपका हो गया 14.95 गयर किरसी पेउजान के लिए अंत्रगत छेत उसके बाद आप देखेंगे 14.31 यह आपका इस्थाई चारागाहों चारागाह थता अन गोचर भूमी है उसके बाद यह आप देखेंगे 3.50% में पलती भूमी के अंत्रगत अन पुरातन पलती है और यह आप देखेंगे सुध्य बोया गया चेत अन गया 46.50% यानि कि सबसे जाना अगर हम लोग 2014-15 में पहुँचें तो आपको सबसे जाना सुध्य नीबल बोया गया चेतफल 45.50% देखने को मिलेगा यानि कि कमी देखी जा रही है उसके बाद अगर आप देखेंगे कि बन देखेंगे तो 23.50% यानि कि बड़े हैं उसके बाद आप देखेंगे बंजर भूमी की तो 5.50% यानि कि गटी है उसके बाद अगर आप देखेंगे कि गैर क्रिस्टी प्रियोजनों के अंतरक चित तो ये भी आपका बढ़ा है 8.70% उसके बाद आप देखेंगे कि अगर इस्थाई आप देखेंगे तो ये आपकी बड़ी है क्या हुए बढ़ा है 3.60% उसके बाद लाश्क में आप देखेंगे कि बरत्मान परती भूमी तो ये आपका चार दसमलों नौपितीस है यानि कि ये भी बढ़ा है अब बात करते हैं भू उपयोग पूस अन्सावनों का उपयोग निमलेके तुद्देश से किया जाता है 1. किरसी के लिए अनुपलब्द भूमी बंजर दता किरसी आयो भूमी गैर किरसी प्रियोजनों में लगाई गई भूमी जैसे आपने लोग सकते हैं कि इमारते हो गई सर्ग उद्देश इस तरह ऐसे हैं परती भूमी के अंतरगत अन्ने किरसी आयो भूमी आती है जैसे इस थाई चारा गाहे हो गए अन्ने गोचर भूमी इसमें सामिल होती है बेवेद ब बात करें कि वर्द्मान पर्ती जहां एक किरसी बर्स या उससे कम समय में ख्यती न की गई हो उसे भूमी वर्दमान पर्ती बूमी के एक बार से यदि बोए गए चित को सोद्ध निवल बोए गए चित में जोड़ दिया जाए तो है सकल किर्षी चित कहलाता यानि कि आप कह सकते हैं कि इसमें एक साहर में एक से दो फसलें भुद्धी रहती आ रहा हुँची यहीं हमारे लिए बहुत ज़रूरी भी रहती भारत में अगर हम भूपयोग प्रारूप की बात करें तो भूपयोग को निधारित करने वाले तत्तों में बहुती कारक जैसे भू आख किर्दी जलवायू मेर्दा के पेकारत तता मानुविये कारक जैसे जनसन के आगानत है पुरोदोगी की चमता संस्किती और परंपराए में इत्यादी सामल है भारत का कुल भोगली चितफल 32.8 लाग वर किलोमीटर है कितना 32.8 लाग वर किलोमीटर है परंथु इसके 93.3 बात की ही भूपयोग आख्रे उपलब्द है क्योंकि पूरुवत्तर परांथ में असम को छोड़कर अन परांथों को सुचित चित के बार परियूप का सरविक्षण भी नहीं है क्योंकि आप जानते हैं कि पियोग के बाहला हिस्सा आपका चाइना स्वरी पाकिस्तान कभजा किये हुए अब साइचीन वाला हिस्सा आप देखते हैं चाइना कभजा किये हुए है इस था ही चारागाओं के इंतरगत भूमी भी भूमी कमी हुई है पसुदन की इतनी बड़ी संख्या के लिए चारागा उपलब्द कराने में कैसे समर्थोंगी और इसके क्या पैड़ाम होंगी वर्तमान परती भूमी के अत्रिक्त अनपरती भूमी अनुप जाओ और इन पर फसलें होगाने के लिए किर्सी लागत बहुत जाना है अता इस भूमी में दो या पर अधिक बरसों में इनको एक या फिर एक या फिर दो बार बोया जाता है और यदि से सुदनेबल बोय गए चित में सामिल कर लिया जाता है तब भी भारत की पुल सूचित चित के मड़ी पूर अंडवान एक वादू समी में देखेंगे तो यहां के बल दस पिती सथ चेत पर से भी कम चेत बल बोय जाता है वही पंजाब और हर्याणा में आगर आप देखेंगी तो 80% से जादा ही किर्दी होती है हमारे देश में रठी वन नीती की बात करें तो सबसे प आपी कम हुआ है वन नीती द्वारा निधारित यह सीमा पारस्तित की संतुलन बना रखने के लिए आवस सके बन चेत्रों के आसपास रहने वाली लाखों लोगों की अजीब का इस पर निर्वर रहती है वह उपयोग का एक बड़ा भाग बंजर भूमी है दूसरी किर्स ग पहाड़ी चक्ताने सूखी और मरुष्थली ये भूमी सामल है गयर किस्वी प्रयोजन में लगाएगी भूमी में आपकी बस्तिया होगी रेल लाइन उद्द्यों ये सबी आपकी सामल रहती है लंपी समय तक लगातार भूमी सरक्चन और प्रवंधन की आउयलना करने पर गंबीर आपता भी आ सकती है और आपकी आ सकती है आप देख भी रहे हैं कि आती रहती है बिहार में आप देखते हैं कोसी नदी की बाड़ अब मालू ही नहीं चलता है कि आप रात में सोई हैं मालू चला कि आपकी खटिया के साथ आप भाह है तो ये इस्तिती देखी जा रही आपकी बिहार में आप सनुशते थे कि राजिस्थान में कभी बाड नहीं आती थी आज देख रहें कि बाड आने लगे हैं आज थोड़ी सी वर्साद हो तुरंत आप देखते हैं कि बाड जसे स्तिती उत्पन हो जाती है बहुमी निमनी करन और सनक्षण के उपाय की अगर हम बात करें तो बहुमी एक ऐसा संसाधन है जिसका उपयोग हमारे पूरवच करते आए तथा बहावी पीडी भी इसी बहुम के कारण ना केवल भूमी का निमनी करन हो रहा है बलकि भूमी को नुपसान पहुंचाने वाली प्राक्तिक ताक्तों को भी बल मिला है इस समय भारत में लगबग 13 करोड हेक्टर भूमी निमनी के थे इसमें से लगबग आपकी 28-30 भूमी निमनी की बनों के हद्द दक आती चपन के तीसत चेत आपका जल अपर दित है और चेत जो सेश चेत है यह लबड़ी और चारी है कुछ मानव करियां जैसे बनोनुमूलन अती पसुचारण खनंद ने भी भूमी के निमनी कर में मुख भूमी का भी निभाई है खनन के उपरांद खदानों वाले इस्थानों को गहरी खाईयों और मलवे के साथ खोला छोड़ दिया जाता है खनन के कारण जहारखंद चत्तिसगर्ण मत्पदेश और उडिशा जैसे राज्यों में बनोन्मूलन भूमी निमनी करण का कारण बनाए गुजराज राजिस्थान मत्पदेश और माराथ में अती पतु चारण भूमी निमनी करण का मुख कारण है पंजाब हरे आणा पश्चमी उत्तत पदेश जैसे राज्यों में देखनेगी तो अधिक सिचाई भूमी निमनी की करण उत्तरदाई है अती सिचन से उत्तपन जल करण भी भूमी निमनी करण के लिए उत्तरदाई है जिसमें मिर्दा में लवड़तिया लवड़नियता और चारियता बढ़ती भी खनीच पिक्रियाओं जैसे सेमेंट उद्द्योग में चूना पत्तर को पीसना मिर्दा बरतन उद्दोगों में चूने खड़िया और स इसलिए कुछ वर्सों में देश में बेवेन बाबं में उद्दो के चल्ब निकास से बाहर आने वाली अपसिट पतार्त भूमी और जलबी दूसन को उतका सुरोध विया एक बात आप लोग ने देखा होगा अगर जहांसी गए हैं कभी तो जहांसी से आप थोड़ा इस त पास की पूरे सर चप जाते हैं मतलब पूरे ढक जाते हैं यह भी तो आपका पिदूसरन ही है हम लोग भानी पहुंचा रहे हैं उसी का बैडाम भोगत रहे हैं भूमी निमनी करण की समस्याओं को सुल जाने की कई तरीके हैं बनारोपर्ण चारागाहों का उच्छित प्र प्रों में की जा सकती हैं बन्जर भूमी के उच्छित प्रबंदन खनन नेतन और उद्धोगी जल के परिस्कंड के पश्चात बिसरजित करके जल और भूमी पितूसरन को कम किया जा सकता है यह का आपकों ने देखा हुआ कि चंबल में खंडर बड़े-बड़े पेर वहा कमान ड्रके सण लेने लगते हैं अब ये आपका मिलदा संसादन अनल मिलदा सबसे मातपूं नभीकर्ण योग प्राक्तिक संसादन है 충 जीवन जीवन सिताए कुछ सेंटीमीटर गहरी मेहदा मिर्दा यानि की मिठी बन्ने में कि लाफूं बर्स लग जाते हैं कितने लाफश लग जाते ही मेहदा बन्नी की फिक्रिया में उच्चावच, जनक सेल, अतमा संस्तर सेल, जलवायू, बनस्पति और अन जयपदार्थ और समय मुख्य का रखें याद रखें आप लोग जानते हैं कि इसे बनने में लाखों समझ लग रहे हैं और इसे हटने में आप देखते हैं किस तरह से अगर एक अच्छी बरसाद हो जाए और बेट पौद हुआ ना हो तो किस तरह से कट जाती है उसे आप लोग जानते हैं परक्ति के अनेक तत्य जैसे तापमान परीवदन बहते जल की क्रिया पवन हिम नदी अब घटन किरियां आदी मिर्दा बनने की पिक्रिया में यह उदान देती हैं मिर्दा में होने वाली रसादिक और जविक परीवदन भी आपकी माथपूर है मिर्दा जेब ह्यूमस और जेब दोनों पिकार की पदार्थों से बनती है मिर्दा बनने की पिक्रिया को निडधारीत करने वाली तत्यों उनके रं, कहराई, गठन, आयू वह रसाइनिक और बहुतिक गुड़ों के आधार पर भारत की मिर्दाओं की निमलिखित पिकार है, कितने निमलिखित पिकार है, यह आपकी उपरी संस्तर मिर्दा हो गई है, उप मिर्दा अपिक्चे चट्टानों बालू, गात सिल्ट बा मिर्दी का, फिर उसके अंदर जा आने के मिट्टी के पिकारों की बात करें, तो भारत के अनेक पिकार के उच्चावच, भू आक्रति, भू आक्रतियां, जलवाई और गनस्पतियां पाई जाती है, इस कारण अनेक पिकार की मिट्टियां आपको विक्सित हुई होती है हमारे देश में, सबसे पहले है आपकी तीन महत्पूर नदी तंतों जिन्स में आप देखेंगे सिंदू, गंगा, बेंपुत नदीयों द्वारा लाए गए निच्छिपों से बनती है। एक सकरी गल्यारी के द्वारा ये मिल्दाय राजिस्थान गुजरात तक फैली हुई है। पूर्वी तपिये मैदान, विशेशकर महा नदी, गुदावरी, कृष्णा और कावी नदीयों के डेल्टिम में भी जलोड मिल्दा से बनी हुई है। बहुत ही मात्पूर है। ये देख रही है आपको जलोड मिल्दा। जलोड मिल्दा में आपको रेट, सिल्ट, मिल्दिका की विभिन अनपात पाए जाते हैं। जैसे हम नदी के मुहाने से घाटी में उपर की ऊड़ जाते हैं, तो मिल्दा के कड़ों का आकार बढ़ता चला जाता है। नदी घाटी के ऊपरी भाग में जैसे धाल भंग के समीब मौटे कड़ वाली मिल्दा पाई जाते हैं। ऐसी मिल्दा प्रवतों के तलहटी बने मैदानों जैसे द्वार, चोग, छेत और तराई में आम तोर पर आपको देखने को मिलेगी। कड़ों के आकार या फिर घटकों के अलावा मिल्दाओं की पहचान उनकी आयू से भी होती है। आयूंपे अगर आधार पर हम लोग जलोड मिर्दा के पेकार की बात करें, तो एक पुराना जलोड जिसे आप लोग बांगर की नाम से जाते हैं, एक नया जलोड जिसे आप लोग खादर की नाम से जाते हैं, बांगर मिर्दा में कंकर, गरंतियों की मात्रा जानदा देखने इसलिए आप देखते हैं सिंदो गंगा ब्रंपुत्य इसके जो मुहाने चेते हैं वहां जानदा उपजाओ फसल मतलब उपजाओ वहां मिर्टा जानदा रहती है और इसलिए उस जगे फसल भी का भी उत्पादन अधिक होता है अधिकतर जलोड मिर्दाएं पोटास, फासपोरस और चुनाइक होती हैं जो इनको गन्य चावल ग्याओं और अनालाजों दलहन फसलों खेती के लिए उपयोग बनाती हैं इन सभी फसलों के लिए ये मिट्टी बहुत ही अच्छी रहती है अधिक उपजाओ पन के कारण जलो अधिक भी इलाज करके आप इनमे भी अपजाओ पन ला सकते हैं अब आप देख रहे होगे ये हमारा प्यारा भारत है देख लेंगे ये आपका प्यारा स्री लंका है यहां लक्षदीब भारत ये अरफसांगया ये बंगाल की खाड़ी ये आपका अंडमान निकुबार द अगर आप उसे कवर कर लेते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि UPSC में आपका कोई मैप से संबंदीत कुष्चन चोटेगा मैप के नाम से आपकी क्लेलिष्ट सुची बनी हुए है उसी में सभी कलासे पढ़ी हुए है यह आपका म्यानमार है यह बंगलादेश है यह भूटान हो गया यह चीन हो गया चीन के बारे में याद रखिए कि हमारी चीन से डारेक्ट सीमा नहीं लगती थी हमारी सीमा तिब्बत से लगती थी, लेकिन आप जानते हैं कि चीन ने तिबत फरकरज़ा करने ली आप उसके बाद, चीन से jeśli सीमा लगने लगे नवाल हुए आपका परोसी, पाकिस्तान है यहां अफगानिस्तान है, पीओ के वाले हिस्सा अफगानिस्तान से लगता है, अब हमें बात करनी है यहां मिट्टी के बारे में, तो आप यह देख रहे हैं, परवत और बने यहां, यहां परवत और वन, यहां देख रहे हैं आपको, यह बीच-बीच में से किम हो गया, अर इस तरव देखिए Herbert उसके बाद राजस्थान के कुछ बाव में डेख रही है यहाँ और आपको यह भी दिख रही होगी यहाँ बंगलादिस में पूरा इसी से भरा पुड़ा हुआ है यहां को बश्टे मंगाल उड़ीशा के पास भी टी और बाकी बनी रहती है उसके बास सुस्क क्या है सुस्क यह आपको देखने को मिल रही होगी यह राजिस्थान पंजाब तक यह सुस्क याद रखिए आप लोग मैप्स के लिए मेरा मानना है कि उस पूरी किताब को पढ़ ले आपका पीडियेप साथ उस वार टेलीगराम पर डाल दी गई है और आपकी जो लेक्चर सभी किलासे उसी में पढ़ी हुई है जाके रक्षे से देख ले अगर उसे कबर कर लेते हैं तो मुझे लगता है बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए अब बात करते हैं काली मिट्टी के बारे में इन मिर्दाओं का रंग काला है इन्हें हम लोग रेगर मिर्दा भी कहते हैं काली मिर्दा कपास की केती के लिए उचित समझी जाती है, इसलिए आप लोग काली कपासी मिर्दा के नाम से विश्ते जान दे हैं, यह माना जाता है कि जलवाई और जनक सैलों से काली मिर्दा के बनने में मात्पून यह उतान दिया है, इस पेकार की मिर्दा दकन पठार बैसाल्ट, छेत के उत्री पश्चिमी भावों में पाई जाती है, और लावा यह देख रहे हैं आपको, काली मिर्टी, जब सूकती है पानी के बाद तो यह दरावें पढ़ जाती है, लावा जनक सैलों से बनी है इस मिर्दाय महाराश्ट, सौराश्ट, मालवा, मतकदेश और चतिशगर के पठार पर भी पाई जाती है, और दच्चरपूर भी देशा में गोदावरी हो, किष्णा नदी की गाटियों में भी आपको यह मिर्दा देखने को मिलेगे, काली मिर्दा बहुत महीन कड़ों अर्थात्मितिका से बनी है, इसकी नमी धारन करने की चम्दा बहुत होती है, इसके अलावा यह मि पुष्टिक तक्तों से पुरी पूर्ण होती है, परन्तों इनमें फासपोदरस की मात्रा कम ही रहती है, और गरम और सुस्क मौसम में इन मिर्दाओं में गहरी दराएं पढ़ जाती है, जिससे इनमें अच्छी तरह की बायू मिसर्ड हो जाती है, जीली होने पर यह होने की पहली गोचास से ही सुरूम कर दी जाती है, आप देखते हैं कि आप क्या होगी, तो छोटी सी बलसाद होती है, उसके बाद जोत पाना इने संभव नहीं रहता है, समझ रहे हैं? और याद रखें, आप लोग मैट्स में भारत के जो भी राजच्चे हैं, अब आपक की जाषमान की स्विल सर्विस में भी आपके क्यों यह twenty canopy कि से बीठी हैं, या प्रूच ले ता सबसे fij ञंते सिमा किस राजच्जी की अ राजच्चाि・ छूपती हैं तो आपको याद रहेगा तो आप बता सकते हैं कि questions मैं कितने राजियों से छूपती हैं तो अच्छे से एक बार याद रख लें लाल और पिली मैदान लाल मैदा दखन बठार की पूरवी और दच्छेंड इस्तों में रवेदार अगने चट्टानों पर कम बर्सा वाले भागों में विक्सित हुई हैं लाल और पिली मैदान उड़ी सा चत्तिसकर मद्व गंगा मैदान की दच्छडी छोड़ पर और परश्मी घाट में पहाडी पर पर पाय जाती हैं इन मेदाओं का लाल रवेदार अगने और उपांती चट्टानों मैं लोह दातू के पिरसार के कारण होता हैं इनका जो रंग पीला रंग इनमें जले उजन के कारण होता है सुरूप है मैंने जब सिलेवस बताया था पैटन बताया था तब बताया भी था कि आपके पास दो चार मतलब इस तरह की चीज़ें तो होनी चाहिए जैसे सिलेवस हो गया सबसे पहले आपके पास सिलेवस उसके बाद तरी के आपके कम से कम 5-6 साल की कुश्चेंस पेपर अब के पास उसके बाद कम से कम 6-7 साल की आपके मैंस के भी 5-6 साल की कुश्चेंस पेपर ऑप्शनल की लिए उसके बाद आपके पास होना चाहिए एक मैपस वर्ल्ड का मैपस और अग्या आप संबह हो गया ति आप एस्टेट का अपने इस्टेट जिस इस्टेट से हैं उसका भाई मैं आप साफ अपने लगा सकते हैं रोम में ठीक है इतनी चीज़ें आपके पास कम से कम होनी चाहिए समझ रहे हैं आप लोग अब आपके पास लेटराइट मिलदा हैं लेटराइट सबदी ग्रीगमाशा की सबदी लेतर भाष आने के कारण होता है यह भारी वर्सा के से अतिक NICHालन का पईढानल लेटराइट मिलदा अधिकतर गहरी इतनी तत्था अमलिय कोoit सामनता पौधों की पोसकत्तों की कमी होती है या अधिकता दच्छडी राज्जों जैसे महाराष्ट की पच्चमी गाटों गाट चेत्रों में उड़ी सा पच्चम बंगाल के कुछ भागों और उत्तरपूर भी पिदेश में भी पाई जाती है जाहें इन मिट्टी में परण निकर्ण की संभावना होती है मेर्दा सारक्चन की उच्छी तकनीक अपना कर इन मेर्दाओं पर करनाटक केरल और तमिलाणू में चाय और कोफी उगाई जाती है तमिलाणू आंदप्रेस और केरल की लाल लेटराइट मिलदा है काजू की पसल के लिए अधिक उप्य होते इस तरह से आप देखते रहते हैं लेटराइट मिलदा है कभी इसलिए तो कहा जाता है कि आप वेवन चेत्रों को घूम के देख लिया करेगा आपको कम से का मालू तो चल जाएगा कौन सी मिट्टी कैसी है फिर आप देखते हैं मरूस्थली मिलदा मिलदाओं का रंग लाल और भूरा होता है यह मेदाओं आम तोर पर रेतिली और लबडी होती है कुछ चेत्रों में नमक की मात्रा इनमें अधिक देखने को मिलगी जीलों से जलवास्थी करके खानों का नमक भी बनाया जाता है सोच के जलवाई और उच्च तावमार के खारण जलवास्थ बास्पंदर अधिक होती है और मिलदाओं में यूमस और नमी की मात्रा में भी कमी होने देखी जाती है मेर्दाओं की सत्तर की नीचे केल्सियम की मात्रा बढ़ती चली जाती है और नीचे की परतों में चूने के कंकर की सत्य पाई जाती है इसके कादर मेर्दा में जल अंदर से अधन अहुरत हो जाता है यानि के अंदर जल नहीं जा पाता है इस मिर्दा को सही तरीक से संजित करके किसी योग बनाया जा सकता है जैसा कि पश्चिमी राजिस्तान में हो भी रहा है यह है आपकी समझ में आए फिर आपकी यह वन मिर्दा है यह मिर्दा है आम तोर पहाड़ी और परवर्टी चित्र में पाई जाती है जहां परयात वर्षा बंग उपलब दें इन मिर्दाओं के गठन में परवर्टी है परयावन के अनुसार बदलावाता है नदी घाटियों में यह मिर्दाओं तोमट और सिल्कदार होती है परंतु उपरी डालों पर इनका गठन मोटी कड़ों का हुद्दा है हिमाले के हिमाद चादित चेत्रों में ने मिर्दाओं का बहुत अबर्दन होता है यह अधी सिल्क ततां यूमस्त रहत होती है नदी घाटियों के निचले चेत्रों में विसेशकर नदी सौपानों और जलोर पंकों आधी में यह मिर्दाओं उपजाओं होती है अगर हम लोग मिरधा अपंदन की बात करें यानि कि एक जगा इसी दूसरी जगे एक जगा इसमें मिरधा अपंदन करते हैं एक जगया आप सोचे कि नादी आती है आप देखते हैं नाया की पानी बर्सात की समय होता रहता है यह अगर फायदा तो यह रहता है कि जड़े होती है वो मिट्टी को जक्ड़े रहते हैं, आपने देखा होगा कि जहां सबसे जाना पेड़ में होगे, वहां मिट्टी कमी कटेगी, और जहां सबसे कम पेड़ होते हैं, थोड़ी में मिट्टी रहते हैं, हो जाएगे, इसे आप अपने यहां नॉर्मल लिजे, कि आप गमले में पानी डालते हैं, अगर पेड़ होगा तो उसमें माटी कमी कटेगी क्योंकि चिपकी रहेगी गमले के पेड़ से, और जैसे ही आप लोग गमले में कोई पेड़ ना हो तो आप डालिए तुरंथ नीचे बहने लगेगी मिट्टी मिट्टी के बढ़ने और अपर्दन की क्रिया आम तोर पर साथ साथ चलती हैं, दोनों में संतुलन होता है, परंतु माने भी क्रियाओं जैसे बनून मूलन, अती पसूचारन, निर्मार्ण और खननन हत्यादी से कई वार या संतुलन रंग हो जाते हैं तता प्राक्तिक तत्य जैसे आप देखेंगे पवन हिमनद जल मिर्दा अपर्दन करते हैं, बैता जल मिट्टी का युगत मिर्दाओं काटते हुए गरी वाहिकाएं बनादाता है, जिन्हें हम लोग आउनालिका कहते हैं, ऐसी भूमी जोतिने युग नहीं होती हो, उसे उत्کात भूमी कहते हैं, क्या कहते हैं, उत्कात भूमी, बैडल लेंड, चम्बल वेशन में ऐसे भूमी को खंड कहते हैं, कई बार जल विस्तित को तके हुए डाल के, साथ नीची के और वायता है, ऐस इस श्तिती में इस शित में अपई मिर्टा घुल गोल कर जल के साथ बह जाती है, इसे चादर अपर्दन कहा जाती है, क्या चादर अपर्दन कहा जाती है, पसु चारन का ये मतलब है कि आप देखते हैं कि जंगलों में पसु जाती है, तो उसके जो खुर होते हैं, उनके द्वारा अपर्दन होता रहता है, उनमें लगा रहा है, उपजाव वहां से हट जाती है इस तरह से ठीक है पबंद वारा मिर्दा अतवार ढालू जैसे चित से मिर्दा पोड़ा ले जाने के विक्किरिया वो पबंद अपर्दन कहा जाता है आपने देखा होगा कि जब आधी दूफान आता है तो उस समय भी आप देखते हैं कि बायू मंडल मे अपने देखा हुगा। बादलों में दूल उरती रहती रहे हैं तो यही बात की जा रही है कि यह दूल एक जगह से उढ़ाकर दूसरे जगह ले जाती है। किरिसी के गलत तरीकों से भी मिर्दा परदन देखने को मिलती है, गलत तंग से हल चलाने है, जिससे डहलार पर उपर से नीची कूर, हल चलाने से बाहिकाई बन जाती है, और जिससे अंदर से बहता पानी, आसानी से मिर्दा का कटाओ भी कर देता है, इसलिए कहा जाता है कि एक बहते हुवे चित में जिस तरफ बहाव चित हो उस तरफ लहीं चलाना चाहिए। उसे आडा मतलब अगर आप सोके एक इस तरह से रहती है। तो आपको ऐसे की जुताई नहीं कर दोगाई चाहिए। इसे काट कर ऐसे जुताई करने चाहिए। जिससे वो मिर्दार रोपी रहे है और नालिका इस तरह से आप देखते हैं नालियां बन जाती है कई जगह आप देने अपने जीवन में भी देखते रहते हैं ठीक है डालवाली भूमी पर सरवोच समोच रेखाओं के समानंतर हल चलाने से डालके साथ जल बहाओं की गढ़ती है इसे समोच जुदाई कहा जाता है क्या कहते हैं समोच जुदाई कहते हैं डालवाली भूमी का सौपान बनाये जा सकते हैं सौपान करसी परदन को नेंदित करते है पक्षिमी और मध्यमाले में सौपान अत्वा सेडीदार तिर्सी कापी बिक्सित है बड़े खेतों की पट्टियों में बाना जाता है पसलों के बीच में गास की पट्टियां उगाई जाती है एप अबनों द्वारा जनित बल को कम करती है इस तरीके से कुप पट्टी किर्सी कहते है पेडों को कतार में लगा कर रक्षक मेखला बनाना भी पौणों की गती कम करना है इन रक्षकों पट्टियों का पश्चिम भारत में रेद के टीलों के इस्ताई करन में भी मात्मून एउदा रहा है एक बात याद रखिए कि इनमें जो भी NCEIT बुक्स है अगर आपने अभी सुरूं से देखा है हम लोगों ने नौवी से बात की हुई है आपकी दसबीत की भी एक बुक्स खतम कर चुके है यह आपका गुगोल का पहला चैप्टर है तो मुझे नहीं लगता है कि कहीं आपको ऐसा सब्द मिला हो जिससे आप परचित ना हो यानि कि बहुत ही साधान सब्दों में लिखी जाती है बुक्स है कि आपको समझ में आ जाए और आप देखते हैं इसलिए आपको सलाय भी दी जाती है कि आप इन्हें पढ़ लें पहले और इसलिए आप देखिए कि आप ये पढ़ लेंगे उसके बाद कोई कि स्पेशल बुक्स प्री पढ़ेंगे तो वो भी आपको समझ में आ जाएगी क्योंकि आपका बेस मजबूत हो जाएगा तो आपको समझ में ही नहीं आ जाएगा तो एक दसदी तक जाने का मतलब है कि आपका बेस मजबूत हो जाएगा समझे गए बादक की परियावण की अगर दसा की बात करें लो तो सुखो माजरी गाओं और जाबुआ जली ने यह कर दिखाए भूमी निमनी कर पिक्रिया को पल्टा जा सकता है सुखो माजरी में बेक्च गनत्य उन्नीस सो चेतर में 13 पिती हेक्टर था जो 1992 में बढ़कर 1272 पिती हेक्टर हो गया है यानि कि अच्छी बढ़ोत्री देखी गई है परियावण की पुनरजनन से अधिक संसाधन उपलग्द ता किरसी और पसुपालन में सुधार की सुखो माजरी में 1989 से 1984 की बीच परिवारों की उस्तत आर्ड बारसिक आंदानी 10,000 से 12,000 रुपे थी परियावण की पुनरस्थापना के लिए लोगों द्वारे इनका प्रबंधन आवस्त के मत्विदेश सरकार ने लोगों को स्वेम फैसलिया लेने का अधिकार दिया और बे पिदेश की 29,00,000 हेक्टर भूमी भारत का लगबग 1,306 पल को जल विवाजक प्रमंदक द्वारा हरा बरा बना रहे हैं देखे सब कुछ संबाव हो है बस आपको मेहनत करनी आनी हो जाहिए समधाय है भागवान अभी तो भिरम है ठेकेदार नौकर साय है नेक भारा सरकार की तरह योजना है लेकिन आप सोचें कि किसान की बहुत बुरी इस्तिती रहती है कोई भी देश हो हमारे देश के किसानों की तो बुरी इस्तिती रहती है बुंदिल खंड आप देखते हैं कि बहुत ही सूखा रहत छेत बहुत ही स जेचेच से एन तो वहां भी आप देख सकते हैं और आप बता सकते हैं कि अपना मतलब की किस तरह से आपके आप पानी के समाला निकाल सकते हैं नीचे बताइए अगर आप जिस छेत्फ से रह रहे हैं आपको लगाया साल तो यह हमारा था पहला चेप्तल संसाधन एक विकास संसाधन एवं विकास इसी से संबंदित आपके कुछ कुश्चन्स दिये गए एनेंधी आप लगाते रहे न ठीट है और पीडिय अब आपकी टेली गराम पर डाल दीएगे वहाँ से डाउनलोड करके रख लेंगे अपने पास चलिए तो हम दूसरे चेप्टर में मिलते हैं वन एवं वन एचीब संसाधनों के बारे में जानेगी चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे NCEIT बुक्स कक्छा 10 वी की समकालीन भारत सेकेंड की नाम से जो आपकी बुक्स है उसी के बारे में हम लोग बात कर रहे थे और वैसे बतातों कि कक्छा 24 से लेगर कक्छा 9 वी तक की सभी बुक्स हम लोग खतम कर चुके हैं उसके बाद कक्छा 10 वी की हम लोग एक बुक्स पूरी तरह से कतम कर चुके हैं लोग तांतरी खिराजमिती पूर्ण कबरेज के नाम से जो प्लेइलिस्ट सूची बनी हुई है, इसमें सभी बुक्स के जो चेप्टर वाई चेप्टर आपके लेक्षर डले हुए है, वहाँ जाकर आप देखते रहिएगा, और मैं बता दूँ कई लोग कमेंड कर रहे हैं, कई SMSVI की और भी बुक्स से क सब्सक्राइब के लिए और भी जो जरूरी होगी आपकी सब बता दूँगा, पहले लेकिन आप NCEIT 2-3 बाहर कम से कम पढ़ ले, उसके बाद अगर आप लोग इस पेसल बोक्स पढ़ेंगे तो आपको बिटतर समनी में भी आएगा, और आपका कुछ महत्वी बनेगा, मतल बाकी मतलब आप सोच रहे हो कि जो जरूरी नहीं होने भी कबर करवा रहा हो, नहीं, जो आपके लिए जरूरी होने ही कबर करवाँगा, और याद रखे सबी टेलीगराम पर डाल दी गए हैं, तो वहां से डाउलूड करके अपने बास रख लिए हैं और एक से दो दो बार पढ़ लिजे कम से कुण, ठीक है? आज हम बात करते हैं बन एवं बन जीब संसाधनों की बारे में, ना ना रख मेरे इस्तुर लेप चाओं की दुनिया में आप संगीत के जनक हैं, ओ ना रख मेरे इस्तुर मुझे स्वयम को आपको समर्पित करने दें, मुझे आप अपन संगीत जर्णों, नदियों, परवतों, बनों, कीटों और जानवरों के इसे गर्ण करने दें, मुझे आप अपना संगीत मधूर समिजर से गर्ण करने दें, और इसे आपको ही समध्पित करने दें, एक बात आप से बोलू, कि इसमें मुझे नहीं लगता है कि अभी तक आ बहुती साधार सब्दों में लिखी गई इतने सब्दों में लिखी गई हैं बुक्स कि आप अगर पढ़ते हैं तो आराम से समझ में आ जाती हैं आपको किसी की मदद की भी जरूरत नहीं बढ़ती हैं याद रखिए अगर इन्हें आप पढ़ लेते हैं और आपका वेस जीवाणूं और बेक्टेरिया जॉंक से लेकर वट्वेक्च हाथी और बिलुग हेल तक करोणों दूसरे जीवधारियों के साथ रहते हैं यानि कि पितवी पर या पूरा आवासी इस्थल जिस पर हम रहते हैं अत्य धेक जय बिवित्ताओं से भरा हुआ है मानौ और दू पर निर्वर रहते हैं उधारन के लिए बायू जिसमें हम सास लेते हैं जल जैसे हम पीते हैं मिर्दा जो हमारे लिए अनाजिप पैदा करती हैं जिसके बिना हम जीवित नहीं रह सकते हैं पौधे बसू सुप्चन जीव इनका पुना सरजन करते हैं वन पारिष्टित की प्रात्मिक उत्वादक हैं जिन पर दूसरे सभी जीव निर्वर रहते हैं एक बात और हमेशा याद रखिए कि देखिए आप पिधिवी पर एक पार्ट है इसका पिधिवी आपके लिए ही नहीं बनी हुई है इसमें आप फिर देखेंगे सुप्चन जीव हूँ पर मरों सभी का उतना ही हक है जितना कि आपका है और आप देखते होंगे कि सभी अपना-पना कर्तब भी निवाते हैं गायम है, बैल और कुटा कोई किसी भी जानवर को आप ले लीजिए वो अपना कर्तब निवाते हैं यानि कि उनका जो धर्म है उसे निवाते हैं लिगन हम सबसे जाना परियावाड को नुकसान पहुंचाते हैं इस वित्वी को और ना अपना धर्म दिवाते हैं उसी का हम लोग पढ़िडां भुगतते हैं वह नजीवन और किसी पसर उपजातियों में अत्य देख जय वित्नाएं पाई जाते हैं यह आकारोंकार में विवेन परंतु आत्म निरवर्ताओं के जटेल जाल द्वारा एक तंत में कुथी हुई है भारत में बनस्पती जात और प्राणी जात के अगर बात करें तो यदि आप आसपास नज़ा दोड़ाएंगे तो आप आएंगे कि कुछ ऐसे प्राणी और पौदे हैं जो आपकी छेत में ही पाए जाते हैं बास्तों में भारत जय बिवित्ता की संदर में जिसके सबसे सम्रद्य देशों में से एक है यहां विसकी सारी जय उपजातियों की आठ किती सत संख्या लगभग सोले लाग पाई जाते हैं यानि कि जय बिवित्ता अगर सीधा सा मतलब आप निकालिए कि एक से अधिक उपजातिया हों एक से अधिक आप सुचिए कि जीब जन्दुवा हों बैक्च हों पेड़ पहधे हों इसे ही एक तरह से हम लोग जय बिवित्ता कह देते हैं ये अभी खोजी जाने वाली उपजातियों से दो या फिर तीन गोना हैं आप पहले ही भारत में पाई जाने वाले बनों और बननेजीब संसादनों के छेतफल और किस्मों के बारे में पढ़ चुके हैं आपने सुचा होगा कि इनसादनों का आपकी निनिक जीवन में क्या माते हैं ये विवेन वनस्पति जात और पराड़ी जात हमारे हर रोज की जीवन में इतने गुथे हुए हैं कि हम इनकी कंद नहीं करते हैं परन्तु परियाबन के पिती हमारी आसम्वेदना के करण पिछले कुछ समय से इनसादनों परभारी दबाव पड़ा हैं क्या है एक तो अधाधंद तरीके से हम लोग जो भी यूच करते हैं आपने देखा है कि पेड़ काटना आपना शुरू किया तो अधाधंद तरीके से हम लोग पेड़ काटे जा रहे हैं और उसी का पैड़ाम हम लोग वह रते हैं पर कि बरसा नहीं हो रही है और होती ही वर्सा तो एक बार में कटाव मिट्टी बह जाती है, जिस मिट्टी को उबरी परत को बनने में हजारों लागों साल लगते हैं, वो 2-4 मिनिट में बरसा अची हो जाए दो भाई कर चली जाती है, यह पेड काटने का ही पहिनाम है, तुकि पेड की जड़े होती है वो मिट्टी को रोप कर रखती है और अगर आप पेड़ काट देते दो बड़ जन्दी से बह जाती है कुछ अनुमार यह कहते हैं कि भारत में 10-30 गवन वनस्पती जात और 20-30 इस्तंदारियों को लोप्त होने का खदरा है और इन में से कई उप जातिया जो नाजो कवस्ता म में उलोप्त होने के कागार पर है इन में चीता गुलावी सिर्वाली बतक पहाडी कोईल जंगली चीतितार उल्लू मदू का इंसिगनिस महुआ की जंगली किस्न और होवरडिया हेक्टा नीरोन घास की प्रजाती जैसे पौधी सामेले बास्ताव में को कोई भी नहीं बता सकता है कि अब तक किद्नी पर जाती हैं लोगत हो चुकी है आज हमारे ध्यान अधिक बड़े और दिखाई देने बाले पराणी और पौधी की लोगत होने पर अधिक कहल देते हैं परन्तु छोटी पराणी जैसे कीर और पौधे भी मात्वून होते हैं एक यहां आप जांदा चर्चित रहता है जो जांदा चर्चित रहता है उनी को रख दिया जाता है छोटा जो नॉर्मल होता है भूख खतम होने को नहीं लिखा जाता है तो आप इने भी देखते हैं कि ये ना के बराबर आपको देखते हैं लोग थोने होते बन भारत में जिस पर्मानेपन बट कटाई हो रही है वो एविचलित कर देने बाली बात है देश में बन आवरन के अंतरकत अनुमानित 89.42 मिलियन हेक्टर चेतफल है यह देश के कुल होगली चेतफल का 24.16 पितिसा है सगन बन इसमें 12.2 पितिसाथ खुला बन 9.14 पितिसाथ और मैंगू बन 0.14 पितिसाथ है यह आपकी 2017 की रपोर्ट है याद रखिए अपडेट होती रहती है इसलिए जादा टेंशन मत लीजेए याँ किबल समझाने के लिए बताय जा रहा है और 2017 की आती है रपोर्ट 2019 में आएगी इस तरह से जो भी रपोर्ट आया करेगी आती है उनसे अपडेट होता रही ठीक है अनसार वरस 2013 से सकन बटों के चेत्वल में 3775 किलोमीटर की विद्धी हुई है परन्तु बन चेत्र में ये विद्धी वन सरक्षण उपायाओं प्रबंधन की भागेदारी और व्यक्षा लोपण से हुई है आओ हम विविन पेकार के बोधों और प्राणियों की जात्तियों के बारे में पता लगाए अंतराश्ठी प्राक्ति सरक्षण और प्राक्ति संसाधन सरक्षण संग के अनसार इनको निमलिके सैनियों वे विविभाजित किया जाता है IEOCN यही आपकी सूची है वो रियात रखे जब आपके आदिक सर्वेक चड़ाते तब भी आपको बनों के बारे में बता दिया जाता है और आपसे करेंट पेस से जुड़ने के लिए क्यों कहा जाता है क्योंकि आपकी जो भी रिपोर्टे आ रही है उनके बारे में आपको पता रहे इसलिए कहा जाता है कि डेली आपको जुडा रहना चाहिए करें टपेस से, उसके बिराब कुछ नहीं हो सकता है सामाने जातियों के अगर बात करें हम लोग तो बे जातिया जिनकी संख्या जीवित रहने के लिए सामान माने जाती है जिसे पसूर, साल, चीड, किंतक, रोटें, टर्स, इत्यादी संकट गरस्त जातियों की बात करें तो ये बे जातिया हैं जिनकी लोग्ठ होने का खत्रा है जिन बिसम परिस्तितियों के कारण इनकी संख्या कम हुई है यदि वे जारी रहती तो इन जातियों के जीवित रहने काला है रहन, मगरमच, भार्थी जंगली के था, गेंडा, सेर्थ मुच बाला बंद, संगाई, मड़ी पुरही रहन, इत्यादी स्पिकार की जातियों में आपके सामे उधारने, ठीक है पिर आपकी सुबेद जातिया, एवे जातिया होती हैं जिनकी संख्या घट रही है, यदि इनकी संख्या पर विपरीद प्रभाव डालने वाली परिस्तितिया नहीं बदलती है, और इनकी संख्या घटी रहती है, तो इस संकट गरष्ट जादियों की सेरी में सामिल हो जातिया, क्योंकि आँगे आपको यही सब्द आपको देखने को मिलेंगे, वहाँ भी, फिर आपकी दोरलब जाती है, इन जातियों की संख्या बहुत कम है या पर सुबेद है, और यदि इनको प्रभावित करने वाली विसम परिस्तिती नहीं परिवतित होती है, तो यह सं गरत जातियों की सेडी में आ जाती है, इस्थानिक जातिया, प्राक्तिक या फिर भोगोलिक सीमाओं से अलग विसित छित में पाई जाने वाली जातिया, अन्दवानी टील, निकोवारी कबूतर, अन्दवानी जंगली सुगर, अरुनाचल पिदेश की, मिथुन इन जाति उनके उधारन नयाप की स्थानिक जातियों की, अगर बात करें लुप्त जातिया, तो ये वे जातिया हैं, जो रहने, इनके रहने के आवासों में पोश करने वर अनुपस्तित पाई जाती है, यानि कि यहां नहीं पाई जाती है, इस्थानिय चित, पिदेश, महादीब, या पूरी पितवी से ही लुप्त हो गई है, ऐसी उपजातियों में ACI चीता ओला भी सिर्वाली बतक सामय जाया की, इस तरह की गुश्चन से आपके प्रेलेम से में भी पूच ले जाते हैं, अब आपको दे देंगे चार-पाच ओप्सन, उसमें बताएंगे कि इनमें से क मुमी पर रहने वाले दुनिया का सबसे तेज इस्तंग धारी प्राणी, चीता बिल्ली परिवार का एक अजूबा और विशिष्ट सदस है, जो 112 किलोमीटर पिदी घंटा की गती से दोड़ सकता, लोगों को आंतर पर भरम रहता है कि चीता एक तिंदुआ होता है, चीते क और एसिया में दूर दूर तर फेले होते हुए थे, पर उन दिन के आवासिय चेतोर सिकारी की उखलगदता कम होने से इलगभग लुप्त हो चुके है, भारत में यह जाती बहुत पहले 1952 में लुप्त हो गुशित कर दी गई, यदि आप चारों और नजट दोर आएंगे तो आप पाएंगे कि किस पेकार हमने प्रक्ति को संसादनों में परिवर्तित कर दिया, हमें लकडी, चाल, प्रक्ते, रवर दबाईयां, बोजन, इनन, चारा खाद, इत्यादी, पित्यक्षय, पर परोग चिरूप से बनों और वन्ने जीवन से प्राप्त होता है, किरियाओं में विद्धी से हुआ है, सुतंता प्राप्ति के बाद भी बन संसादनों के से खोड़ने से किरसी का फ्यलाओ, मत्कुन कारक में से एक रहा है, भारत वन सरवेक्षन के अंसार 1952, 1951 और 1980 के बीच, लगवक 26,200 बर्ग किलूमीटर बन चेत किरसी भूमी में परि जूम खेती का मतलब यह होता है कि एक जगए यह आपकी जंजातियों में अधिक पिछलित रहती है, कि एक जगए आपने खेती की एक-दो बार की वहां उसे छोड़ दिया पर उसकी और वर्वर्ट तक घट जाती है, उसके बाद आप दूसरी जगए बन जाकर बनों को करती रहती है, इसके बाद आप देखिए, यह देख लिए, करनाटम में पाय जाने वाले है, ट्रो मीटस, काना रेंसिस, यह आपका बिच्चू की तरह है, पश्चिमी घाट के दच्छिडी भाग में पाय जाने बाला, ओकलेंड, लेंडरा, ट्राथ, ट्राथ, विन, विन कोरिया, गेंबल, पोईसी, जिसका उपयोग, चटाईवाद, टोक्री बनाने में किया जाता है, एमबीलीका, राई, कच्छे फलों वाला, संकट गर्ष्ट, और दिये लता है, इसका, आप भी अपने देने जीवन में देखेंगे, कि आप अपने आसपास चारों तरफ जर हम लोग बच्चे से गड़ाय बेटे होंगे, तब भी मुश्किल से दिख्याई देगे, हमारी कुछ परियावन के से सकों के उनसार भारत के कई चेत्रों में, संबर्धन, व्यक्षा रोपन, अर्थात वडिज, वडिज की द्रिष्टी से कुछ, या पर एकल व्यक्ष हमालय में, चीड़ पाइन के रोपर से हमालय, हमालय ओक, और रोडो, डेंडीन, बनों का नुक्सान हुगा है, पता होगा आपको भी सागोन बेक्ष होते हैं, यह बहुत मात्पून होते हैं, इनसे मतलब बहुत हमें आए भी होती है, इसलिए क्या होते हैं, आपने देखा तो क्या होता है, कि सागोन के जो बेक्ष है, यह दूसरे पेड़ों को नुक्सान पहुचाते हैं, समझ रहे हैं आप लोगे, बड़ी विकास परियोजनाओं ने भी बनों को बहुत नुक्सान पहुचा है, उननीस सो बाबन में नदीगाटी परियोजनाओं के कारण, पां नेक्टर से अधिक बंचित नर्वदा सागर परियोजना के पूंड हो जाने से जल्मगन हो जाएगा, बनों की बरवादी में खनन से इतने भी महत्कूंड भून का निवाई है, पश्चे मंगाल में बपसा टाइगर एज़व, दोलो माइट के खनन के कारण गंभी खत्रे में, इसने कई प्रजातियों के पराक्तिक आवासों को नुपसान भी पहुंचा है, और कई जातियां जिसमें भागी रच थी, भारती हाथी भी सामेल है, कि आवागमन मान को बादिद्वी किया है, आप सोचिए, अभी मत्विदेश में जो परियोजना चल रही थी, इससे क्या होगा कि अभी पन्ना टाइगर रजर्ब को भी नुकसान पहुंचा है, आप सोचिए, अगर उस वहाँ पानी भरता है, और सबसे बड़ी बात आपने देखा है कि अभी ट्रेन भी गुजरी है, काँ से टीकम गड़ से आप देखेंगे, पन्ना के बीच में पन् और वहाँ से आभाज करेंगे, तब भी पसू परेशा नहीं होती है, समझ रहे हैं आपने, तो उस तरह से नुकसान पहुंच रहा है, और कई बड़ी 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 परियोजना होती है, खनन से यह होता है कि आपको कहीं मालू चल जाएगी, यह हीरा है, तो उस जंगल म कि आप खुदाई करने वाल नहीं लगते हैं, और आप जानते हैं कि खुदाई करवाने लगेंगी, तो उस पसू कैसे रहेंगे, जादबर कैसे रह सकेंगे, और यही कारण होता है, कि हम लोग देखते हैं कि सहरों में भी अब आपको सेर देखने को मिलने लगे, टाइगर पर्यावड विद यह मानते हैं कि बर्ण संसाधनों की बारबादी पसु चारान और इंधन के लिए लगडी कटाई मुख पूमी का निभाती है या कि पी इसमें कुछ सच्चाई हो सकती है पर तु चारे और इंधन है तु लगडी की आवस्तकता पूर्ती मुख ता पेड़ की टहनियों काटकर की जाती है ना कि पूरे पेड़ काटकर वन परच्चित की तंत देश के मूलवान बन पतार्थों खर्जियों और अन्द संसाधनों के संचय खोस है जो तेजी से विक्सित होती उद्दोगिक सहरी और तवे उस्ता की मांग की पूर्ती के लिए बहुत म है हिमालय-ययोँ यानि किचिटप की पिकार का सदा भार बेच एक उस्तीय पोदा है जो हिमालय हिमाचल्पिदीश और अरनाचल्पिदीश में कई छित्रों में पाहए जाता है पेडी की छाल पत्तियों की टहनिया टहनियों और जड़ों से टक-षोल नामक रसाइन निकाल जाता है इसे कुछ कैंसर रोगों के उप्चारी के लिए प्रियुक किया जाता है इसे बनाएगी दबाई विस्त में सबसे अधिक बिगने वाली कैंसर होती है इसके अत्यदेक निस्कासन से इस वह निस्विती जात को खतरा पैदा हो गया है पिछले एक दसक में हमाचल तो आपका इसना करथभ तो बनता है कि आप दस काब रहे तो कमसे कब 5 पेड़ तो दूसरी जगे लगा दीजिए दूसरी जगे का इसनल नहीं है कि अपने घर में लगाईजिए मैं यह नहीं कहरा हूं मैं जैसे अपकी खेत है उसकी मेंट पर लगादीजिए दिए वहां सरिफ उपयोग करना चानते हैं, लेकिन उसे सरक्षट देना यहीं जानते हैं, यह उसी तरह है कि हम अपने मौलिक करतबों के लिए बिल्कुल भी यहांगे नहीं आते हैं, समझ रहे हैं, भारत में जब बिवित्ता को कम करने वाले कारकों में, वान जीब के आवास का कारवरों का मारना, आके टन, यानि की सिकार करना, परियावाण पिदूसन बाव विसाक्ति करन और दवानल आदी सामिलें, परियावण बिनास के अन्न मुख कारकों में, संसामनों का अप, आसमान बढ़बारं, उनका आसमान उपोग, और परियावण के रख डखाओ की ज चन सेंक्या को मानी जाती है, यग पी एक अमेरिकी नागरिक का उसत संसाधन उप्योग, एक सौमाली नागरिक का उसत उप्योग से 40 गुना जंदा है, इस पेकाल सायद भारत की 5,30 धनी लोग, 25,30 गरीब लोगों की तुला में अपने संसाधन उप्योग द्वारा परिया कर रहा है, यहाँ आप देखिए चित्त देख रहा होगी, सांत गाटी के मुखली नर्सरी में आदिवासी उतिया, बास की पौधे पौध लगाती हुए, छोटे-छोटे जंगली उत्पादों को भेशती आदिवासी महला है, और यह चित्त देख रहे होगी, आप लोग पसु कहाने वाला जब मर जाता था उसकी खाने वाला भी एक चील टायट की चील हुगा करता था, आजकल वो भी आपको दिखाई नहीं देते हैं, कि जब पसु मर जाते थे उन्हें कहीं जंगल में फेक दिया जाता था, तो उड़ने लगते थे, उपर उड़ते रहते थे वे वे इंजेक्शन का उप्योप कर देते हैं तो यही ओस्दिया है यानि कि यही दवाईया उन चीतों के बिनास के लिए जिम्बेदार हैं यही आपकी कई बक्षियों के लिए जो इस तरह के मास पर रहते हैं खाते रहते हैं तो उस तरह की दबाईयां उनके अंदर भी वुस्तिया है, बिस चला जाता है, इसलिए उनका खात्मा हो जाता है, तो यह बिक्रिया है, और हम लोग रसाइन का परियोग सबसे जानदा खेती में भी करने लगें, उससे भी नुकसान पहुंचता है, उससे आपका जल पी दू जड़ भी होता है, मिर्दा पी दूसर, कि आप जानते हैं कि भारत के आधी से अधिक प्राक्तिक बन लगवक हतम हो चुके हैं, एक तेहाई जलवागन भूमी सूख चुकी है, 70% धरात लिए जल 6 पी दूसे थे, 40% मेंगू 6 लोगत हो चुके हैं, और जंगली जानवरों क सिकार और ब्यापार तता बाइडित जी की दिरिष्टी से केमती पेड़ पोदों की कटाई के कारण 1012 पती वन जीव जाती है, लोगत होने के कगार पर पहुंच गई हैं, आप सोचिए कि एक समय हमारे यां टाइगर बहुत हुआ करते थे, और इस समय आपको देखा होगा आपने 2019 में रिकूट आई हुए है, इसमें आपके 2960 हैं, मैं अगर गलत नहीं हूँ तो साइद मुझे लगता है 2960 ही है, अगर गलत होई तो आप नीचे भी लिख सकते हैं, ठीक है, याद रखिए कोई भी अगर आकड़ा गलत हो जाय करे, मैं गलत बताता हम तो उसे आप लोग सुधार के नीचे भी लिख सकते हैं, ठीक है, इसने क्या होगा कि दूसरा आएगा उससे सुविधा होगी आपके द्वारा, ठीक है, और मद्विदेश पहली नमबर पर इसमें, सबसे जादर मद्विदेश में है, टाइगर उप्यदेश भी कहते हैं, मद्विदेश सुया फिदेश, सुयावी नमीर्या दीक उतर, हिद्या फिदेश, बनो और बननीजीव जीवन कविणासि मातित जीव बिज्ञान का विशाही नहीं है, येवच संसाथ उनो का विक अपिप बिनास संस्कतिक विवित्ता की बिनास से भी जुडाईभ़ा है, येवचे皆 और वर्ण जीवों पर निर्भर है गरीब बर्ण में भी महलाएं पुरसों की तुला में अधिक प्रभावी थी कई समाजों में खाना चारा जल और अवस्तक्ता की वस्तुमों को एकटा करने की मुख जिम्मितारी महलाओं की होती थी जैसे ही इन संसादनों की कमी होती जा रही है महलाओं पर कार कभार बढ़ता जा रहा है और कई बार तो उनको संसादन एकटा करने के लिए 10 किलो मीटर से भी यदि पैदल चलना बढ़ता है इससे इन्हें उन्हें गंबीर स्वायत समस्तियां जेलनी परते हैं काम का समय बढ़ने के कारण घरों और बच्चों की उपिक्चा होती है जैसे गंबीर सामाजिक परिडाम भी हो सकती है वन कटाई के परुक्ष परिडाम परिडाम जैसे सूखा बाड़ भी गरीब तब के कुछ सबसे धीक विर्भावित करती है इस इस्ति में गरीब परियावर्ण निम्नी करण का सीधा परिडाम होता है भारती ओमादी में बन और वन जीवन मानो जीवन के लिए बहुत कल्याड कारी है अता है आवसक है कि बन और वन जीवन के सरेक्टर के लिए सही नीती अपना ही है आपने देखा हुगा कुछ समय पहले क्या हुआ करता था कि बेंटी कही समगा ऐसे थे जो बनोप में जो उत्पाद होता था उन्हीं से अपना देनिक जीवन चलाया करते थे उन्हें खाने के लिए जो भी सुगदा हुआ करती थी वो बनों से मिल जाया करती थे लेकिन और आपने देखा एक तेंदू पत्ते को भी संगर किया जाता था अब आप तो ची तेंदू पत्ता हो ही ना तो विचारी महला है कहां से आधिवासी कहां से ढूनेगे जो बिड़ी के उपे हुमें प्रेयो किया जाता है आपका भारत में वो वन और वन जीवन के सरक्षण की अगर हम लोग बात करें यानि की सुरक्षा की वन जीवन और बनों में तेजगती से हो रहे है रास की कारण इनका सरक्षण बहुत आवस्षक हो गया है परन्तु हमें बनों और वन जीवन के सरक्षण चरना आवस्षक क्यों है स और हमारे जीवन साथ संसादन जलबायू मिरता बने रहते हैं यह विवे न जातियों में बेहतर जनन के लिए बोनस पती और पसुओं में जीन्स विवित्ता जेनिटिक विवित्ता को भी संद्रक्चित रख करते हैं उधा व्दारन के दोवर पर हम किर्सी में अभी भी पारमपरी उसलों पर निरवर हैं जली है जबिवित, मॉटे ती और मशली पालत बनाये रखने पर निर्वर है ذeveryone है एक बात आप सको बता हमार jotka कि आप सूचिए कि आप सांस लेते हैं, क्या लेते हैं, आप लेते हैं, और आप सोचते हैं कि आप का सरीर ये उच करता है, और उसे CO2 में बदल देता है, यानि कि carbon dioxide में बदल देता है, आप carbon dioxide छोड़ते हैं, बन उसे गहन करते हैं, जो फेड हैं, उसे गहन करते हैं, वो उस ले रहे हैं, carbon dioxide छोड़ रहे हैं, पेड carbon dioxide ले रहे हैं, CO2 ले रहे हैं, और oxygen O2 छोड़ रहे हैं, आप सोचिए हैं कि बीच की एक कड़ी को तोड़ दिया जाए पूरी तरह से, यारी कि पेड को खतम कर दिया जाए, पेड़ों को पूरी तरह से, तो क्या आपको लगता हैं कि संभाव है आपका जीवन, तो एक तरह से आप मान सकते हैं कि आपके जो फैपड़े हैं, एक तो एक हिस्सा आपके अंदर है, एक पेड़ है आपके फैपड़े, कि आपकी पिक्रिया को पूरी मतलब ऑक्सीजन की पिक्रिया और कारबन डाई ओक्साइड की पिक्रिया को चलाते रहते हैं, तो जब आपके फैपड़ों का ये खिस्सा कतम हो जाएगा, तो जीवन की सतरह से सम्मा हो पाएगा, लेकिन अधिकतर मानाओ इस तरह की सोचने की उनके पास चमता ही नहीं होती है, और सोचने का टायम ही नहीं होता है, जब तक की उपर नहीं पहुंच जाते हैं, सन 1960 और 1970 की दसकों की दोरान पर्यावन सरक्षणों सनरक्षकों ने राष्टिय वन्यजीब सुरक्षा करकिरम की पूर जोर मांगी, वार्थिय वन्यजीब जीवन सरक्षण अधिनियम 1972 में लावू पिया गया, सबसे पहले आपको याद रखना है, 1972 में आपका भाहतिय वन्यजीब अधिनियम आया, राष्टिय वन्यजीबों की सुरक्षा के लिए, जिसमें वन्यजीबों के आवास्त रक्षण की अनेक प्रावधान थे, सारे भारत में रख्षित जातियों की सूची भी पिकासित की गए, इस कारक्रम के तहित बची हुई संकट ग्रस, जातियों के बचाव पर सिकाय, बचाव पर सिकार प्रबंदन पर, वन्य आवासों का कारूनी रक्षण, जंगली जीबों के व्यापार पर रोक लगाने आदीपत कल प्रबल जोड दिया गया, ततपश्चात केंद्रिय सरकार बाद कई राज सरकारों ने, राज्ती उंत्यान और वन्य जीब पसु व्यार इस्थापित किये, जिसके बारे में आप पहले ही पढ़ चुके हैं, केंद्रिय सरकार ने कई परियोजनाव को भी घुषना की, जिनका उद्धिस गंबीर खत्रे में पढ़े हुए, विसिस बन पराणियों को रक्षण पतान करना था, इन पराणियों में बाग, एक सींबाला गेंडा, कस्मीरी हिरन हंगुल, तीन पेकार के मगरमच, स्वक्षे जल्म मगरमच, लवडिये जल्म मगरमच, और घड़याद, एस्याई सेर और अन पराणि सामिलें आपती, इसके अतरक्त कुछ समय पहली भारती हा थी, काला हिरन, चेंकारा भारती है, गोड़ाओ, वन हेम तिन्दुवा आदी कि सिकार और व्यापर पर संपून अतबा आन्सिक्पिती बन लगार कर कानूनी सनक्षण दिया गया, यह आपको कांजियंगा राष्टी उद्ध्यार में गेंडा और हिरन दिखाए दे रहेगा, एक गेंडा की तस्पीर है, यह आपकी हिरन है, कितना सुन्दर लगता होगा, आप भी सुचिए जब इस तरह की पसू हमारे सामने देखने को मिलते होंगे, कितना हरावरा रहता हुगा, यह हरावरा आप तो आपको दिखाई ही कम ही देगा, इससे भी आपके क्वेश्टन्स कई बार बन चुके हैं, बाग परी होजिना से, कि वाने जीवन सरक्षर में बाग टाइगर एक मात फून जंगली जाती है, 1827 रहे गई बागों को मार कर उनके व्यापार के लिए चूरी करना, आवास्ति एस्तलों का सिकड़ना, भोजन के लिए आवस्तक जंगली उपजातियों की संख्या कतम होना, और जन संख्या में बिद्धी बागों की घर्टी संख्या के मुखे कारण है, बागों की खाल को आप व्यापार और उनकी हड्डियों का यसी आई डेसों में परंपगत, उस्तियों, मेटब्रेयों के कारण या जाती विलुप्त होने के खागार पर पहुंच गई है, चुकि भारत और नेपाल दुनिया की दो तेहाई बागों को आवास उपलब्द करवाता है, अता है यह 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 देसी सिकार चोरी और गर कानून ही ब्यापार करने बाले बालों की मुखे निशाने पर है, प्रोजेक्ट टाइगर इस सब्द को याद रखना, प्रोजेक्ट टाइगर विश्ट की बेहत्री न वनρεί जीवार्ट जीव प़ेयोजनाव में सेख है, इसकी सुरुवात 1973 में हुई थी प्रोजेक्ट टाइंगर की सुरुवात कब हुई थी 1973 में कई बार पूच लिया गया बाग सरक्षन मात एक संकट गरस्त जाती को बचाने का प्रयास नहीं है अभितुर्य इसका उदिस बहुत बड़े आकार की जेवज़ाती को बचाना है उत्राकंड में कारवॉट गराश्टी उद्धयान पष्ण मंगाल में आपका सुंधरवन राष्टी उद्धयान मद्वदिस में बांदवावागण राश्टी उद्धयान राजिस्तान में सरिस्कार, बंगजीब, पसु बिहार, असम में मानस्त बागरेज़व, और किरल में परियार बागरेज़व, भारत में बाग सरण रखें परियोजिनाओं के उधारने, ठीक है? आपको वैसे मैं कहता हूँ कि आपकी सरकार बड़ी मतलब आपकी पॉलिटीसियन बड़े अच्छे हुए हैं, ना तो देखें आप कहीं किसी भी चेत में आप देखिए कि आज से 17 साल हम लोग 1927 में आजात हुए, आप सोचिए कि किसी भी चेत को देख लीगे आप लोग, कि किसी भी चेत में ऐसे प्रगिती नहीं किया है कि जिससे हम लोग अपने पॉलिटीसियन को अभी 1947 वाले पॉलिटीसियन को याद करके उनकी बाहबाही करें, सिक्छा को आप लोग देखिए, जिससे बद से बत्तर इस्तिती में हमारी सिक्छा व्यवस्ता भी भी पिडाली बनी होई है, आप किसी भी चैत को देखिए, इन लोगों ने क्या किया है कि इन लोगों ने बोर्ट बेंक की राजणिती की और एक दूसरे को लड़ाने का काम किया है कि यह मार्न कि हम देखते हैं कि हमारे जो पड़ोसी हैं कई देशасे हैं जो बहाद में जाको-अजा दुए हैं और हमसे बहतर श्तिती में पहुंच तरखी नहीं कर पाएगा, जापान का यही हाल है कि जापान के जो राष्क प्रमों कहते हैं, कि वो हमारे याद जाती में नहीं बटा हुआ है, सभी जापानी है, ऐसा नहीं कि वहां कोई particular जाती हो, दोनों जाती है लड़ती रहती हो, ऐसा नहीं है वहा energía, वहाँ एक जाती होंगी तो घर में तो ये उद्धोगा नहीं तो घर में नहीं होगा, तो सभी मिलके काम करेंगी, काम करेंगी तो देश में खुद भी बढ़ेंगे वो देश को भी बढ़ाएंगे लेकर हमारे यहां अधिक तर देखिए एक ही मुद्धे पर लड़ते रहते हैं और मुझे तो कभी कभी लगता है कि एक ही दो मुद्धे पर आपका पूरा चुनाव कतम हो जाता है चलिए जब तक अंदभक्ती रहेगी तब तक देश कभी तरक्की नहीं कर पाएगा आजकल सरक्षण परियुजना जय बेविताओं पर केंदित होती हैं ना कि इसके बेविन घटकों पर सरक्षण के बेविन ने तरीकों की गहनता से पोच की जा रही है सरक्षण नेयोजन में कीटों को भी मात मिल रहा है वरने जीब अधिनियम 1910 और 1986 के सेगणों तितलियां पतंगें पतंगों बहंगों और एक डेगन फिलाई को भी सरक्षिक जातियों में सामिल किया थै उन 1991 में 1 और 1 जीब जीब संसाδetiesों की पिकार और बिद्र है यदि हम 202 संसादों की सरक्ष anche ना चाहे तो उनका प्रिबंदन नियंतर और विनियमन आप एक चा कित कठी ने भारत में अधितर 1 1 जीबम या तो पित्तियक्रूप से सरकार के अधिकार चित में या पिर 1 में प्रबंदन में अभी दूर्टी नहीं पहले मैंने एक वीडियो वायरल हो रहा था आप लोगों ने भी यह जायद देखा होगा कि एक फॉरेश्ट भीसर है फॉरेश्ट गाइड है जंगलों में उसे हटा उसे कहीं पहुंचा दिया जाता है किसी काम से उसके बाद बास की पहांता देखी या पर उसकी जिम्मेदारी अपना देखी कर तब कित्पिती अभी भी लोग सही है इसलिए मुझे लगता है कि देश चल रहा है जिस दिन पूरी तरह से घृष्ट हो जाएंगे उस दिन देश पूरी तरह से बरबाद हो जाएगा तो उस गाड को मैं देख लेकिन उसे दवाने की कौसिक कर रहे थे लेकिन उसे दवा नहीं पा रहे थे हैं समझते हैं जैसे इमांडार बैट्तियों को या तो यह लोग मरवा देते हैं क्योंकि पुलीस के आध में इस तरह का मतलब इनकाउंटर इस तरह के काम सामिल है कि अपना धरम निभाने की बज़े यह अपना कहते हैं ना कि एक मचलिफ पूरे तालाब को गंदा कर देती है और यह जो नकारात्मक छबी आपकी बन जाती है उसे अटाना मुश्किल रहता है एक बार आपके भरोसी को कोई तोड़ दे तो अपनों पर भी से भरोसा आपका उठ जाता है यही हाल इनका कि पुलिस की छबी हमारे दिमाग में इतनी बुरी गड़ चुकी है वैसे भी आप देखते रहते हैं कि काम भी बड़े कर्तब अपना निभाते ही नहीं कई जगे आपने देखा है पुलिस वालों ने अच्छा काम करते रहते हैं लेकिन वो जानदा दिन तर टिकते नहीं है इनके सामने भेष्टाचारी हों के सामने अभी आपने तमिलाडू देखा है या पर कहीं भी देखते हैं आप लोग तो एक बाप बेटी किस तरह से बेहर्मी से पीटा गया है और उन्हें माल दिया गया है मतलब उनकी गल्ती इतनी थी कि लॉकडाउन के दोरान उन्होंने दुकान खोली हुई थी और साम सुबाइस दुकान उन्होंने तो यहीं बताए कि टााइम से दुकान कुली हुई थी, ठीक है, टाइम से दुकान नहीं कुली हुई थी, बेवक्त टाइम, उसने दुकान कोल दी होगी, तो इसका ये नतीजा नहीं होता है, कि अपने, वो किसी को मौत के घाट उता है, यानि कि हम जिसे रखचत थमझ रहे हैं, और आप भी जाते हैं, कि जनता पुलिस वालों के पास जाने से बेतर समझती ही, कि अपने घैर में ही बैठे रहे हो क्योंकि हजार तो वह हजार तरह से बे सब्ध यूज करते हैं, बे मतलब के और एक दिमाग में रहता है कि पुलिस वाले होना जाना मतलब रिस्वत का जंजोल बढ़ना यानि कि पैसे खर्च होना बदलाव पूरी तरह से बहुत बड़ी स्तर पर होना चाहिए लेकिन आपके नेताओं मुझे लगता है कि उस समय बाद हमारे देश में फिर से करांती होगी है आंदुलन होगी बड़े-बड़े क्योंकि देखिए पुलिस वेवस्ता पूरी तरह से भंग हो चुकी है बहुत चाहिए हैं कही बन रक्चक कैसे भी होता हैं बनोंकी रक्चक करने वाले कि वही काटके विखवा देते हैं बनों को रात नों रात तो इन में बहुत सुधार होना चाहिए समझ रही है आप लो मैं मैं इसमें आतैस अधिक बंचित बन झोसित किये गा है जहां तक बनो Во एक घर याल देखते हैं अब आपको देखने को केवल चिडिया घरों में यानी कि इस तरह के जो सरक्षे चेत होते हैं वहीं देखने को मिलेंगे समझ रहे हैं आप लोग एक गीदर देखिए ये भी आपको कहीं कहीं मुस्किल मिल जाएं तो बहुत बड़ी बात है ठराते हैं सरक्षित बन रक्षित बन वन विभाग के अंसाथ देख के कुल मंचित का एक तेहाई हिस्सा रक्षित है इन बनों को और अधिक नष्ट होने से बचाने के लिए इनकी सुरक्षा की जाती है आवरगी के बन अन्ने सभी पकार के बन और वंजर भूमी जो सरकार व मामित में होते हैं वा आव आवरगी के बन कहलाते हैं आरक्षित बन और रक्षित बन ऐसे स्थाईवी बन चित हैं जिनका रक्रकाओ इमालती लखडी अन्व बन पदार्थूं और उनके बचाओ के लिए किया जाता है मद्ध्य पिदेश में स्थाईवनों के अंतर का सरव अरक्षित बनों का है जबकि वेहार हर्याना पंजाब इमाचल पिदी और राजी स्थान में रक्षित बनों का एक बड़ा अनुपात है पूरवत्तर के राज्यों यानि कि आप देखेंगे अरभांचल पिदेश तिपूरा असुम यह सभी आगी पूरवत्तर राज्य के नागे लेंड, मड़ी, मेगा ले, तिप्पुरा इस अभी सी पूर उत्तर भारत की राच्छे और गुजरात में अधिकतर बन्चित आवर्गी कित बनें तथा इस थाई ये समुदाय के प्रवंद्र में रहते हैं समुदाय और वन सरक्षन के अगर बात करें तो वन सरक्षन की नीते हैं हमारे देश में कोई नई बात नहीं है हम आमतोर पर इस बात से अंजान है कि बन हमारे देश में कुछ आवाद, कुछ मानव प्रजातियों के आवास भी हैं भागत की कुछ चित्रों में तो इस्थानी समुधाय सरकारी अधिकारियों के साथ मिलकर अपने आवास स्तरों की सरक्षण में जुटे हैं क्योंकि इसी से ही दिरकाल में उनकी आपसक्ताओं की पूर्टी हो सकती है सरश्का बाग रेजर में राजिस्थान की गाओं की लोग बन जीव रक्षण अधिनियम के तैट वहां से कननकार बंद करवाने के लिए संगर्श लेते हैं कई चेतरों में तो लोग स्वेम बन जीव आवासों की रक्षा कर रहे हैं और सरकार की ओर से 66 भी सुईकार नहीं कर रहे हैं तो राजिस्थान की अलबरजिले में पांच गाओं की लोगों ने 1200 हेक्टर बन भूमी भैरोन देव डाकव संचुरी गोसित कर दी जिसके अपने ही नियम कानून है जो सिकार वरजित है वो बाहरी लोगों की घुस्पेट से यहां के बन जीवन को बचाते हैं आपको एक सोचने लाइट बात है कि आपके यहां जन जातियां जो भी अधिक तर आदिवासी जंगलों में रहा करते थे अंग्रेजों के आने के समय पर आने के पहले आपने देखा है कि सभी का सरक्षन हो रहा था फिर जीव जन्तुओं का ले रिजिए किसी की प्रिजाती पूरी तरह से नश्ट नहीं हो रही थी फिर आपके देश में अंग्रेज आए उन्होंने आदिवासीयों की जीवन चर प्राज की बात करते हैं इन सभी की प्रक्षिति में यानिकि इनके जनसंख्या में बहुत बुरी तरह से प्रभावित हुई कमी आई है प्रक्षिति की पूजा सधियों पुराना जनजाती विश्वास है जिसका आदार प्रक्षिति के हरूम की रख्षा करना है इनी विश्वासों बिवे ने बनों को बोल और कुमार रूब में बचा कर रखा है जिनने फबत पेड़ों के जुर्मुट देवभी देउताओं के बंग कहते हैं बनों के इन बागों में या तो बनों के ऐसे बड़े बागों में इस्थानी लोग ही गुश्ते हैं या ना ही किसी और को छेटशाट करने दीते हैं इसी आपने बरगत देखा हुगा इसकी भी पूजा करते रहते हैं आप लोग तो हम लोग बहुत मतलब प्रक्तिय पूजा बादक थे, मतलब बहुत अच्छे मानते थे नदियों की पूजा, परवतों की पूजा, पठारों की पूजा और आज हमारे देश में देखिए माताव मावाब की पूजा नहीं की जा रही है एक समय में होते थे हम लोग की पत्रों की पूजा किया करते थे परवतों की पूजा किया करते थे नदियों की पूजा किया करते थे तो हमारी संस्किती भी बहुत गुई तरह से प्रभावित हुई हुई है कुछ समाज में विशेज पेड़ों की पूजा करते हैं और आदिकाल से उनका सरक्षन करते आ रहे हैं छोटा नाग पुरचेत में मुंडा और संथा जल जाती हैं महुआ कदम के पेड़ों की पूजा करते हैं उडिशा और विहार की जन्जातियां साधी के दोरान इमली और आम के पेड़ की पूजा करते हैं हम में से बहुत से व्यक्ति पीपल और बटवेक्च को पवित्मान थे भारती समाज में अनेक संस्कितियां हैं उपिद एक संस्किती में प्रकिती और इसकी किर्टियों को सरक्षित करने के अपने पारंपरिक तरीके भी हैं। आम तोर पर जर्णों पहाडी चोटियों और पेड़ों और पसुगों को पवित्मान कर उनका संरक्षन किया जाता है। आप अनेक मंदिरों के आसपास बंदर और लंगूर पाएं। उपासक उन्हें खिलाते पिलाते हैं और मंदिर के भक्तों में गिनते हैं। राजिस्तान में विसनोई गाओं के आसपास आप कालेरन, चिंकारा, नीरगाय, मोरों के जुंड देख सकते हैं। जो हां के समदाय का अभिन हिस्सा है और कोई उनका नुक्सान भी नहीं पहुंचाता है। हिमाले में विसिद्दे चिपको अंदोलन कई चित्रों में वनकटाई को रोखने में भी कायवाब नहीं रहा। अभी तु यह भी दिखाए गया कि स्थानी है पौदों की जातियों को प्रेयोग करके समदाय के वनिकरन अभियान को सफल बनाया जा सकता है। परंपरीक सनक्षन तरीके को पुनर जीवित अथवा पारिस्थित की किरसी के नए तरीकों का विकास अभ्यापक हो गया है। टेहरी में किसानों का बीज बचाओ अंदोलन नवादनाय ने दिखा दिया। कि रसानी कुर्वा के प्रेयोग के बिनाभी विवित असल उत्पादन, द्वारा आर्तिक रूप से विवार्त किरसी उत्पादन संभावन। एक बात आपको समझ में आती होगी कि पहले लोग हुआ करते थे कितने महानमाद कि पेड़ों से चिपक जाया करते थे पेड़ों की कटाई को बचाने के लिए पेड़ों को। आज आप देखिये कि एक समधाय पूरी तरह से सोच चुका है कि अगर किसी गोगा करता था कि अगर किसी के साथ गलत हो रहा है, तो दूसरा समधाय ख़ड़ा होता था लोग सड़कों पर उतर जाते थे। लेकिन अभी आप देखें कि राजनीतियों पार्टियों के ही कारगता आपको रोड पर दिखेंगे, बाकि आप देख रहे हैं कि कोई भी मानव अधिकारम का ओलगन हो रहा हो या पर परियावन को नुकसान पहुंचा जाया रहा हो, इसके लिए आप नहीं देख रहे हैं कि जानदोलन हो रहे हो, धर्ना पे दस्वन किया जा रहे हो, मतलब एक तरह से जन्ता सोच चुकी है, मुर्दा मतलब बन चुकी है, बिनासांसों वाली है, कि मतलब उसे कोई मतलब नहीं है, देश दुनिया में क्या चलना है, किसे मारा जा रहा है, किसे पीटा जा रहा है, कि तो अगर यही हमारे जो सुतंता सेहनानी हुए, अगर वो भी यही सोचते तो आज हम लोग जगड़े होते, वही गुलामी कर रहे होते किसी की. तो मतलब एक सोच बड़ी तगड़ी बन चुकी है हमारे दिमाग में, कि अगर किसी को कोई मारा है तो हम लोग तमासा देखते हैं, वीडियो बनाने लगते हैं, अपने आपको इंसान तो मुझे लगता है कि हम इंसान की केटेगरी में तो नहीं रखना चाहिए, हैवान पात हैं, आप उसे भेकाय भीख नहीं दे सकते हैं, उसे कुछ खाने या नहीं दे सकते हैं, तो उल्टे सीधे सब्धी यूज करने लगते हैं, अरे भाई, मतलब हो सकता है कि आज तुम मतलब उनके माबाप जो हैं, उनकी बच्चों ने निकाल दिया, आपको अपना कि उनसे पुरी होगी आने वाले समय में, आपकी बच्चे हो सकता है कि घर से धकील कर निकाल दें बुरी तरह से, तो आप अपना धरम तो निभाईए, इंसानियत उतना थोड़ा तो रह गया, कि नहीं रह गया, और धरम के नाम पर कह दीजे, तो तुरेंद हिंदु धरम, मुसलिन धरम बचाना है, देश को बचाना है, अरे अपना मतलब परिवार बचाईए, अपनी इंसानियत को बचाईए, अपने कर्टबों को बचाईए, उसके बार देश बचाने में आपका युगदान हो सकता है, सुबह से ताम बहुत सब फेस्बुक पर पोश्ट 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 लगे जा रहे हैं, कितने साल जी जाओगे, अगर हैवान बनकर और इंसानियत को दफन करके, 200 साल भी, 200-500 साल भी जी जाओगे, कोई याद नहीं रहेएगा, तो मैं आज कहता हूँ यह बार, हो सकता ह मैं ठीक है, मैं जैसा भी हूँ, ठीक हूँ, ठीक इस्तिति में हूँ, अगर मेरी इस्तिति दस रोपे कमाने की है, तो पांच रोपे खहिश करने की भी है, उसी मेसरा, मैं अपने आप को इनसान समझना हूँ, बेतर कोई मुझे कितना भी बोलता रहे मेरी इस्तिती मेरी वकात कुछ भी रहे क्योंकि याद रखना एक समय आएगा जैसे तरह से आज आज आप लोग गांधी और नहरू को गाली देते रहते हैं उन्हें तो आपने गाली इसलिए दे रहे हैं क्योंकि आपको उनके बारे में कुछ पता नहीं है बेवकुओं की दुनिया भरी पड़े हुई है आपने उनके बारे में कुछ पढ़ा नहीं है उनकी इस्तिती को आपने जाना नहीं है लेकिन हमारी जो पिड़ी आएगी वो हमारे उपर थूखे भी हमारे नाम पर पता है और इतना बुरा-बुरा कमेंट करेगी कि आपकी आत्मा भगवान भी आपको मात नहीं करेगा ठीक है क्योंकि मर जाना बहतर है अगर आपके पास इंसानियत नहीं है मुझे सबसे बुरा तो उस बत लगा आजकल इस गूमने का चल्म पड़ा हुआ है ना कि लड़की लड़की गलफेंड वाइफेंड तो उन दोनों को मतलब नात बंद कर लिए उसमा की तरफ मतलब इतनी गहना की तरफ से की तरह देखने लगे मतलब बुरी तरह से समझ रहे हैं मतलब इतना बुरा उस लड़की ने भी मतलब नात कर लिए मुझे मतलब बड़ा आश्या हुआ उल्टा सीधा बूर रहे कि देखिये मतलब तुम्हारी जबानी है ठेक है मत बूलिये जबानी है आपकी आप भी जबान है अबी ठेकिन एक समय तो आएगा कि नहीं आएगा ठेकिन मैं उस समय को भूल जाते हैं हम सभी थोड़ा आप लोगों से बस इतना यह कहूंगा कि आप लोग अपने अंदर थोड़ी तो इंसानियत रखें पहाई है अगर इंसानियत दफन कर देंगे और चलिए आप मतलब दूसरे को गाली भी दे देते हैं बक देते हो लटा सिधा क्या आप खड़ लेंगे कुछ नहीं अभी लॉकटाउन की दावरान देखा मैंने कि एक माने रोड पर जनम दिय बच्ची को उसके वारे में भी उल्टा सीधा कमेंट लेख रहे थे सोसल मीडिया अवे तुम हैरान हो और मतलब हैवान हो तुम तो कभी अपने घर परिवार की मेंबर को उस जगह रखकर देखिए क्या किसी की निता की बीबी ने कभी रोड पर जनम दिया है बच्चे को उसके बाद फिर चलने लगती है यह तो मुझे नहीं लगता है कि हमारे देश में क्या विश्व में कहीं भी इस तरह की इस्तिती पैदा नहीं होगी यह हमारे जीवन का सबसे बुरा दिन था जब हम लोगों ने इस्तिती देखी उसकी मदद करने के लिए कोई आंगे नही है कि अब लोग अभी इनसान करते हैं अपने आप उस मा की जगह अपने आप को देखी अपनी माह को रखके अपनी परिबार को रखके देखी तब पता चलेगा कि इस अफर समॉल है कभी तो अपने आप से जरम नहीं दे रहा है अरो पर बच्ची कोई नहीं चाहिएगा कि इस तरह से वो अपनी स्तिती समझे क्या बोलने तुम लोगों के वारे में कुछ मतलब होई है कि कुट्टे की पूंच पुमच्चा में डाली और जब निकली सो वो टेड़े के टेड़े यही हाल है कुछ लोगों का और यह साले पता है आप लोगों यह उल्टा सीधा सब्सक्राइब कर देता हूं वागों आप कि यह उनकी हालत मतलब इतनी बुरी रहने वाली यह कि पता है आपको LCRT सभी जो भी आप एस्परेंट रहते हैं IES आस्परेंट आप लोगों किस लिए कहा जाता है पढ़ने के लिए कि यह आप इंसान बने आपके पेपर फूर देखते हैं आपको किस तरह से आपको पूरा समझाए कि आपको इनसान बनाने की कवायत की गई है सुरू है क्योंकि आपको इन जैसा बेवकूप नहीं बनना है आपको एक अधिकारी बनना है जिसमें इंसानियत हो जिसमें एक अच्छी अधिकार मतलब तर अधिकारी तंत को चलाने की चंता हो कर तब हो आपके अंदर तो आप अपना धरम निभाईए और इस तरह जहां भी देखे तो आप मत दीजिए मैं कहता हूं कि भीक मत दीए लेकिन वो लटा सीधा सब्द आपको यह नहीं करता है कभी अगर आप खाना खिला देतें क्या ओकड़ जाता है या अभी कुछी दिन पहले मैं कहीं खाना ख देते हैं 100-500 दे रहे हैं उस माँ को खाना के लाने के लिए कोई पैसा नहीं दे रहा है और मैंने 40-50 रुपे की एक ठाली बैक करवाई दे दी और मैंने उसे बुला के खाने के लिए बुला नहीं मुले बैक करवादी दी मैंने बैक करवादी ले जाने लगी तो मैंने इसे 40 रुपे की थाली लगवाने में क्या प्रॉब्लम है क्या देशिती मतलब आप सोचिए जो आप अगर कहीं होटल में खा रहे हैं अगर वे खाना खाने के लिए आते हैं अगर आपसे पैसा मांग रहे हैं हो सकता है कि यो पैसा बरबाद करने ले जाकर जुगा खेलें दारुपिया लेकिन खाना कोई मांग रहा है तो पेट के लिए ही मांग रहा होगा खाना तो जैसा है नहीं कि वो परबात कर देगा कहीं या फिर किसी को बेंदतेगा तो इतनी तो निभाईए मैं यह नहीं कहता हम कि अपना घर में अचकर किसी भी बदत कर दीगे लेकिन अगर आप 10 रुपे कमा रहें तो हम देखते हैं कि अपने दीपावली पर अपने बक्चों के लिए 1000 रुपे 500 रुपे का पठा का लगा देते हैं वो 10 रुपे अगर सामने बाले को दे देती हैं क्या फरक पड़ता है चलिए बहुत बात हो गई है और यह बात हैं आपकी की पेपरफूर में आपको बहुत मदद करेंगे ठीज है भारत में सेव्ट वन प्रवंधन कारकरम छरित वनों के प्रवंधन और अपुनन निर्मार में इस्थानी समझायों की भूनिका के महत्त को उज्यागर करते हैं उपचारिक रूप में इन कारकरमों की शुरुवात 1988 म आज में सेव्ट वन प्रवंधन का पहली पहला पिस्थाव पास है किया वन विवाग के अंदर पर सेव्ट वन प्रवंधन चरित वनों की बचाव के लिए कारकरता है और इसमें गाओं की स्तर पर संस्थाय बनाई जाती है जिसमें ग्रामीड और वन विवाग के अधिकार सेविक दूर्प से कार भी करते हैं इसके बदले में समदाय मत्यस्तरी ये लाब जैसे गेर इमारती बन उत्वादों के यकदारी होती है उस्तपल सनक्षन से प्राप्त इमारती लगडी लाब में भी वागेदार होते हैं मारत में प्रयावबर्ण की बिनात और पुनत निर्माट की क्रिया सिलता सिस्थीख मिलती है इस्थानिय समदायों को हल जगह प्राक्तित संसाधन प्रवंदन में सामिल करना चाहिए परन्तु इस्थानिय समदायों को फैसले लेने की पिक्रिया में मोकिब हो मिक्या में आने पेड़ एक विसिस आसीमित दायालू और कुदारीपूर जीवधारी है जो अपने सतत पुर्णिये के लिए कोई माग नहीं करता है दान फिलता पुर्वग अपने जीवन की किरियाओं को भैट करता है यह सभी की रक्षा करता हो स्वेम पर कुलाड़ी चलाने वाली विनासक को भी छाया पिदान करता है गौतम बुद्ध 487 इसे आप पुर्व में एसब्द के बाद के कहता है इसी अध्याय से संबंदित आपके कुश्चन्स दिये रहें इन्हें भी आप लगाती रहना और पीडियेप आपकी टेलिग्राम पर डली हुई है वहां से डाउनलूड करके अपने पास ब्रत के लिजी ठीक है एक बार उससे भी पढ़ सकते हैं आपके पास अगर टाइम है तो उससे भी पढ़ ले चलिए तो मिलती हम लोग तीसरे चप्टर में जल्द संसाधन के बारे में जानेगे चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे NPERT कप्चा दस्भी की समकालीन भारस सेकेंड की नाम से जबाकी गुफ से उसी के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे तो इसमें आपके दो चेप्टर खदम कर चुगा था तीसरा चेप्टर देखना था जल्द संसाधन देखना था मैं इससे पहले याद रखिए आपकी जो भी सिविल सर्वेस याप रेश्टेट PCS के लिए जरूरी NCRT वो सभी हम प्प्ख चटवी से नौ तक की सभी बुक्स कम्प्लीट कर चुके हैं और कठथ्षा दसभी की एक बुक्स लोगता ड्रीक री दी जरूरी pressing कंदे के नाम से आपकी आपकी चंक Progress के नाम से जो पिले लेले er स्विय है उसंी में डलीवी है तो याद रखिए समय रहती हुए NCEIT को पढ़ ले क्योंकि NCEIT के विना पड़े कुछ नहीं उकड़ने वाला है इसका कोई दूसरा विकल्ब भी नहीं है आपके पास तो पढ़ना तो है ही आपको तो समय रहती हुए पढ़ ले जल संसाधन इसे देखिए पहले पिठकी क्या तुमने टीवी पर असम में आई बाड़ पर दिल दहल आने वाली रिपोर्ट दीखी है हे भगवान उसे क्या पिलाय मचाई रास्ते में जो भी आये वरवात कर दिया और भाह ले गई पिंगी हां चिंटू मैंने देखा है क्या आच्चे जनक नहीं लग है कि जल जीवन दे भी सकता है और ले भी सकता है अंपानी के विना क्या करेंगी मेरे पिता जी मुझे बता रहे थी कि उनके कार खाने में बहुत सारी चीज़ों के लिए काफी जलका की आवसकता होती है क्या तुम जानते हो कि मसीनों को ठंडा करने के लिए जलका की आवसकता होती है कारखाने भी जल बिद्धो सयंत दुवारा पैदा हुई बिजली से चलता है अब मैं समझ सकती हूँ कि विविन योगों में मानो नदियों और अन जल सरूतों जैसे जर्णों जीलों पोखरोनों और मरुधानों के आसपास के मुपस्ता था अभी भी आपने देखा है कि बैक अभी विवस्ता है जाँ उसी छेत में लगाया जाते हैं जैसा कि हम जानते हैं कि एक चौथा यानि कि एकत्र पितीसत धरातल जल से धका हुआ है परन्तु इसमें प्रयोग में लाने योग लबडी है जल का अनबाद बहुत कम है यानि कि कहने का मतलब है कि सिधा सा कि जो आप समद्रों में देखते हैं यह लबड योग तो जल है नमक योग जल है आपका तो इसका उपयोग आप लोग नहीं कर सकते हैं तो एक बहुत छोटा सा इसा हमारे आलबड की रूम में है और हम उसी का प्रयोग करते हैं यह आलबड यह जल हमें सतेही अभवा और भौम जल सिरोतों से प्राप्त होता है जिनका लगाता नवीकरण और पुनरवर्ण जलिये चक द्वाना होता रहता है सारा जल जल जलिये चक में गती सील रहता है जिससे जल नवीकरण सुनिशित होता है आपको आश्य हो रहा होगा कि जब इतवी का तीन चोथाई भाग जल से रहा है और जल एक नभी करने यह उगुस अंसाधन है तब भी अपने तरफ देखिए एक बुंदेल खंड एक बगेल खंड यहां भी आपको पानी की बहुत कई चेत्रों में पानी की इतनी बुरी हालत मिलेगी देखने को आपको भी पीने की भी पानी के लिए तरसना पड़ रहे हैं समझ रहे हैं तो पानी की स्थिती अपने देश में भी भाया बहुत खतरनाक है तरह के पिरवावित हैं जल दुरवलता और दुरलपता और जल सरक्षण एवं प्रबंदन की आवसित्त हैं जल के विसाल बंदार और उसके नभीकर्ण यह कोड़ों के होते हुए भ पर दियान आता है हमारे मानस पटल पर तुरंत राजिस्तान की मरूस्तल जल से भरे मटके संतुलित करते हुए और जल भरने के लिए लंबा राफ्ता तैक करते हुए फनिहारियों की चित्रित हो जाते हैं यह सच है कि वरसा में बार्सिक और मौसमी परीवकन के कारण जल स अनसा दों की उपल दता हमें समय ऊसस्थान की अनसार विबिन गर्टए ता परतु अधिक्ता जल की कमीज के अथिसोषण और अध्यदीक पर्योग उस समाच की विभैधरो में जल कि आसमाल वितरण की कारण होता है अभी में मैंने कई चित्रों में देखा है आपके ही अम परीव है उनकी क्या इस्तिती होती है क्या या संभाव है कि किसी छेत में पिछोर मात्रा में जल संसाधन होने के बाप चूपी वहाँ जल की दोल लगता हो हमारे कई सहरों इसके उधारने अता जल दोल लगता अत्यदेक और बढ़ती जनसंख्या हो और उसके पाईडाम सरू अता हनाच का उत्पादन बढ़ाने के लिए जल संसाधनों का अती सोचन करके ही सिंचित छेत बढ़ायार जा सकता है उसस्ति के रितु में भी खेती की जा सकती है सिंचित किरसी में जलका सबसे जहना उपयोग होता है सोक्स किरसी तक्नीकों तथा सूखा, फिती रूधी फ़सलों के विकास के दवारा अपकिरसी छेत्ड में किरांथी लाने की आव सकता है एक बात आप लोगों को बताता हम कि आपको लगता है कि पानी का क्या मात है तो आप सोचिए एक बार फसल की बारे में कि जब बरसा नहीं होती कई सालों तक तो हमारी इस्तिती जमीन की इस्तिती क्या हो जाती है फसलों की इस्तिती क्या हो जाती है याद रखी हमारे यहां जो फसल है से मांसून का जुगा कहा जाता है अगर आप सुचिए कि मांसून अच्छा रहा तो हमारे यहां फसल हो जाएगी अगर मांसून अच्छा ना रहा तो फसल बोई भी नहीं जाती है समझें आप लोग और आपके मन में आगे राता है कि 71% जल है धर्थी बर उसे उपयुक क्यों नहीं किया जा सकता है तो आप एक दिन क्या करिए कि एक नमक डाल का पानी पीजे उसे प्यास नहीं बुझेगी आपके और उपयुक करने लायक नहीं रहेगा हो तो समझ सकते हैं कि पानी के हालत में है एक और इजरायल जैसे 25 cm औसद वारसिक बरसा वाले देश में जल का कोई आभाव नहीं है तो दूसरी और 114 cm औसद वारसिक बरसा वाले हमारे देश में पिती बरस किसी भी बाग में सूखा अवस पढ़ता है देश में जल की उपलगता हो उसके सवरूप के अमसाद समचित जल प्रबंदन ना होने की कारण ही बरसा का जल नदी नालों में तेजी में समुद्ध में बहेंकर चला जाता है जिससे बरसा के बाद लगवग 9 महीने देश के लिए पानी की कमी के होते है यही मूल कारण है कि देश में जली अबाव है और जिसे हम उचित प्रबंदन के द्वारा नियन्तित भी कर सकती है एक बात आप लोग सामान में सोचिए कि एक समाई भुगा करता था आप से 7-8 साल पहली ही आप लोग लेंजे 8-10 साल पहली कि कुगों में इतना पानी रहता था कि आप हाँ से निकाल सकते थे समझ रहें बोरिंग में मतलब आपको थोड़ा ही अगर बोरिंग करवा ली आपने तो आपका काम चलता रहता था लेकिन आप सोचिए कि पकी सड़के बन चुकी है तो इसलिए भी झाल ही पानी नहीं जाएगा वह द धक बन हे जब तो दरती का पानी कहा से आएगा दरती में और उसके पानी नहीं आएगा आप कितना भी गय तो कहा बन करते जाएगे तालाब टाइप की, वहां देखिए, वहां पानी की विवस्ता ठीक रहती है, कुवा भरे रहती है हमेसा, क्योंकि जो पानी तालाब में भरा रहता है, उससे क्या होती है, कि धर्दी में रिसकर पहुंच जाता है, और वहां की जो बूमी की जो चल दारन सकती है, वो बढ़ जाती है कमा रहे आप लोग इसलिए आपको सलाय दी जाती है कि जब भी बरसाद हो तो यह पानी हो उसे श्टोर करने की कौसिस किया करना चाहिए फिर चाहे कुगां में हो गई या फिर गड़े कोद करकी जाना चाहिए इससे हमारे धर्दी में जली चमता भी बढ़ेगी और क्या होगा कि बरना बहें कि इसीदा नली नालों के द्वारा समुद्ध में चला जाएगा समझें इस तरह से इन तस्वीरों को भी देख सकते हैं आप लोग ए भाया पर इस्तिति कई जगे आप लोगोंने अभी वी इस तरह की इस्तितिति देखने को मिलेगी आपको विरा पादन बढ़ा रहे हैं परन्तु आपने कभी सोचा है कि इसका पईडाम क्या हो सकता है इसके कारण बहुंब जल इसतर नीचे गर सकता है और लोगों के लिए जल की उपलुपता में कमी हो सकती है और भोजन सुरक्षा खत्रे में बढ़ सकती है सुतंदा के बाद भारत मे तेजी से उद्धोवी करण और सहील करण हुआ और विकास के अउसर परात हुई आजकल हर जगे बहुराष्टिय कम्पनियां बड़े उद्धोवी गहरानों की रूम में फैली हुई है उद्धोगों वीबढ़ती हुई जनसंक्या के कारण आलवडी है जल संसादनों पर दबाव बढ़ रहा है यानि की जो आपका उपयोग करने बाला जल है उस पर प्रभाव यानि की दबाव पढ़ रहा है उद्धोगों को अत्यदिक जल के अलावा उनको चलाने के लिए उद्धोवी आवज सकता होती है और इसकी काफी हद तक पूर्ती जल बिद्धूत से होती है वो अटमान समय में भारत में कुल बिद्धूत का लगवग 22 पितिसत यानि की 22% भाग जल से बिद्धूत प्राप्त होती है जल से बनती है इसके अलावा सहरों की बढ़ती जनसंख्या और जनसंख्या तता सहरी जेवन सहली के कारण ना केवल जल और उज्जा की आ समस्या और भी गहरी हुई है यदि आप सहरी आवास समतियों और या पिर काला कालोनियों पर नजर डालें तो आप पाएंगे कि उनके घर अंदर जल पूर्ती के लिए नलकूप इस नलकूप इस्थाफित किये गए इसमें कोई आश्य नहीं है कि सहरों में जल सालसादनों का अतिसोषण हो रहा है इनकी कमी होती जा रही है अब हमने जल दोल लफ्ता के बात किये आओ हम एसी इस्थिति के बारे में विचार करें जहां लोगों की यावसक्ताओं के लिए काफी जल संसादन है परन्तु फिर भी इस चेत्रों में जल की दोल लफ्ता है या दोल परसों में अचिंता का विचावी बनता रहा है जा रहा है कि लोगों की यावसक्ताओं के लिए पिच्छुर मात्रा में जल उपलफ्त होने के बाब जूद भी हुआ घरेलू और उद्दोगिक अपसिष्टों रसाइनों कीट नास्कों उपकिस्थी में प्रियोग तो और आपके लिए प्रियोग कीट नास्क प्रियोग किया अगर आपकी फुगा है एपर कोई नदी तो आपके लिए वो पानी है जो खतर्नाप होगा अगर उपसो पीएंगे अगर उसे पानी को तो उनके लिए बिक खतर्ना कोगा दूसरी तरह आप ले सकते हैं कि जो जल उसका प्वी पिरियों हम लोगों नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो जल भी खतरनात होता है भारत की नदियां विसेश का छोटी सरिता हैं जहरीली धाराओं में परिवर्तित हो रहे गई हैं और बड़ी नदियां जैसे गंगा और यमना कोई भी सुद्ध नहीं है बड़ती ज हो जी आप लोग कि आज भी आप लोग गंगा हुँ अपना जीवन उद्धार मानते हैं कि गंगा में नहा लिया पाप दुगए आज वो गंगा चिल्ला चिल्ला के कह रही है कि हमें बताईए इतना भी पिदूसन फैल चुका है आप लोग अगर इस्तिती उसकी हकीकत आप उसके पाने के बारे में आप जान सकते हैं कि किस तरह से उसमें नालिया बढ़की जा रही है किस तरह से जो कानपूर का जो चमड़ा उद्धिव था पूरा जलूसी में जाता था दोजा चौदे के बास से इस्तिती बदली है क्योंकि आपने देखा है किस तरह से स्वाप करने के लिए एक आंदोलन टाइप का किया गया है उसमें आपने अनुवाव कर लिया होगा कि समय की मान है कि हम अपने जल संसाधनों का सारक्षण और प्रवंधन करें स्वायन को स्वास्त संबंदी खत्रों से बचाएं और खात्यान सुरक्षा अपनी अजेग का उत्पाद विए उसके बाद एक चोटा बच्चा बिलकुल छोटी उसके बाद बिलकुल छोटी ऊसके बाद बिलकुल बिलकुल एक बूंद आ जाता है, यानि कि बताया जाजा है कि आज हम लोग पानी देख रहे हैं कि बूतल में विकराएं, एक समय के बाद छोटी बूतल होती जाएगी, हमारी पीडी आएगी उससे बाद वाली तो उसके पास एक बूत जल्बी के लिए वो तरसेगा, तो यह मतलब हमे अपनी इस्तिती से मतलब इस तरह से हम बेवकूकों जैसे काम कर रहे हैं, पड़े लेके होने के बाद जूद भी, हमारी इस्तिती भयानक होती जारी है, हमसे इस्तिती तो बेस्तर उन पड़े बिना पड़े लेकों लोगों की थी, कि वो कम से कम पेड़ों की रक्षा करते रहते थे और वो आपकी देखा होगा आप पहले सुखा नहीं पड़ती थी क्योंकि लोगों में जाग रूपता थी और पानी की पिती और पेड़ों की पिती लगन भी थी बहुत देशी है नदी परियोग जनाये और समन्वित जल संसाधन प्रवंदन हम जल का सरक्षन और पिवंदन कैसे करें फुरात तत्य विज्ञानिक और रितिहासिक अवलेग दस्ताविज बताते हैं कि हमने प्राचिन काल से सचाई के लिए वक्त्रों और मलवे से बान जला से अत्वाज छीलों के तटवन और नहरो जैसी उत्क्रिष्ट जलिय कृतियां बनाई इसमें कोई आश्या नहीं है कि हमने यह प्रिपार्टी आदुनीक भारत में भी जाली रखिये अधिकत नदियों के वेसिनों में बात बनाए गया है प्राचिन बारत में जलिय कितियां इसाव से एक सताब्दी पहले किलावाद के नति से गंबेरा में गंगा नदी की बाढ़ के जल कुछ संचित सरक्चित करने के लिए एक उत्केट जल संगहन बनाए गया था याद रखे आप सोचिए कि हरपा सब्विता में भी इस तरह क कई साथ मिले हुए है आप सोचिए नालियों के बानों के ठीक है चंदगुप्त मौर के समय बेहद इस्तरफ और बांध जील और सिचाई तन्तों का निर्माड करवाए गया कलिंग उडिशा नागारजुन कॉंडा अंधक्रिस बेन्डोर करनाटक कोलाप और महराष्ट में उतकिष्ट से चाई तन्तोंने की सबूत भी मिले है अपने समय की सबसे बड़ी किंतिम जीलों में से एक है भुपाल जील जो ग्यारएदी सितापदी में बनाएगे चौदेवी सितापदी में इलतुत मिसने दिल्ली में सिरी फोट छित में जल की सपलाई के लिए होच खास एक विशिष्ट तलाभी बनवाय था यह आप देख रहे हैं यह हीरा कुंड है क्या है हीरा कुंड बांग बांग आकिर होता क्या है बांग क्या है भी हमें जल सरक्षण और बंदन में कैसे सायक होती है परंपराणग बांग नदियों और बरसा जल को इठकटा करने के बाद उसे खेतों की सचाई के लिए उपलग्द करवाते थे आजकल बांग सिर्फ सचाई के लिए नहीं बनाए जाते हैं अफितु उनका उद्दिष बिद्धूद उत्पादन कहरेलो और उद्दोगिक उप्योग जल आपूर्टी बार्ण नियंतन मनोरंजन आंत्रिक नौच्चालन मचली पालन भी है इसलिए बांगों को बहुत द बांगड़ा भाखड़ा नांगल परियोजना जलविद्धू दूत पादन और सिचाई दोनों के काम आती है इसलिए पेकार महानदी बेशन में हीराकुंद परियोजना जल सारक्षन और बार्ण नियंतन का समनवय करती है यानि कि एक से जानदा उद्दे सिनके है आप आप लोग उसमें हमेशा देखते हैं आप लोग की क्या देखेंगी आप लोग वहां देखेंगी कि कभी बिद्धो तुद्पन भी होने लगती है वहां से कभी सोलर प्राइंट सोलर यूपलेटन होती है उस पर लगा दी जाती है कभी आपने देखा है कि मचली पारनल हमे बान का अर्थ जलासे से लिया जाता है नाकीस के ढाचे से अधिक तर बानों में एक डलवा इस्सा होता है जिसके उपर से या फिर अंदर सिजल रुख रुख कर यह लगातार बहता है बानों का बरीग है और इनकी सरचना उद्देश या फिर उचाई के अंसार किया जाता है सरचना उन में प्रेयोक्त पदार्थों के आदार पर बानों को लकडी के बान, तरबंद बान और पक का बान के अलावा कई उप वर्गों में भी बाटा जा सकता है उचाई के अंसार बानों को बड़े बड़े बान, और मुक्ख बान या पर नीचे बान, मद्यां बानों में बरीगी किया जा सकता है आनके म्emary कई तरह से बान सकते हैं इस तरह से आप देखते हैं आगे एक दीवा रहती है और इस तरह पानी भर हए रहता है यहां से कई नहरें भी निकाल दी जाती है तो सुतंता के बाद सुरू की गई समनभी जल्व संसाधन प्रवंधन वो पागम पराधारी बहुत देशिय परियुद्ना को उपने वेशन काल में बनी बाधाओं को पार करती हुए देश को विकास व संपरिदी के राष्टेपल से ले जाने भाले बहन की रूम में देखा गय हुए जवाडुाल नहरू गिरभ से बाधों को आधवनियक भारत के मंदि ले जelsू है इन्हो ने जो बांत इन्हें आध़निक भारत की मंदिर की संग्या दिया थी तो यह भी आपकी कई बार कूछ लेता है इंटर्व्यों भी प्यूच लेता है और कई बार प्रिलिम्स में भी पूच लेता है कि आपका आदुनी भारत की मंदिर बानों को किस ने कहा था तो याद रखिए पंडित जवालाल नहरूट राव ने उनका मानना था कि इन परियोजनाओं के चलते किर्सी और गिरामीड अर्थव्योस्ता उद्दोगी करन नगरिय अर्थव्योस्ता और समन्वत रूप से विकास करेगी पिछले कुछ बरसों में वहुत देशिये परियोजनाओं और बड़े बाद कई कारणों से परी नेरिक और बिरोद के बिसेफ बन गए हैं और नदियों पर बात बनाने उनका वहाव नियंतित करने से उनका प्राक्टिक वहाव अवरुद होता है जिसके कारण तल चट बहाव कम हो जाता है और अत्यदिक तल चट जलासे की तली पर जमा होती जाता है जिससे नदी का तल अधिक चटानी हो जाता है और नदी जली जीव आवासों में बोजन की कमी हो जाती है बांध नदियों को टुकड़ों में बांध देते हैं जिससे विशेश कर अंडे देने की रिधूं में जली जीवों का नदियों में इस्ताहनांतन अवरुद हो जात आपने देखा होगा कि जब आपका नर्वदा पर बान बनाय जा रहा था तो उसी के चक्कर में यह आपका नर्वदा बचाव अंदूलन चला तेहरी बान अंदूलन के कारण भी बन गए इन पर इस परियोजनाओं का बिरूद मुक्रूप से इस्थानी संधा है कि विधिस्त होते हैं उन्हें हटाने का कि बात की जारे होती है तो इसी से संबंदित आंदूलन चलाए गए थी आमतोर पर इस्थानी लोगों को उनकी जमीन अजीब काव संसादनों से लगाओ नेंतन देश की बहतर रही के लिए कुर्बान करना पड़ता है इसलिए अगर इस्थानी लोगों को इन परियोजनाओं का लाव नहीं मिला हो तो किस को मिला है साइध जमीदारों वो बड़े किसानों को या अगर वो दोगपतियों और कुछ नगरिये केंद्रों को गाओं के भूमी हों हीनों को लीजिए क्या बेबास्पाव यासी परियोजनाओं से लाव उठा परिडाम हो सकते हैं इसी दोरान इसने अमीर भूमी मालिकों और गरीब भूमी इनों में सामाजिक दूरी बढ़ा कर सामाजिक परिदेश से बदल दिया जैसा कि हम देख करते हैं कि बांध उसी जल के अलग-अलग उपयो और लाप चाहने वालों बाली लोगों के भी संगर् करते हैं गुजरात में सावर्मती वेशन में सूखे के दौरान नगरी चित्रों में अधिक जलापूर्ती देने पर परिशान किसान और दिरब्ब पर यानि कि आंदोलन करने पर उतारू हो जिते हैं बहुत देशी परिवजनाओं के लागत और लाप के वटवारे को लेकर अंतराजी ये जगड़े आम हो गए हैं कई राजरों में आप देखते रहते हैं कि उनमें आपका विवाद चलाय रहता है क्या आप जानते हैं कि इसना गोदाबरी विवाद की सुरुवात महाराज सरकार द्वारा कोईना पर जल्वित्वत परियुजनाओं के लिए बांध बनाकर जल्वी तेसा परिवर्टन कर करनाठा को रांद पिदी सरकारों द्वारा आपत्ती जताय जाने से हुई थी इससे इन राज्यों में पढ़ने वाली नदी के निचले हिस्सों में जल्वाद कम हो जाएगा और किर्सी उद्वों पर विप्रीत असर पड़ेगा समझ रहे हैं आप लोग कि आप सूचिए कि यहाँ आपका राज्च यहाँ दूसरा राज्च यहाँसे कोई नदी आ रही है उसे यहाँ रोपकर बांध बना लिया जाए तो आपके आँ जयो परभावित हो नहीं पानी का पूरा हिस्साप की ट्रफ नहीं आ पाएगा और आप इससे प्रभावित होंगे, तो आप इसका विरोध करेंगे, इसी कारण से आपके अंदोलन होते रहते हैं, नरवदा बचाओ अंदोलन एक गयर सरकारी संगठन यानि की NGO जो जन जाती है लोगों किसानों परयावर्ण विदों और माना उलिकार कारकरताओं को गुजरात में नरवदा नदीपत सरदार सरोबर बांद की विरोध में लामबंद क्याता है, मुदूप से शुरू में याए अंदोलन जंगलों के बांद के पानी में डूबने जैसे परयावर्ण ये मुद्दों पर केंदेता है, हाली में इस अंदोलन का लक्ष बांद से पापन का सोक सुईकार किया, या विस्वास कर की सिचाय की परसार से भी मालावाल हो जाएंगी, फुरार रिहंद, रिहंद उत्तर जीवियों में हमें बताया कि उन्होंने अपने कष्टों को देश के लिए कुर्बानी की रूम में सुईकार किया, परन्तु अब तीस साल क कड़े अनवाव की बात, जब उनकी अजीबका और अधिक जोकिमपूर हो गई है, तो पूछते जा रहे हैं, हमें यी देश के लिए कुर्बानी देने के लिए क्यों चुना गए, यानि कि गरीब लोगों के लिए इस देश की कुर्बानी के लिए क्यों चुना गए है, औ और जो कुर्बानी देता है वो बहुत बुरी तरह से इस्तिति उनकी रहती ही। एक तरह से आप देख सकते हैं कि देश में हमारे में कोई भी आपता है लेकिन कुर्बानी किसकी लगती है। गरीब जन्ता की आसा हाय जो एक तब का बहुत गरीब है उनकी का आप कभी भी देख लिए कोई महामारी आ रही तब ही वही पर भावित होंगे। कई परियोजना बन रही तो तब भी वही लोग पर भावित होंगे। समय रहे हैं आप लोग मतलब बहुत बुरिष्टी रहती हैं कि सर्दार सरोबर बात गुजरात में नर्वधा नदी पर बनाए गया। यह भारत की एक बड़ी जल्ब संसाधन परियोजना है। जिसमें चार राज महराष्ट, मद्वधिष्ट, गुजरात, राजिस्तान संब्ले थे। सर्दार सरोबर परियोजना गुजरात 9,490 गाओं तथा 173 गसम हो राजिस्तान में 124 गाओं की सूखा ग्रस तथा मरूश थली भागों को जल्की आवस्त्ता को फूरा करे या राज्जरों को लापते थी है। महराष्ट, मद्वधिष्ट, गुजरात, राजिस्तान याद रिखना इनको। यहां उपर आपके फॉइंट है, ऐसे भी पढ़ दीना। हमने असाड में फसल बोई है, हम भाद्रा में भादू लाएंगे, बाड से दामुदर फैल गई है, नाओ इसमें नहीं चलेगी, ओए दामुदर हम आपके पैर पढ़ते हैं, बाड का कहरे कुछ कम करो, भादो एक साल बाद आएगा, अपनी सतर पर ना चलने दो, यह सोग की नदी कही जाने वाली दामुदर नदी में बाड के दोरान आने वाली समस्याओं का बाडन करता है, बिहार में आपने देखा एक उसी नदी को भी सोग की नदी कहा जाता है, यानि कि यह भी तबाही बहुत मचाती है बाड की कारा, बिहार का सोग, यहाँ आप लोग चैनाब, रावी, सतलुज, यह आपका यहां भांगडा, भांखडा, नांगलबान, टहरी, यहां आपका गंगा, यह आपका देख रहा है आप लोग, गांधी सागर हो गया है, यही राणा पिताब सागर होगा है, कोटाब वेराज, यहां आपका चंबल नदीप, सर्दात र देखे, यह आपकी सांगपु नदी कहा जाता है चीन वैसे और यहां की ब्रह्मपुत नदी है, यहां आपकी बंगलादिस में दोनों मिल जाती है, यहां आपना डेल्टा बनाती है, गंगा नदी भी इसी तरब, और जो तापती है और आपकी नर्वदा नदी है, यह चंबल नदी, यमना नदी, सादा नदी, गागर नदी, गंदक नदी, इनके बादे में एक सामान जानकारी याद रखिए, पीछे भी हम लोग कई बार बात कर चुके है, इनके बारे में, यह आपकी बंगल की खाड़ी होगी है, यह अरब साबर होगी, अन्नमान निको बा पर उठी अधिकतर आपतियां, उनके उद्देशों में विफल हो जाने पर है, यह एक बिडमना ही है कि जो बांग बार नेंतन के लिए बनाये जाते हैं, उनके जलासेम में तल्चड जमा होने से बिबार आने का कारण बन जाते हैं, अत्यदिक बरसा होनी की दसा में तो ब बिगट हो गई है, इन बारों से नकेबल जानमाल का नुकसान हुआ है, अब भी तो बेहद इस्तर पर मेदा अपरधन भी हुआ है, बान के जलासेम पर तल्चड जमा होने कारण यह भी है, कि तल्चड को तल्चड जो की एक प्राक्तिक और वर्वरक है, और बार की मेंदा जल जनित बीमारियां फसलों में, इडाडू जनित बीमारियां और पिदूसन फ्यलते हैं, एक तो याद रखिए कि हमारे यह जो बिष्टाचारी बहुत पूरी तरह से देश को खोकला कर देता है, आप सोचिए कि नदियों को साफ करने के लिए फिर चाहे सागरों के साफ करने के लिए या पिर आपके हां तालावें, बाने, उन्हें साफ करने के लिए अलग से संतिया बनी होती है, अलग से मतलब काम होता है कि इनका साफ करना चाहिए, देखवाल करना चाहिए लिए, लेकिन आप देखते हैं कि देखवाल किस तरह से की जाती है, वो आप ही जा यही हो जाए, लेकिन अक्सर मैंने देखा है कि जिसके पास पैसा आता है, गो रख के दावा देता है और अगर नहर हो basil है, उसकी अगर साप भी करवाना पड़ता है, तो वहाँ के जो गृर्ण किसान है, यानि कि जो किसान है, वही पैसा जोड़कर उससे साप करवाते हैं, समझें, लेकिन आप सोचिए कि उससे साप कोई भी करवाता हो, लेकिन जो पैसा उसके लिए आता है पर्टीकुलर, उससे उपयोग में नहीं लाये जाता है, कोई जो अध्यक छोता है, वही खा जाता है वहां का, तो ये भी हमारे उसकी गंगा निकालते तो वह निकल जाती, लेकिन इतना पैसा समाहित होने के बाद भी हमारी गंगा साप नहीं हुए, यही यमना का आप आल ले सकते हैं, तो कही न कहीं हमारे सरकारी तन्त हैं, जो हमारे देश का भेटा चार तन्त हैं, बहुत मजबूत हैं, मैंने अभी कल ही परसों आपका अन्ना साफ की वाईगराफी कबर की हुई है उनकी बारे में पढ़िये मैं तो बोला हूँ कि उनकी कदमों पर अगर अपने बच्चों को चलने के लिए कह सकते हो चलिए देखी अगर हम लोग सोचेंगे कि हमारे बच्ची क्या मुसीबत में भी दे तो आ मांगे तो किसी ना किसी को आना होगा समझ रहे हैं अब आपको लोगपाल दिला दिया है अन्ना साब ने सूचना का लिकार दिलाया हुआ है अब आपको प्रयोग करना चाहिए उसका मैं तो कहता हूँ सूचना का अगर प्रयोग आप करते हैं तो आप इंट से हींट कह लि क्या हुआ है कहां से आया है पैसा कितना खरच कर रहे हैं पसी न आ जाएगा काम करवाने बाले को लेकिन हम लोग चुपचा पैठे रहते हैं कौन पूचे हमें कोई माल देगा तो बैसे भी तो मरे हुए हैं कितने साल 200 साल की लोग बिना आबार उठाए क्या फरेट बड़त है संतर साल हो गए हैं देश को आजाती हुए है वहाँ चाइना को देखिए कि आप महासक्ती वनने की कतार में उकड़ा हुए है अमेरिका को भी बुरी तरह से प्रभावित की हुए है और आज हमारी देखिए और तो उस तक क्या हालत हो चुकी है हम लोग बराबरी करने च चैना से लेके नाम लोग वहाँ की बराबरी जश तरह से हो सकती है दर बराबरी नहीं हो सकती है मैं बार-बार बोलता आयाहूं कि धरम के नाम पर वोट देने वाले फिर चाहें, जाती कभी हमारे देश को आगे नहीं बढ़ा सकती हिए आप सोचे कि हिंदू, मुसलिम, मं देशों में वहां के जो नागरेत होते हैं वो परतवेवस्था को देखकर होड़ देते हैं कि किसरत के हाथों में सुरक्षित है और हमारे यहां के देखते हैं कि कौन खड़ा हुआ है हमारी जाती का खड़ा हुआ है या नहीं मुझे अन्ना का एक फैक्ट बड़ा इंटरेस बोले कि यहां के जिसे 500 रुपे मिलते हैं, 1000 रुपे मिलते हैं, जैसे ही नोट देखता है, उसी की तरह भाग देता है, बोले यहां का जो बोटर है वो जागरू है ही नहीं, उसे किवल अपना मतलब देखता है, और पैसा देखता है, उसी का फाइदा वो निदा उठाते हैं आप सोचिए आप ही सोचिए कि एक सरपंच अगर 25 लाग रुपे खर्च करता है तो वो काम क्या करेगा आपको लगता है काम करेगा पहले तो वो 50 लाग उसमें से निकालेगा उसके बाद कुछ अगर मिलता है तो देगा अभी कुछी दिन पहले चुनाव हुए गई मैंने उस गाओं को मैंने सुना भी है और मैंने देखा भी है उस गाओं को तुहां के सरपंच साहब ने 25 से 30 लाग रुपे खर्च की बाद में कोई जंता गई उसके पास काम करवाने के लिए कि सरपंच साहब आप जीत गए हैं कुछ काम करवा दीगे तो उसने भैंकर तरीके से गाली का सब्द का यूज करते हुगे उसने कहा कि हमने तुम्हारे टमाटर के भाव और बैगन के भाव आपके बोट करी देते आपके काम के लिए नहीं आपका उद्धार करने के लिए नहीं करी देती तो मौस होका के चली आए बापसी बोटर अगर आप सूचिए कि आप पैसा ना देते हैं और फिर भी बोट देते हैं किसी को तो आपका हाक रहता है कि उससे पूंचे हिसाथ लेकिन अगर आप अपना जमीर मेंद देते हैं तो आप कहां से सोचिए आपकी सोचिए कि 1000 रुपे में आप अपना जमीर बेंद देते हैं तो कैसे आपकी योखाद है कि इससा पूंची किसी से चलिए छोड़िए इन बातों को आते रहेंगे मरते रहेंगे कोई फरक नहीं है कि जी किस लिए रहें मर किस लिए है बरसा जल संगरहन जानी कि बरसा जो होती है उसके जल की संगरहन की बात कि रहेंगे बहुत सो लोगों का मानना है कि बहुत दिसी है परियोजना है परियोजनाओं के आलाप रद असर और उन्हों पर उठे बिवादों के चलते वर्षा जल संग्रहन तत इसके सामाजी कार्थिक और पारिष्टिक तौर पर विवहारत विकल्प हो सकते हैं प्राचिन भारत में उत्कृष्ट जलिये निर्माणों के साथ साथ जल संग्रहन धाचे में भी पाए जाती है लोगों को वर्षा पर्दिती और मिर्दा के कुड़ों के बारे में गहरा ग्यान था उन्होंने स्थानिये परिष्टिति की और परिष्टितियों और उनकी जल अवसकता है वर्षा जल भूम जल नदी जल और बाढ़ जल संग्रण अनिक तरीक की विक्सित कर लिये थे पहाड़ी और परिष्टिय चित्रों में लोगों ने गुल अत्वा पश्टिमी हिमाले हिमाले जैसी वाहिकायन नदी की धारा आएं धारा का रास्ता बदल खेतों में सिचाई के लिए बनाए थे पश्चिमी भारत बिसे इसका राजिस्थान में पीने का जल एकतित होने के लिए च्छत बर्सा जल संगर्ण का तरीका आम था पश्चे मंगाल में बाड की मैदान में लोग अपने खेतों की सिचाई के लिए बाड जलवाहिकायन बनाते थी सोस्क और आधुनिक चित्रों में खेतों में बर्सा जल एकतित करने के लिए गंडे मनाये जाते थी ताकि मिर्दा को सिंचित किया जा सके और संगर्चित बलिक को एकतित जल को खेती के लिए उपयोग में लाया जा सके राजिस्तान की जली जेसल मेर में खादी और अन्य चित्रों में जुबड इसके उधारण भी है आप सोचिए कि आप अपने छट पर एक टंकी बना लेते हैं और बरसा होती है उसमें आप टंकी में पानी जमा हो जाता है वो किसी के लिए तो पे होगा आएगा पानी आप ही सोचिए चलिए कची किसके लिए नहीं आएगा पीने के लिए नहीं आएगा मान लिए लेकिन गाड़ी दोने के लिए तो आएगा बातरूम के लिए तो आएगा समय रहे हैं कपड़े धुने के लिए तोपिय हुमें आएगा लेकिन हम नहीं करते हैं हमें क्या लेना देना है हम तो मुह सुखा के यही बूल देते हैं किसी अभी दोस्त ने मोला कि कोई बता रहा था मुझी कि नल फुला हुआ था एक रेलवे स्टेशन पर और कोई बंद क करने के लिए गया तो मतलब टफक रहा था उसने जिस तरह से बंद किया हूँ अपने वेवस्ता करके तो वहां लोग हस रहे थे तमासा देख रहे थे कि मतलब इसे कितनी पड़ी हुई है तो देखें देश कभी इस तरह से ना तो आंगे जा पाया है और ना ही जा पाएद जिस तरह से हमारी तमासा देखते हैं ना ये कभी नहीं देश को आंगे ले जा पाया है सत्तर साल से हम लोग थाली भी बजा रहे हैं ताली बजा बजा के हम लोग तमासा देख रहे हैं अगर आप देखते हैं किसी के साथ कुछ दुरगटना होती है किसी के साथ गलत होता ह तो आप हसके ताली बजा देते हैं, क्या लेना देना है, और जब खुद के परिवाद पर बीथती है, तो हमें मालुच चलता है कि आखिर ऐसा भी दुख होता है, तो जागरूप तो होना पड़ेगा, बना हम आज गरीमी में जी रहेंगे, कल आने वाले दिनों में भी गरीम क्या करेगी, ठूकेगी और जितनी गाली बुरी से बुरी हो सकती है, यूच करेगी, उपयुक करेगी, क्योंकि जो हम लोग काम कर रहे हैं, इसे कभी माप नहीं किया जाएगा, ना तो भगवान उपर बाला माप करेगा, और ना ही आने वाली हमारी फिड़ी माप करेगी, कहा जाएगा एक समय की देश पूरी तरह से बरबाद हो रहा था, सतर साल से देश पिठ रहा था, गिस रहा था, और हमारे यहां की जन्ता पैसों में बिक रही थी, हमारे यहां की निता देश को लोट रहे थी, अमेरिका की बराबरी करना है, तो अमेरिका जैसा सोच रखनी होगी आखको, समझ में आया, कहा जाता है ही वहाँ गरीब वो हैं, जिनके पास कार नहीं है मुमने के लिए, और हमारे यहां की गरीब वो है, जिसके पास दो बक्तिकी रोटी नहीं है, तो जमीन आस्मान का फ अमेरिका स्थार के अर्ध सुस्क और सुस्क, चित्रों बिसेश का रुभी का नहीं है, फलोदी और बाडमेर में लगबाग हर घर में, पीनेक बानी संगरेत करने के लिए भूमी का टैंक अत्वा टंका द्वारना टंका हुआ करते थे, इसके आकारी बड़े कमरे जितना ह हो सकते हैं, फलोदी में एक घर में 6.1 मीटर गहरा और 4.27 मीटर लंबा और 2.44 मीटर चोड़ा चोड़ा यागनी की टैंक की तरब, टंका या सोवेखसिर, सोवेखसिर, चत बर्ड, साजल संग्रहन तंत का अविन, अविन हिस्सा होता था, जिसे मुख घर या पर आंगर मे बनाया जाता था, बेघरों की डालवा चतों से पाइप द्वानत जुड़े हुए थी, छत से बर्सा का पानी इन नलों से होकर भूमीगत टंका तक पहुच जाता था, इसके बाद होने बाली बर्सा का जल संग्रुत किया जाता था, आप लोग सोचीए, इस तरह से आपने चत पर एक टंकी बना दिए या फिर आपने चत की नीची यहां टंकी बना दिए वहाँ आप देखेंगे कि इस तरह पाइप से इसे फानी लाया जा सकता है इसे बाद में यूज करते रही है आप तो समझाए आप लोग बीकानर पढ़े कुगे की मातिम से फुनर भरन, BBC पाइप कर इस्तिमाल करके छत का वर्षा जल के कधिर किया जा सकता है रेत और हीरो कपर दिए पंके प्रजान नीची जोंमें खराब चीज़ें वह बैट सकती है इनमी jeśli बीट की जाता और जहां से इसे तुरंद प्रियोग किया जा सकता है। होस से अत्रिक चल कुए तक ले जाया जाता है। कुगा का जल भूमी का जल का पुनर्भरण करता है। बाद में इस जल का उपयोग किया जा सकता है। पहले आप क्या हुआ करता था कि इस तरह की परियोजना यह नहीं होती थी, बलसा होती थी तो पानी भरा रहता था, धर्ती में सोपता रहता था, और हमारी धर्ती की भूमी जल्ब पुनरवरन हो जाता था, भूमी का, समझ रहे हैं, आप देखा है पकी सड़क बन चुकी है, रोड भी बन चुके हैं, तो पानी कहां से धर्ती में जाएगा, पकी सड़क को खोद कर तो चला नहीं जाएगा, तो आप समझ सकते हैं, पहले गट्टे हुआ करते थे उसमें पानी भर गया, कुछ टाइम बाद आप देखते थे कि वो सुख गया है, यानि कि धर्ती में न ड्रम बना जाए, दिये जाते हैं, ताला टाइप के, जो बाद में पसुगों के लिए पानी के लिए प्रियोग होता है, और आप से चाही के लिए भी इसका प्रियोग कर सकते हैं, ठीक है, और आपने देखा है, कपड़े दोने के लिए भी इसका प्रियोग होता है, टांक जल अत्वा पालर पानी जैसा ही इसे इन चेत्रों में पुकारा जाता है पुराक्तिक जल का सुद्धतम रोप समझा जाता है उच घरों में तुट टंकाओं के साथ भूमी के अध कमरे भी बनाया जाते हैं क्योंकि जल का रिया इन कमरों को भी ठंडा रखता है जैसे में भी पूंच लिया गया है और कई बार आपका वंडे एक्जाम में भी पूंच लिया गया है ये कोश्टन्स मेगालाई की राध्धानी सिलांग में छत्व वर्सा जल संग्धन पिछली थे यह रोचक इसलिए है क्योंकि चेरापूंजी और मौन मौसं राहन जहां विस् विवस्ता है गहरेलिक जल आवा सकता कि कुल मान के लगवग 15-25 कि तीसाथ हिसे की पूर्ती छत जल संग्धन विवस्ता से ही होती है आप सोचें बरसा हो जाए और आपके यह जली की बनी रहे यह संभव नहीं है याद रखिए बरसा होगी और नली नालों के द्वारा पर भी वहाँ आप देखते हैं कि पानी की समस्या से जूचते रहते हैं लोग तो आप सोचें कि बरसा हो इसे रोकना होगा जल को तभी आपके यहां की जल की इस्तिती सुधर सकती है यह दुख की बात है कि आज पश्चमी राजस्तान में च्छत वरसा जल संग्यन की रित कि कई गरामीडों सहरी चित्रों में जल सरक्षण और संग्यन का यह तरीका प्रयोग में लाया जा रहा है करनाटक की मैसुह जिले में इस्तित एक सुधूर गाओं गंडा तूर में गरामीडों ने अपने घर में जलावा सकता पूरती च्छत वालता वरसा जल संग्यन की विवस्ता है इस गाओं में इस गाओं ने बर्सा जल संपन गाओं की ख्याती अरजित किये यहां प्रयोग किया जा रहे बर्सा जल संग्यन धाची के बारे में अधिक जानकारी के लिए आप चित्त 3.4 देख सकते हैं इस गाओं में हर वर्स लगबग आपका 1000 mm बर्सा होत है और दस भराई के साथ यह संग्यन चमता अस्ती पिती सत है यहां जल हर घर लगबग पिती वर्स पचात जार मीटर जल संग्यर है और उप्यूप कर सकता है 200 घरों द्वारा हर वर्स लगबग आपका एक लाग कितना एक लाग लीटर जल एकत्तित किया जाता है याद होता है कि आपका प्रभावकारी आंसर हो जाता है चत जल संग्रन थार के सभी सहरों ग्रामों में पिछ लिखता बर्सा जल जो की कच्चों घरों की ढालू छतों पर गिरता उसे पाइप द्वार में भूमी के टंका के यानि की टैंकों के अंदर ले जाए भूमी में गोल् एक लंबे पाइप के द्वारा लाए जाता है यहां पड़ोसी की चत का उपिव बर्सा जल को इकतित करने के लिए किया गया है चित में एक छिद दिखाया गया जिसके द्वारा बर्सा जल भूमी गट टंका में चला जाता है इस तरह से बात की जा रहे है प्रिखाया बाश जिप से चाई परियोदना से चाई पराली मेगाला में अधियों वजहनों के जल को पास द्वारा बनी पाइप द्वारा इकतित करके दो सों बर्स पुरानी विदी पिछले थे लगबक 18 से 20 लीटर से चाई बानी पानी बाली बास पाइप आ जाता है उस में पानी का बहाओ 20 से 80-30 मिनिट तक घटा कर पौधी पर छोड़ दिया जाता है इस तरह से देख रहे हैं आप पहाडी सिक्रों पर सदा नीरा जड़नों की दिसार परिवर्तित करने के लिए बास की पाइपों का उप्यूब किया जाता है इन पाइपों के मात्यम से गु करें कि पाइपों की सुझा नहीं होती थी तो हम लोग इसकी कप प्रयूब करते थे चित आप देख रहे हैं ना यह दौनों बास तेनर में चैनल से सीधे से पौधे के स्थान तक जल के बहाओ परिवर्तित किया जाता है पौधे तक बास पाइप से बनाई विचाई गई हे जल चल साक्टाओं में जलवर्तित किया जाता है अपाईपों में जल प्रवाह इसकी स्कितियों में परीवतन करके नियहितक किया जाता है चित चार को देख रहें गए यादि पाई फों को सड़क पर ले जाये जा तो उसमें भुमी पर उचा ये सी ले जाती है याई कि कहने का मतलब आपको अगर सड़क पार करना है किसी पाई को तो सड़क से इंप आप लोग देखते हैं जिस तरह से केबल । नीचे से आपके बाहन निकलते रहते हैं चाहिए कि अंतिम चर्ण में बिस्तुत की जाती हैं अंतिम चर्ण से पौधे की जड़ों की निकट जल गिराया जाता है इस तरह से तमेलाडू एक ऐसा राज्य जापूरे राज्य में हर घर में छत वरसा जल संगहन धाचे का बनाना आवस्यक कर दिया गया इस अंदरम में दोसी व्यक्तियों पर कानूनी कारवाई हो सकती है इस तरह की सुविधा आप सोचिए कि बुंदेल खंड में बगेल खंड में भी कर समझ रहे हैं उन्हीं का परिडाम भोगत रहे हैं अब लोग इसी अध्याय से संब्दित आपके कुछ चैसी है इन्हें भी आप लोग देखते रहे हैं और पिडिया जो भी आपकी सेविल सर्विस के लिए उन सभी को मैंने टेलिग्राम पर डालती है तो आप वहां से लिए हैं ठीक है तो यह आपका था तीसरा चेप्टर जल्स अंसानन आंगे हम लोग बात करेंगे चौत्रय चैप्टिन में किरसी के बारे में जाने की चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे NCEIT करद्च 10B की समकालीन भारत सेघेंड की नाम से जो आपकी योग से उसी के बारे में बात कर रहे थे इसमें हम लोग तीन चेप्टर आपके खदम कर चुके हैं तीसवराज चेप्टर था आपका जलसन साधन के बारे में आज हमें बात करने हैं किरसी के बारे में खेती के बारे में, किसानों के बारे में आप सभी से बस इतना ही कहूँगा कि समय रहते हुए आप सभी NCEIT को cover कर ले हम लोगों ने आपकी कक्षा 60 से लेकर कक्षा 9 भी तक की सभी books complete कर चुके हैं और हम लोग आपकी कक्षा 12 भारवी तक की सभी books complete करें ठीक है क्योंकि आप जानते हैं कि NCEIT वोड़े civil service हो फिर चाहे आपका estate PCS हो बिना NCEIT के कोछ नहीं उखड़ने वाला है तो आपको पढ़ना तो है ही इसलिए समय रहते हैं हुए पढ़ लीजिए ठीक है खेती किरसी आप सभी को पता होगा कि एक बड़ी आवादी हमारी खेती पर यानिकी किरसी पर किरसी की दिष्टी से भारत एक महत्पून देश है इसकी दो तेहाई जनसंक्या किरसी कारियों में सलगन है किरसी एक प्राध्मिक किरिया है जो हमारे लिए अधिकास खाद उत्पन करती है खात्यानों के अतरिक दिया है विभिन उत्दों के लिए कच्चा माल भी पैदा करती है इसके अतरिक कुछ उत्पाद जैसे चाय, कॉफी, मसाले इत्यादी का भी निर्याद करती है यहाँ प्राध्मिक किरिया कहने के मतलब कि यह आधार है आप सोचिए कि आपको बिस्कूट, बिस्किट बनाने का कोई कार खाना है तो उसका भी तो आधार आपका किरिसी ही है जब कच्चा माल नहीं मिलेगा तो कहां से उत्पाद, क्या बनाएंगे समझ रहे हैं आप लो किरिसी के अगर प्रकार की बारतों करें तो किरिसी हमारे देश की प्राचीन आर्थिक करिया है पिछली हजारों वरसों के दोरान भौतिक परहावन, प्रोदोगिकी और सामाजिक सांस्कित क्रिती रवाजियों के अणसर खेती करने की विदियों में सार्थ तक परिवातन हुआ है जीवन निर्वाह केती से लेकर वर्डिज खेती तक किरसी के अनेक पिकार है वर्दमा समय में भारत के विवन भागों में निम्लिकित पिकार के किरसी तंत बनाए गए प्यारमी जीविका निर्वाह किरसी यानि के अपना जीवत चलाने के लिए किरसी इस पिकार किर्सी भारत के कुछ वागों में अभी भी की जाती है प्यारमिक जीवन निर्वा किर्सी भूमी के चोटे टुकणों पर आदिम किर्सी ओजारों जैसे लगडी के हल दाओं और खुदाई करने वाली खाड़ी चड़ी तथा परिवारों अथबा समधाय स्रम की मदस्ते की जाती है इस पिकार की किर्सी प्रा मांजून मेड़ा की प्राक्तिक उर्वर्ता और फसल होगाने के लिए अन्न परियाबनी परिस्तितियों की उप्योक्तिता पर निर्वर करती है अभी भी आप ग्राविट चेत्रों में जाएंगे तो जहां इस तरह का कोई आप सोचें कि उर्वर्त ना उपलब्द हो या तो वो अपना देशी जो उर्वर्त होता है गोवर का खाद हो गया इससे अपना जो भी भूमी होती उसकी उर्वर्ता बढ़ाती है और आपने देखा होगा कि बैलों से जुताई की जाती हुआ समाझ रहे हैं तो उसी तरह की बात की जा रही है अपने ही परिवार के जो मेंबर होते हैं उनीके द्वारा मदद की जाती है अधिकतर किरसी इसी प्रिकार की होती थी पहले आपने देखा होगा आप तो खेर छोड़िए कि टेक्टरों का इस तो इमाल होने लगा है, अच्छे अच्छे औरवरक, अच्छे अच्छे बीजों का उत्य होने लगा है, यह करतन दहन पेडाली किरसी है, किसान जब ही के टुकडे साफ करके उन पर अनेक परिवार के भरण पोसन के लिए होने हना, और अ forgotten, जब मेलदा की उनपरता कम हों जाती है, तो tak किसान उस भूमी के क्टुकडे यद एक करसी कम ही भागों पर की जाती है, लेकिन पहले एक करसी आपकी जंजाती है, जो इलाके होते थे, जंजाजीती होते थे, आदिवासी, वो अधिक इस तरह की करसी किया करते थे, जंगलों को साफ करके, उत्तरपुर्वी राज्यों असम्मेगाल है मिजुरम, और इसे दीपा कहते हैं, इन नामों को अच्छे से याद रखिए, जूम, कातन दहन पिडाली, किर्सीको, मैक्सको और मदद अमेरिका में मिलभा, बैनेजोला में आपका कौनों को, कौनों को, ब्राजील में रोका, मदद पीका में मसूले, और इंडोनेसिया में लातां, बेत जोड़ियां मिलाते थे न, आप लोग बच्पन में, उसी तरह से आपका मिलाने के लिए आ जाता है, भारत में भी अपैरमी किस्म में की खेती अनेक नामों से जाने जाती है, जैसे मद्द पिदेश में इसे बीवर, या पर दहिया कहते हैं, आंद पिदेश में पोडू, अतवा पेंडा, उडिसा में से पामा, डावी, या पर कुमान, या पर बरीगान, पश्चमी घाट में आप देखेंगे, पश्चम घाट में से कुमारी, दच्चरपूर्व, राजस्थान में से वालरे, या पर वाल्टरे, हिमाल, हिमालायन चित में से खिल, जारगंड में कुरवा और उत्तरपूर्वी विदेशों में से जूम नाम दिया गया है जूम खेती ठीक है यह आप देख रहे हैं को चित रिंजा आसम में डीफू के बाहरी चित में अपने परिवार के साथ एक गाउं में रहती है वो अपने परिवार के सदस्वों द्वारा एक गूमी के टुकुली पर उगी बनत्पतियों को काट कर बजजला कर साब करते देखकर आनंद का नुभाव करती है वो अपरिवार के सदस्वों के साथ बास के नाली द्वारा जहरने से पानी लाकर अपने खेतों को सिच्चित करने में सायता करती है वो आपनी परीस्थान से लगाओ रखती है जब तक संभाव हो यहां रहना चाहती है परन्तु इस जोटी बच्ची को अपने खेत में मिट्टी की घट्ती और उरत्ता के बारे में कुछ भी पता नहीं है जिसके कारण उसके परिवार को अंगले बर्ष नए भूमे के टुगड़े की तलास करनी होती थी पहले क्या होगा करता था कि जंगलों में जो भी आदिवासी या जंग जाती रहते थे वो एक टुकड़े यानि की पेड़ों को काट कर एक साप करके एक खेत बना लिया करते थे एक-दो साल तक उस पर खेती किया करते थे जब उसकी उर्वलता घटने लगती थी तो वो दूसरी जगए उसे छोड़ कर उस जमीन को दूसरी जगए चले जाया करते थे इसे क्या होता था कि जो पुराने ही किरसी रहती है थी वो 5-7 साल में फिर से पुर्वरक हो जाती थी अब बात करते हैं गहन ये वी क्या किरसी इस पेकार की किरसी उन छेत्रों में की जाती है जहां भूमी पर जन संक्या का दबाओ अधिक होता है यह सरम गहन खेती है जहां अधिक उत्पादन के लिए अधिक मात्रा में जेबरसाइनिक निवेसों वसेचाई का प्रयोग किया जाता है भू स्वामित में विरासत के अधिकार के कारण पीडी दर पीडी जोतों का कार चोटा और आलाफ प्रत होता जा रहा है और किसान विकल्पिक रोजगार ना होने के कारण सीमित भूमी से अधिक पैदावाल लेने की कौसिस करते हैं अता किर्सी भूमी पर बहुत अधिक दवाव है आप सोचिए कि एक समय पास आपके पास दस भीगा जमीन थी तो आपके पास भीगा जमीन तो उतनी ही है ना लेकिन आपका परीवार बढ़ता जा रहा है पहले आपके दादा जी अके लेते उसके बाद आपने देखा है दादा जी की तीन बेटे वे पर उनmotion के चार दस साथ बेटे होगे इस पर इसे बड़ा परिवार होता जा रहा है, आप जानते हैं कि परिवार होता है, बड़ा होता है तो वो अपनी जमीन बांट भी लेते हैं, इसलिए किरसी का जो भी छोट होता है, वो छोटा भी हो जाता है, एक आपकी होती हो अडिक किरसी, यानि कि कहे सकते हैं इसे ब्य एक प्तिर देशों में अलग लग है, उधारण के लिए हरयाना पंजाब में चावल वडेत जीप का फसल है, फरनतु उडिसा में ए जीव यह ए एक जीव का पसल है, वडेत जी किरसी का कहने का मतलब है कि ब्यापार के उद्दिश से आने की पैसा कमानी के उद्दिश से खेत इस पेकार की केती में लंबे चौनड़ी चित में एकल फसल बोई जाती है, रोपड किरसी उद्धोग और किरसी के बीच एक अंतरा फिष्ट है, और रोपड किरसी ब्यापग चित में की जाती है, जो अत्यतिक पुझी और श्टे मुकों की सायता से की जाती है, इस से पराफ सारा उत्पादन उद्द्यों में कच्छे माल के रूम में परियोग होता है भारत में चाय, कौपी, रपड, गन्ना, केला, इत्यादी मत्पूर रोपड किरसी के अंतरगत आते हैं असम और उत्तरी वंगाल में चाय, करनाटक में कौपी, वहाँ की मुख रोपड फस लें चुकि रोपड किरसी में उत्पादन विक्क्री के लिए होता है यह आप देख रहे हैं ना भारत की दर्चडी वाग में केले की रोपड किरसी यह आप उत्तरपूर भी भारत में देखेंगे बास की किरसी इसलिए इसके विकास में परिवाहन और संचासादन से संबंधित उद्धियों और बाजार महत्पूर योगदान देते हैं आपने भारत की वह तिक विवित्ताओं और संस्कृतियों की बहूलता की संबंध में अध्यन किया है इस देश में किरसी पद्धितियों और सस्परारू रुपों में पिती विंबित होता है इस्ते लिए देश में बॉई जाने वाली फचलों में अनिक पेकार की खाध्यान और रेसे वाली फचले हैं सबजीया, फल, मसाले, उत्याजी सामिल है आपकी बारत में तीन सरस commission रितूआ होती है कौन-कौन रभी, खरीफ और जाय्द रभी, खरीब, और जाय्द रबी पसलों की कोई सीत रितु में अक्टूवर से दिसंबर की मत बोई जाता है तब से जो दिसंबर का समय समय आपकी रवी की पशल को बोई जाता है इस्से भी आपकी कुश्चिeszाैंस बन चुके हैं रखिए सभी फसलों को कौन सी फसल आपकी किस के तहट आती है और इसे गिरिस्न मृत्व में अपरेल से जून के मंद्र काच लिया जाता है इसमें आप थेखते हैं ग्यावू, जो, मतर, चना, सलसों, कुछ, मुख, रवी फसल लें आपकी यागी फसल देश के विस्तित बार में बोच जाती है उत्तर और उत्तर पश्टिम, राजजेस, पंजाब हर्याणा, जमाचल पिदेश, जम्भू, कस्मीर, उत्तराकंड, उत्तर पिदेश, ग्यावू, और अंदर रवी फसलों के उत्पादन के लिए मत्पून है सेथितित्व में सीतोष पश्टिमी विच्छोगों से होने वाली बरसा इन पसलों के अत्यक उत्तपादन में साहिग होती है पंजाब हर्याण, पश्टिमी, उत्तर पिदेश और राजिस्थान के उच्छवागों में हरित करांती की सपलतावी उपेवतरवी फसलों की विद्धी में एक मात्मून का रग रहा है याद रखिए सबसे जाज़ा जो आपका हरित करांती थी, इसका फायदा आपकी पंजाब हर्याना उत्तरपुर्वी राजिस्था, उत्तरपुर्वी जो आपका पश्च्छमी, उत्तरपिदेश है और राजिस्थान के कुछी भागों में देखने को मिली थी आप कहें कि पूरे भारत में हरित करांती का प्रभाव पढ़ा है, बिरुकुल नहीं पढ़ा था, याद रखिए खरीब फसलें, अगर बात करने खरीब फसलों की है, तो देश के विवेने चेत्रों में मानसून के आगोन के साथ बोई जाती है और सेक्टमबर, अक्टूबर में काट ली जाती है, इस रितू में बोई जाने वाली मुख पसलों में चावल आपका मक्का, जुआर बाजरा, तुर्म, यानि की अरहर, मूंग, उदर, जिसे उर्दा बोलते हैं, कपास, जूट, मूंफली और सुयाविन सामिलेस में, ये स पिछले कोश बर्सों में चावल पंजाव और हर्याणा में बोई जाने वाली मत्पूर फसल बन चुकी है, असम पष्ट में बंगाल उडिसा में दान की तीन फसल है, ओस, अमन, बुरो बोई जाती है, रवी और खरीब फसल रितूओं की ग्रीस में यानि की गर्मी में बो में लगभग आपका एक वर्स का टाइम लगता है, कितना एक वर्स का टाइम लगता है, यानि की लंबा, मुख फसलों की अगर बात करें तो मुख फसलें, मिट्टी जलबाई और किर्स्टी पदिती में अंतर केकारण, देश के बेवमें ने, चितरों में अडिक पीघार खाद्ध और अखाद्ध फसलें उगाई जाती हैं बागरत में बागरत में उगाई जाने वाली मुख फसलों की बात करें तो जैसे चावल गयाऊं, मोटे अनाज, डालें, चाय, कॉपी, गन्ना, तलेहन, कपास, जूट, इत्यादी आपके सामेरें चावल की एगर हम बात करें तो भारत में अधिकानस लोगों का खाद्या हैं, चावल है हमारे देश चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा चावल उत्मादक देश है याद रखिए जलसंक्या के मामले में भी हम लोग चीन के बाद ही आते हैं और चावल के मामले में भी अमचीन के बाद ही हैं, यह देख रहे हैं ना आप लोग चावल की केती, चावल रुपाई, आप अगर देखा होगा आप के हाँ होता होगा, चावल रुपाई, यह आके प्रमुक्चेत होगा, गौण्चेत होगा, देख रहे हैं आप लोग यह प आफग्भानिस्तान से सीमा लगती है फियो के बारे, चीन, याद रखें, चीन से हमारी राय रेक्ट सीमा कभी नहीं लगती थी लेकिन जिए कडि़ियों कि चीन ने तिब चर से कर लिया ज़से सीम से कुछ से लगती है और इसे चैना से भी लगशिक gerek都是 नईपाल बुटान, बंगलादेश, मयानमाल, सबसे ज्यांदा सीमा आपकी बंगलादेश से लगती है, ठीक है, उसके बाद यह आपका बड़ोसी स्टेलंका है, अरब सागर हो गया, यह आपका बंगाल की खाड़ी होगी, ठीक है, इन सभी को याद रखिये, और याद रखिये, मैंने आपका मैप्स का पूरा बाट किलियर किया हुआ है, बात की हुई है, आपका यूपी एसी लेवल का पढ़ाए गया है, तो आप मैप के नाम से या फिर मांचित के नाम से आपकी फिले लेट सोची बनी हुए है, उसी में सभी डले हुए, मैं तो कहता हूँ, जो गरुपी क पढ़ने से पहले उसे आप लोग एक से दो बात देख लीजे, चोकि उसमें पूरा मैप्स का सहरा लेकर लेकर जितने भी सभी बिसो भी कवर किया गया हूँ, कापी अपका भारत भी कवर किया गया है, और बहुत ही मात्तपूर है, एक बात देख लीजे, अच्छा लगा तो पढ़िए वरना छोड़ दीए, क्या प्रकपड़त है, समझ रहे हैं आपको, यह एक खरीड की फसल है चावल, जिसे उगाने के लिए उच्छ तामान, यानि की 25 डिगरी सेंसे से उपर का तामान चलिए होता है, और अधिक आधिता, यानि की 100 cm से अधिक की बर्सा की पढ़ चुकी है, चावल उत्तर और उत्तर पूरवी मैदानों, तटिये चित्रों और डेल्टाई पिदेशों में उगाया जाता है, नहरों के जाल और नल्कूकों की सघंता के कारण पंजाब आरे आना पश्चिमी उत्तर पिदेश, और राजिस्तान की कुछ कम बर्सा व और उत्तर पश्चिमी भावों में पैदा की जाती है, रभी की फसल को उगाने के लिए सीत्रितू और पकने के समय खिली दूप की आवस्ता होती है, इसे उगाने के लिए समारूप से विद्रित 50 से 75 सेंटीमीटर वासिक बर्सा की आवस्ता होती है, यह आप देख रहे न उत्तर पदेश, मद्पदेश, विहार राजिस्तान के कुछ भाद भागाक की ग्यहूं पैदा करने के लिए बाले मुख राज्चे हैं, ठीक है हैं, यह सभी मात्वों हैं, मोटी अनाजियों की अगर हम बात करें तो ज्वार वाजरा, रागी, भागयलत में हो गाई जाने अनाजियों की पसले हैं, यह गिपी इन्हें मोटा अनाजियों की अधिक होती है, उधार रागी में पिचुर मात्रा में लोहां केल से हम सूक्ष पोसर पोसक भूसी मिलते हैं, छेत्फ़ल उत्पादन की दिरिश्टी से ज्वाद देश की तीसरी मात्वोंड खाद्यान प फसल बरसा पर निर्वार होती है, अधिकतर आध्य चित्रों में हुगाय जाने की कारण इसके लिए सिचाई किया हो सकता नहीं होती है, इसके पिरमुक उत्वादिक राज महराष्ट करनाटक आंद्पदेश और मद्पदेश हैं, याद रखिए आपकी अधिकतर फसल जो ह तो फसल अच्छी होगी, अगर बरसा अच्छी नहीं होती है, तो फसल खराब रहती है, आप पूरा बंदिर खंड देखिए, पूरा आपका इसी पर निर्वर है, यानि की बरसा के मौसंपर, फिर आपकी बाजराद, या बलुवा उथली काली मिट्टी पर उगाय जाता है राजिस्थान, उत्तरपिदिस, महराष्ट, गुजरात और हजारा, इसके मुख कुथपादक राजजी, रागी सुस्क पिदेशों की पसल है, और या लाल काली, बलुवा दोमट, उथली काली मिट्टी पर अच्छी तरह उगाय जाती है, रागी की फिर मुख कुथपाद की फसल है, यह आपकी बाजरी की फसल है, देखना है, ठीक है, चलिए कम से कम आप पिक्चर्स दीख लीजे, सामने तो पता नहीं कि देखने को कई लोगों को नहीं मिलती है, कम से कम आप तो यहाँ भी देख सकते हैं, मक्के की बात कर रहा था, तो जो 21 डेगरी से 17 डेगरी सेल्सियस तामान में, और पुरानी जलोड मिटी पर अच्छी पेकार से उगाय जाती है, बिहार जैसे कुछ राज्यों में मक्का रवी की रितुमें भी उगाय जाती है, आधुनिक पुरदगी की निवेज जैसे आधक राच्छ, आप लोगों ने कभी इस तरह के भुंटी खाये हुए, भूंग, भूंज के, अगर खाये हैं तो यसी किए, और नहीं खाये हैं तो नोली किए, अब तो आप देखते हैं कि बाजार में भी यह मिलने लगे, आपको सहरों में भी उपलब दें, तो आपको जाने की जरूरत नहीं होगी, यह आपके प्रमुपचित होगा या गौणडचित होगा है, देखिए प्रमुपचित, समझ रहे हैं, यह आपकी गौणडचित होगा है, यह गौणडचित, यानि कि कम, प्रमुपचित मतलब मैंने दिया, समझ रहे हैं, डालों की अगर बा नदल लें सबसे अधिक प्रोटीन दायक होथी हैं। क्योंकि आप जानते हैं, हम लोग एक धार मिक्स से जोड़ी रहते हैं धर्म से, धर्म में हमारी आसता रहती हैं। तो कई धर्म आपके ऐसे भी हैं जिसमें आप जानते हैं कि मासख आने की अनिमती नहीं है, तो उसमें प्रोटीन की आवस सकता होती है तो वो आपकी दालों से ले ली जाती है, पूरी कर ली जाती है, समझ रहे हैं आप लोग तोर अरहर, उदर मुंग, मसूर मटर और चना भारत की मुख दल नहीं फसले हैं क्या आप बता सकते हैं कि इन में से कौन सी दाल, खरीब में और कौन सी दाल रवी में उगाई जाती है, याब रखिए खरीब में आप खरीब में देखेंगे कि मटर और चना और उदर मुंग देखेंगे कि आप बरसात की मुसम में यानि की रवी की फसल में उगाई जाती है दालों को कम नमी की अपसकता होती है इनने सोस्क परिस्तितियों में भी उगाया जा सकता है फरिद्यार फसल होने के नाति अरहर को छोड़कर अन्य सभी दाले वायू से नाइट्रोजन लेकर भूमी की उर्वरता को बनाये रखती है अता इन फसलों को आमतोर पर अन फसलों के आवर्दन में भूया जाता है बारत में मदपदेश, राजिस्तान, महराश्ट, उतरपदेश, करनाटक दाल के मुख खोतपादक राज्चे एक बात याद रखिए कि अभी आपका कुष्चन स्प्रेलियम से में बन चुका था यह भी PCS में भी कईवार बन चुका है कि नाइट्रोजन के लिए अच्छा मतलब यह बायू से नाइट्रोजन लेकर भूमी की उर्वरता को बनाती है क्या दालें की जड़ें यानि की दालें ठीक है दालें के पौद है खाद्यान के अलावा अन खाद फसलों की बात करनें जैसे गन्ना गन्ना एक उस्ण और उकोर्ष्ट कटी बन दिया फसल है या फसल 21 डिगरी से 27 डिगरी सेल्सियस ताम्मान और 75 सेंटीमीटर से आपका 100 सेंटीमीटर बार्षिक बरसा और बाली उष्ण और आध जलवाई में बोई जाती है आपकी गन्ना कम बरसा वाले पिदेशों में सचाई की आउस सकता होती है गन्ने को इसे अनेक मिट्टियों में उगाया जा सकता है तासा इसके लिए बोई से लेकर कटाई तब काफी सारे रिक्सरम की आवस्सक्ता होती है वराजील के बाद भारत गन्ने का दूसरा सबसे बड़ा देशेयानी की कह सकते हैं कि वराजील सबसे जान्दा गन्ना उगाता है देख लीजेए गन्ने की खेती आप लोगों को अपने चित में बताना है कि कौन-कौन सी फसल होती है और आप लोग उन्हें गन्ना चुसा यस तरह कि मतलग जो भी उप्यूफ़ोते हैं अन्हें बताना आपको नीचे ठीक है आप जिस चित में रहते है solutions कौन सी होती है स्थान था देश में कुल बोई गए चेते के बाई बारे पितीसर भाग पर कई तिलहन की फसलें उगाई जाते हैं मुंभली सरसो नारियल तेल सोयावी अरंडी विनोला अलसी सूरज मुखी भारत में उगाई जाने वाली मुख तिलहनी फसलें इसमें से अधिक तर खाद और खाना बनाने में प्रयोग किये जाते हैं परंतु इसमें इनमें से कुछ तेल के बीजों का सावुन पिसाधन यान की सिंगार का सामान और उबटन उद्वों के कच्चे माल के रूम में इसका प्रयोग किया जाता है मुँख पली आपकी खरीब की फसल है तता देश के मुख तिलहनों कि कुल उत्वादन का आदाभाग इसी फसल से प्राप्त होता है गुजराद राजिस्तान तमिलाडू महराष्ट मुँख पली के मुख उत्वादक राच्चन अलसी सर्सों रभी की फसल है अलसी सर्सों आपकी रभी की फसल है तिल उत्वादिस में खरीब की फसल है और दच्छे भारत में रभी की फसल है अरंडी और खरीब रभी की दोनों फसले रित्म में बोह आते हैं करिक यह हैं शॉरि माप करिए किम बर बोला है इसलिए मोला हूँ कुकि आद देखिए जो मंतर होती है और सरसॉंग उति है ग्याव Мос न फेलीज होता है चना होता है यह इता कब साथ BROWN जाता है यह बहाता है इता विय यह फसले मूल होती है उदर स्वर स्वरी पूर्िब क्मल बचा चुका था ठीक है वैसे आप लोग पीछे भी अच्छे तरह से पढ़ चुके हैं तो जब भी मैं गलत बता देता हूं आपको लगता है कि गलत है दिक्कत है आपको आ रही तो आप नीचे कमेंट बोक्स में लिखती है करेगा कभी-कभी द्यान नहीं रहता आप जानते है मैदान में कटाई के लिए तेयार मूंभ यह आपकी मूंभ यह जोगई इसार्ज मुखी और सरसुं देख़ती है आप चाई की किरसी हो गई जाय की पत्यों को चुंती समिक माइल आएं जाय की बात करें तो चाई की केती रोप्बन किरसी का एक उधार है यह एक मत्पूर्ट पेपदाज की फसल है यसे शुरुआत में अंग्रेज बारत में लाए थे आज अधिक तर चाय बागानों की मालिक भारती है चाय का पौधा ऊष्ण और कोष्ण कटी बन दिये जलवाई हूमस और जीवान जीवान से उक्त गहरी मि वर्षा की बहुचारें इसकी कौमल पत्तियों के विकास में सहाइक होती थी चाय एक स्रम सगन उद्ध्य हुए इसके लिए पिचोर मात्रा में सस्ता और कुसल स्रम आवसक्त यानि की मेहनत की आवसक्ता होती है इसकी ताजगी बना रखने के लिए चाय की पत्तियां में दाजली और जल पाई गुडी तिलों की पहाड़ी पहाडियां तमिलाडू और केरल है इसके अलावा हिमाचल पिदेश उत्तराखंड में उत्तराखंड में इगाल है आंध्र पिदेश तेक्पुरा आधीराज्यों में भी चाय हुआ है जाती है सन 2015 में भारत बिस्व म चेन के बाद दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक चाय उत्पादक देश था हूँ एक बात आप लोगों को बता देता हूँ यहां जो भी आपके आपसे बजट पढ़ने के लिए क्योंकि कहा जाता है क्योंकि उससे बी कुश्चन आते हैं तो इसलिए आपसे करें टिक में जो भी आगड़े आय करेंगे लेटिस्ट उन में आप लोगं देख लिया करें हरें है बारत कaisseस्तान है अ हमारे लिए हमारे हमारें यहां बहुत लोगों की क्यों आदत बंढ जाती है चाय की को सालों पहले मतलग कुछी सालों पहले मुझे भी चाय पीने के बड़ी तो दिन में कम से कम, 10 से 15 चाय कब चाय पी आयाका था, समझ रहे हैं आपियों, कि मुझे इतनी हेवट लग गई थी, कि अगर मुझे नेद नहीं आती थी, अगर मैं उठ गया, मुझे चाय पीने नहीं बिला आयाकर, तो मुझे नींद नहीं आती थी दोबारा, तो मेरी आलग बहुत बुरी ही हो चुकी थी, मैं बंदला बता रहाओं कि चाय पीते-पीते, मुझे बड़ी तलब सी लगती थी, एक तरह आप जानते नहीं हैं कि लोगों को दारू, सिक्रेट की तलब लगती, लेकिन बाद में मैंने पूरी तरह से कंट्रोल करके छोड़ दिया असे, अगर मिल जाए तो अच्छा, ना मिले तो अच्छा, लेकिन उस समय आप सोचिए कि लाइविरे में बैठे हूँ तो खाना-खाने, फिर जाए फ़र उठना फिर आना, जिसलिए चाय में ही काम चलाना और नेंद के लिए सबसे बहतर रहता था, ये गरम चाय आई, आप पढ़ते रहिए, और नेंद आपकी, पूरी ना हो, कुछ भी हो, काम बन जाता है, कॉपी, बाटी कॉपी अपनी गुरवक्ता के लिए बिस्तु बख्या थे, हमारे देश में अरेवी का किस्म की कॉपी पैदा की जाती है, जो आरम में यवन से लाई गई थी, इस किस्म की कॉपी की विस्त बर में अधिक मागे, इसकी किर्सी की सुरवात बाबा बूधन पाड़ियों से हुई, और आज भी इसकी केती नेरगिरी की पाड़ियों के आसपास करनाटा केरल तमिलाणू में की जाती है, यानि कि कह सकते हैं दर्चिण भारत में, फिर आपकी बागवानी फसले हैं, पश्टीमी बंगाल के आम नागपर और चीरापुंजी, मेगाला के संत्रे केरल मिरुयोराम, और महाराष्ट और तमिलाडू के केले उत्तर पिदेश ब्यार की लिची, मेगाले के अन्नास और आंध पिदेश तेलंगाना और महाराष्ट की अंगूर, हेमाचल पिदेश और यम्मू कस्मीर के सेव, नासपाती, खुबानी और अकरोट विस्वर में बहुत ही मांगेंगी और इनके लिए आप पिसे दें भी ये इचित सभी, ये आप देख रहे हैं, अकरोट, सेव, अनार, आप जब भी बीमार होते हैं तो आपसे कहा जाता है फल खाईए, भारत का मटर फूल गोवी, प्याज बंदर गोवी, टमाटर बेगन अलू उत्पादर में प्रमु किस् हरी पेड की हरी पत्तियों का परफलता है, रेसम उत्पादन के लिए रेसम की कीड़ों का पालन भी किया जाता है, समझ रहे हैं आप लोग ये आपकी सबजियां दी गई है, मटर, फूल गोवी, टमाटर, बेगन, आखाद फसलों की बात पर रवड, रवड भूमद रेख की है छेत की फसल है, परंतु विसेश परिष्टितियों में ऊष्ण और ऊष्ण चेत्रों में भी उगाई जाती है, इसको 2200 सेंटीमीटर से अधिक बर्सा और 25 से आधिक तामान बाली नम और आधि जलवाई की आवस्तित्ता होती है, रवड एक मात्मूर कच्छा माल है, उद्दोगों में पेप्त होता है, इसे मुख रूप से केरल, तमिला, अडू, करनाटा, कांद, अंडवा, निकुबार, दूईप, समूर, मेगाल, में गालोग पाड़ियों में उगाई जाती है, आपकी रवड, रवड, रेसेदार फसलों की बात करें, कपास, जूट, सन प्रियाक्तिक रेसं भारत में उगाई जाने वाली चार मुख रेसेदार फसले हो, इनने मैं से पहले तीन मिट्टी में वगाने से पराप्त होती है, और छौथा रेसं की कीड, कीडे के कोकून से पराता है, जो मलबरी पेड की हई पत्तियों पर पलता रेसं उत्पादन के यानि कि सीरी कल्चर कहलाता है, ठीक है, फिर बाद करते हैं, भारत को कपास के पौधे का मूल इस्थान माना जाता है, यानि कि कहा जाता है कि कपास का उतपादन भारत से ही शुरू हुआ है, सूती कपड़ा उद्दों में कपास एक मुख कच्चा माल है कपास उद्दन में भारत विस्व में तीसरी नमबर पर है दक्कन पठार की सुस्क तरभागों में काली मिट्टी कपास के उद्दन के लिए उपयुप थे यह खरीब की पसल हो और इसे इसे पक कर तेयार होने में कम से गम आपका आठ से चैसे आठ महीं लगता है महराक्त गुजरात मद्रपदेश करनाटा कांद्रपदेश तेलंगाना तमिलाडू पंजाब हर्याना उत्तरपदेश की कपास उत्पादर कराज जे सभी ठीक है यह आपकी कपास की खेती है देख रहे हैं ना आप लोग कपास की खेती को ठीक है फिर आपका आंगी चलती हम दो जूट जूट को सुनहरा रेशा कहा जाता है जूट की पसल बाड की मैदान में जलनिकास बाली और बरक मिट्टी में हुआ जाती है जाहार वर्स बाड से आई नई मिट्टी जमा होती है इसके बढ़ने की सब्सक्राइब उच्छे तामान की आरसकता होती है पश्चे मंगाल, बिहार, असम, उडिसा तथा मैगाले जूट के मुख उत्पादक राजे इसका प्रेयोग बोरियों, चटाई, रत्ती, तंतुबा धागेक, गलीचे दूसरी दस्त कारीव की बस्तुमें बनाने में किया जाता है इसके उच्छ लागत के कारण और किंतिम रेसों और पेक, पेकिंग सामगिरें विसेज का नाइल्ओन की कीमत कम होने के कारण बाजार में इसकी मांंग कम हो बेह थो just, त्रयापकी प्रोद्धुगी की ये और सन्स्ता अगत सुधार जसा कि पहले बताया गया है कि भारत में किरसी अजानो वर्सों से की जा रही है परंतु पुरोधगी की और संस्थाकत परिवत्र के आबाव में लगाताल भूमी संसाधन के प्रेयोग से किरसी का विकास अवरोध हो जाता है और इसकी गत्ती मंद हो जाती है सेचाई के साधनाओं का प्रेयोग विकास होने से कि उपरांद भी देश के एक बहुत बड़े भाग में अभी भी किसान खेती बाड़ी के लिए मानसून और भूमी की प्राक्ति परवर्ता पर निर्वा रहते है आपके बताया ना कि मैरे बगेलखंड और बुंदिलखंड इसके वापके उधारन है याँ जो भी किसान है यहाँ मानसून पर ही अधिकतर निर्वा रहते है और जो आपकी खरीप की पसल है तो पूरी तरह से मानसून पर ही आपने देखा निर्वा रहती है बढ़ती हुई जन्तंग्या के लिए एक मत्मूर चुनोती भी है साथ पितिसत से भी अधिक लोगों की वो अजीब का पिदान करने वाली किरसीप में मुख गंबीर तकनीकी और संस्थागर सुधार लाने की आव सकता है सोतंता की पश्चा देश में संस्थागर सुधार लाने के लिए जोत्तों की चगबंदी सहीकालता उ जमिदारी आदीसमाप्त करने की प्रात्मृता को प्रात्मृता देगे पिथम पंचवर्सी योजिना में भूमी सुधार मुख लक्श था भूमी पर पुस्तेनी अधिकार के कारण यह टुकणों में बढ़ती जा रही थी जिसकी चंगबंदी करना अनिबार था याद रखिए जो पंचवर्शी योजना थी यह आपका योजना आयूग बनाता था वह यह आपका 1950 से बनाने लगे थे वियाद रखिए 2017 के बाद इसे खतम कर दिया गया बारेवी बंचवर्शी के बाद इसे खतम कर दिया गया और यह उजना आयूप की जगए आपका नीती आयोगा चुका है एक जनवरी 2015 से ठीक है भूमी सुधार के कानुन तो बने परन्तों इनके लागू करने में ठील की गई 1960 और 1970 के दसकों में भारत सरकार ने कई पिकार के किरसी सुधारों की सुरुआद भी किया पैकेज टेकनोलोजी पर आधारी धरित करांती सुध करांती ओपरेशन फ्लेट जैसी किरसी सुधार के लिए कुछ रड़नीतिया आरम की गए परन्तों इसके कानल विकास में कुछ चित्रों तक ही सीमित रहे गई इसलिए 1980 और 1990 की दसकों में ब्यापक भूमी विकास कारकरम शुरू किया गया जो संस्तागा तो तक्निकी सुधार पर आधरी था इस दिसा में इस दिसा में उठाए गई कुछ मत्मून कदरों में सोखा बाड चकवाद आग बीमारी के लिए फसल बीमा के परावधान किसानों को कम दैपर दर पर रेड सुधाय पिदान के अंटे की लिए गिरामीट ब इसे एक तरह से किसान फसता जाता था बहुत बुरी तरह सी किसान फस जाता था यहनके चककर में किसानों के लाब के लिए वहारा सरकार ने किसान केड़ेट कायड और बेक्तिगत दुरगटना भी मायोजना भी सुरू किये इसके इलाबा आकसवाणी और दूरदसन पर किसानों के लिए मौसम की जानकारी के लिए बोलेटिन उक्रिसी कारकरम के सारित की जाते हैं किसानों को बिचौलियों और दलालों की सोसनप से बचाने के लिए नियुंतम सायता मूल यानि की मिनिनियों प्राइज दिया जाता है कुछ मात्पून पसनों के लाब्द है खरीद मूल कोई सरकार घुशना करती है याद रखिए है आपका जो मिनिमम प्राइज होता है यह आपका देखते हैं आप सुसायट के सरकार और तभी आज अगर आप किसी द्यापारी को देते हैं तब आक और पर आपको तीक यह जाद रखिए यह आप देख रहे है ना किरसी में प्योगूने बाले नमीन तक ने की यह आपका टेक्टर यह भी आपका टेक्टर में सीडल की तरह है ठीक है बूदान ग्रामदान महत्मा गांदी ने बिनोबा भावी जिनों ने उनके सत्यागय में सबसे निश्ठावान सत्यागयरई की तरह भाग लिया था को अपना अध्यात में उत्राधिकारी योसित किया था उनकी गांदी जी के ग्राम सुराज के अउधारणा में गहरी आस्था थी गांदी जी की सहाधत के बाद उनके संदेश को लोगों तक पहुंचाने के लिए बिनोबा भावे ने लगबग पूरे देश की पदयात्तरा क एक बाद जब अंध्यदेश के एक गाउं ओचमपली में बोल रहे थे तो कुछ भूमी इन करी गरीब के साथ गरामीडों ने उनके उनसे अपने आर्थिक भरन पोसन के लिए कुछ भूमी बागी बिनोबा भावे ने उनसे तोरंत कोई बादा तो नहीं किया परंतु उनक सरकार से बात करके हैं उनके लिए जमीन मुहार करवा सकते हैं अचानक स्री राम चंद रेड़ी ओट खड़े हुए उन्होंने अस्ती भूमी हिन गरामीनों को अस्ती इकड़ भूमी बाटने की पेस्वस की इसे बूधान के नाम से जाना जाता है बाद में विनोबा भाव से बचने के लिए अपनी भूमी का एक सा दान किया बिनोबा भावी द्वारा सुरूप की गई इस भूधान गरामा अंदोलन को रखती ही इन किरांदी का नाम दिया गया याद रखिए पहले व्यक्ति ही बहुत सहज हुआ करते थे बहुत अच्छे हुआ करते थे आप दूसरे की भी जमीन हड़ापने की कौसिश करने लगेंगी किरसी की राष्टी अद्वयस्था और रोजगार उत्पादन में युगदान की बात कर गया किरसी चित्का तो किरसी वारतिय अद्वयस्था की रेट की हट्टी कई रही है सकल गयरेल उत्पाद में किरसी का किर्सी में किसी भी पिकार की गरावट और प्रगत्ती रोध अर्द विवस्ता की अन्य चेत्रों में गरावट लाएंगे जो समाज के लिए ब्याबक नहितार्थ हैं। किर्सी में किसानों की आय बढ़ जाएगी और किसानों की इस्तिती में सुधार होगा। किर्सी सेक्टर में विश्ती सरुक से करना पड़ रहा है। यह आप देख रहे हैं। यह आपकी 2015 तक की आपके किर्सी का आपका 4.2 उसके बाद 0.2 माइनस में 1.1 आप उद्यों की देखेंगे तू बढ़ता जा रहा है 5.5 फिर 5.9 7.3 सेवाओं का देखेंगे तो इसमें आप देखेंगे यह आखड़े दिये गए। याद रहे हैं। जब भी पेपर देने जाते हैं उस सर्मय के आतिक सर्वेक्षण आप लोग अच्छे से पढ़ लिया करेगा। और आप लोग बजट भी अच्छे से पढ़ लिया करेगा। उससे कोश्य हैं सदीकतर पूंचेने को मिलते हैं। रहसाइने कृवरकों पर साहेकी का कम करने से उतपादन लागत बढ़ रहे हैं। इसके अतरिक किरशी उतपादों पर आयात कर गटाने से भी देश में किरशी पर हानिकारग पिरवाव पढ़ा है। निकित पर पंजी निवस और जिसे के कारण किर्षी में रोजबार गट यहां से ke च alleegर दिखाना फाल्फ सब्सक्राइब करें लेटें लिए, लिएयार, अगरं गाल से यहां सब्सक्राइब रहे, अगर हमारे किसान这 mentally pre भी सध्रोपे किलु सीर契ष अगरू 15 रूपे किलु सब्सक्राइब अगर हमारे देश के जो किसान Speechers rapid इससे और बुरी इस्तिती देखने को मिल रही है बैस वीकन का किरसी पर प्रिभाव की बात करें तो बैस वीकन कोई नहीं कटना नहीं है ओपने वेस काल में भी इस्तिती मौजूद थी 19-20 सतापदी में जब येवरोपय ब्याबारी भारत आए तो समय भी भारतिये मसाली विष्ट के विविन देशों में निर्याद किया जाते थे और दच्चर भारत में खिसानों को इन फसलों को उगाने के लिए फुरोसाद किया जाता था आज भी गरम मसाली भारत में ते निर्याद किया जाने वाली मुख बस्तूओं में सामले बैटी स्काल में अगरेजी ब्यापारी भारत की कबास चित्की और आगसित हुए बारते कबास कु वेटेंड में सूती वस्त उद्द्यव के लिए कच्छे माल के रूमें निर्याद किया गया मैंचेस्टर और लिवरोल में सूतीव वस्त उद्द्यव भारत में पेदा हूने बाली कुस्म की कबास की उपला बंद्रक पर फ़ली-फूरी आपने 1997 में विहार में हुए चम्पारण अंदूलन के बारे में बढ़ा हुगा। याद रह रहे हैं, वही आंदूलन है जिसमें गांदी जी काहपी चरचा रहे है। और गांदी जी यहीं से आप सभल अंदूलन हाना जाता है वारत मेर्का। यहीं से आपके विकास में आए गांदीजी, सब लोग जानना लगी इसकी शुरुआत इसलिए हुई कि इस चेट में किसानों के पर नेल की खेती करने के लिए दबाव डाला गया नेल बेटन की सूती बस तो द्योग के लिए कच्छा माल था, एक किसानों किसान इसलिए बढ़क बढ़के क्योंकि उन्हें अपने उब्योग के लिए अनाज होगाने से मना कर दिया है, याद रखिए आपके किसान क्यों पता है भारत की और अगसर क्यों गई अंग्रेज, और मसालों के लिए, कपड़ों के लिए, यहां तक कहा जाता है कि वहां के जो महराजा, राजा हुगा करते थे बड़े-बड़े घराने, वो भी हमारे यहां के कपड़ों को पहनते थे, इतनी मांग थी हमारे यहां के कपड़ों की, समझ रहे हैं भी देसों में, आज होने के बाद यूद भरती किसी बिस्त के गिसित देसों से इस परता कड़मे में आश मर्ट देकर किन है कि अने क मतलब कि वहां के जो भी किसान हैं उन्हें अधिक सहाहत हो जाती है सरकार की तरफ से और हमारे यहां के किसानों की हालत आप जानते हैं कि पLли補 इज वह अता है तो सरнолог साभ डगाल जाता है or किसानों की शलों देख सकते हैं कि आप मिट्टी की कभी गुडबत्त की चाच होती है और Commission गोर्री सुख़ाई मिलती है, तो आप सोच सकते हैं कि किसान हमारे यां के कितनी बुरी तरह से प्रभावित हैं और अभी लगातार पिछले सालों में आपने दिखा है कितने किसानों ने सुसाइड किया हुए यानि कि आत्मत्या की परेशान होकर ये सागोन के किलॉम का उतक संबर्फन है आज बार्ती किरसी दो राहे पर है बार्ती किरसी को सक्चम और लाबद दायक बनाना है तो सीमान तो चोटी किसानों की स्तिती सुधारने पर जोड देना हुआ हरित किरांथी ने लंबा चोड़ा वाइदा किया परन्तु आज यह कई विबादों से गिरी है यह आरोप लगाया जाता रहा है कि हरित किरांथी के द्वरार रसायनों के अधिक प्रियोग और जल वरतों की सूखने और जब विबता बिलुप्त होने के कारण भूमी का निमनी करण हुआ है आज जीन किरांथी संके सब्द है जिसमें जैनरिक इंजिनरिंग संबले थे आपकी यह आप देखने है विकसे तेवा मिकासिल देशों में कीट नासकों के भारी उप्योग से समदी समस्याइं सामने आ रही है बास्ता में कारवन कारवनी किरसी का आज अधिक पिछलन है क्योंकि यह औरवरक और कीट नासकों जैसे काल कान में निर्मेज दैसायनों के बिना की जाती है इसलिए परयाबड पर इसका नकालात्मत प्रवाव नहीं पड़ता है कुछ अर्थ अर्थियों का यह भी मानना है कि बढ़ती जनस्यान के काल गटते आकार के जुतों पर यदि खाद्यानों की खेती ही होती रही तो भारती किसानों को वविस अंधिकार में है बारत में लगबग आपकी 83.3 करोड लोग लगबग आपकी 25 करोड एक्टर भूमी पर निर्वाड़े इस पेकार एक व्यक्ति किस्ते में औस्तन आदा एक्टर से भी कम किरसी भूमी आती है बारती किसानों को सस्वलतन करना चाहिए और खाद्यानों की स्थान पर कीमती फसले होगानी चाहिए इससे आपनानी अधिक होगी और इसके साथ ही पर्यावण निमनी कर्म में कमी आएगी फलों और उस्तिये पौदों वायो डीजल फसलों जटरोफा और जोजोबा और फूलों और सग्जियों की उगने उगाने के लिए कि चाबल या फिर गन्य में से भाहत कम सिचाइक यावसाकता होती है भारत में जलवाई विवित्त का विविन पकार की केमतDING फसल होगा अगर उप्ययों किया जासकता है एक बात और इस हमारे देश में क्या देखा जैता है कि आपके देखा होगा कि आपके पास आप पसु पालंग भी कर सकते हैं, और भी काम दंदी कर सकते हैं, जिससे क्या होगा कि परिवार की इस्तिती भी सुधर सकती है, और आप सुचेंगे आए भी आप किया अधिक होगी, लेकिन अधिकतर हमारे आके किसान की आएं कि एक ही एकड़, दो ही एकड़ में पूरा पर आएदा होगा, कुछ नहीं, अनाजूं के स्थान पर उच्जमूल की फसलों को उगा कर सस्प्यारों में परिवतन कारत होगा, कि भारत को खाद पदाधों का आयात करना पड़ेगा, 1960 की दसक में इसे एक आपदा की रूम में देखा गया होता, परन्तु यदि हम कीमती फस फसलों के उत्तपात निर्याद करके खाद आयात करते हैं, तो हमें भी चीली जरायल इटली की अवितवस्था का नुशन करेंगे, जो बिवहन ने किरसी उत्पात अपद अप फल, साराव, जेतूं पिसे इसकर भी, निर्याद करके खाद पदात आयात करते हैं, क्या है हम कुछ तेयार हैं, समझते हैं, मतलब इस तरह एका खत्रा भी नहीं लिए उचा, जेनरीक इंजिन बीजों की नई संकर किस्मों का अविश्कार करने हैं, मैं सक्ति साली कूरक की रूम में जाने जाती हैं, आप सोचिए कि अगर आप लोग कोरोना के इस महामारी के टैम, जो सरकार बादा किया अगर थी भी हम जन संक्या को अपनी को तेन साल बैठार के खिला सकते हैं, वो सभी उजागर हो गई, स्वास्त वेवस्ता की आप देखिए कि पूरी स्टिती उजागर हो चुकी है, कोई इंतियाम नहीं हमारे देश में, स्वास्त वेवस्ता में, नेता हमारे चलाते रहते थे ही है, हमारे देश में हो है, समझे रहे हैं, तो कोरोना मा हमारी एक तरह से आप सुची हमारे देश में बहुत कुछ देके भी जा रहा है, एक सीख सबसे बड़ी, कि हमें अपनी अस्पतालों की स्वास्त वेवस्ता पर ध्यान देने की सब्सक्राइब कई चेत्रों में आपको सब्सक्राइब करने की जरुगत है कि इसी अध्याय से समंदित आपके questions दिए गए हैं इने लगाते रहिए और याद रखिए PDF आपकी सभी टलिवराम पर डली हुए है वहां से डाउनलोड करते हैं और अगर टाइम मिलता है तो एक से दो बार इने इस बुक्स को एक बार और पढ़ेंगे आपको पूरा सब कुछ समझ में आ जाएगा मुझे नहीं लगता है कि कोई ऐसा आपको सब्द मिला हो जो आपको समझ में ना है सब नॉर्मल लिखे गए हैं सब अगर आपको इतना भी सब्द अगर समझ में नहीं आते हैं तो और अच्छे ध्याल से पढ़ेंगे क्योंकि आँगे जो टेक्स्ट बुक्स लिखी गई ह हैं आप इस पेसल बुक्स पढ़ेंगे तो उसमें आपको और जाना परेशा नहीं का सामना करना पड़ेगा समझ रहे हैं चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे एंटी एटी बुक्स कप्चा दसबी की संकालीन भारत सेगेंड की नाम से हो आपकी बुक्स है उसी के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे तो इसमें अभी तक आपके चार चेप्टर खतम कर चुके हैं 14 चेप्टर था किर्शी और आज बात करेंगे खनिच तथा ओर्जा संसाधन के बारे में पांच बार चेप्टर ही एक बात आप लोग हमेशा याद रखिए कि अगर आप सेवेल सर्व में आपको प्र syllabus चार जतार चेप्टर है आपको आपको पढ़ते हैं तो आप मुझे नहीं लगता है कि आपको कोई ऐसा सब्द मिले जो आपको समझ में ना है बहुत साधावेड सब्दों में लिखी गे हैवन अपने पिता के साथ दूर के गाउं से गवाड़ी आया वह लोगों के गरों जैसी अजीब चीजों में जाते देखता जो सड़क पर चलती है वह एक रसोई को भी बहुत से घरों के साथ चाते देखता वह आश्चर से अपने पिता से पूछता है कि पिता जी हमारा घर इस पेकार क्यों नहीं चलता जैसा कि उसने गवाड़ी में देखा उसके पिता ने बताया कि यह घर नहीं है यह बस यह आपर गाड़िया है हमारी करों की तरह इटों बापत्थों से नहीं बनी है इन्हें बनाने में लोहा अलूमिनियम जैसी धातूं का प्रियोग किया गया है यह अपने आप नहीं चलते हैं यह इंजिन द्वारा चलित होते हैं और इंजिन को चलाने के लिए उर जाकी आवस्चता होती है हम अपनी रोज मर्या की जिंदिगी में धातू से बनी वेवेन बस्तूं का प्रियोग करते हैं क्या आप अपने घर मैं प्रियोग की जाने वाली धातू से बनी चीजों की सूची बना सकते हैं अपनी धातू हैं कहां से आती हैं आप लोग देख सकते हैं कि चाकू से लेकर कडाई इस तरह कि जो भी आप लोग देखते हैं अपनी देनेक चरया में बना सकते हैं लेकिन आपको मैं बार बार बूलता रहा हूँ कि आपको नहीं बनाना ऐसे इस तरह कि पैक्टीकल करते हुए आपको नहीं बैटना है आपको बस पढ़ना है और निकल जाना है ठीक है याद रखी है और ये एक बात हमेशा याद रखी है सबसे पहले आपकी ये कईवार वंडे एक जाम में या पर नॉर्मल कुष्टेंस पूछ लिया जाता है जनेरल पहले पिरयोग की जाने वाली धातु कोंसी है ताबा हर अपका सब बदागी बात की जा रही है ताम पासार आपने पढ़ा है कि भूपर पटी पितवी की उपली परत बिवेने खनेज्यों की योग से बनी चट्टां से निर्वत है इन खनेज्यों का उपयोग सोधन करके ह इधातुएं निकाली जाती है खनेज हमारे जीवन में अतियनवार पाग है लगबग हर चीज को हम इस्तेमाल करते हैं और एक छोटी स्वी से लेकर एक बड़ी इमारत तक या फिर एक बड़ा जहाज आदी ये सभी खनेज्यों से बनेते हैं रेलवे लाइन, सड़क की पत की भोजन में भी खनेज होते हैं जिसे हम खाते हैं मनुस्त ने विकास की सभी आवस्तक्त्याओं में अपनी जीविका तफा सजावत तिवार वा धार्मिक अनुस्त ठान के लिए खनेज्यों का प्रियों किया है खनेजवा दंतमंजन से एक उज्जवन मुस्कान दंतमंजन आपके दाश साफ करते हैं खुछ अप घर सक खनेज जैसे वसिलिगा हो गया चूना पत्तर ऐलूमिनियम ऑक्साइड वाविवेंड फॉस्पोट फॉस्पेड खनेज सब्चिता में मदद करते हैं फिलोराइड जो दातों को गलने से रोकता है फिलो फिलोराइड नामक्खनेज से पराफ्त होता है अधिकतर दंतमंजन टीटेनियम ऑकसाइड से सफेद बनाये जाते हैं जो कि आपकी रेवुटाइल एलमिनाइट तथा एनाटिज नामक्खनेजियों से पराफ्त होते हैं कुछ दंतमं परियम से पर आप ओढी पीलाफ्ति के बनी होती है अब बताइए कि खनीच कहां पाए जाते हैं आप वेभेने Commission में देखते हैं कहीं आतावे की बात करते रहते हैं कहीं डोमान कहीं षुद्ध कोई पाये जाता हो आप का रजभी खनीच में किसी खास खनीच के लिए फ़ह पदार्तों को खनिज की आप सकता होती है, खनिजों के बिना जीवन पिक्रिया नहीं चल सकती है, या कि भी हमारी कुछ पोष्टिक अग्रोग करके बल 0.3% भाग यही खनिज है, तथा यह इतने मात्पून और गुड़कारी हैं कि इसके बिना हम 99.7% भोज पदार्तों का उ समर्थ होते हैं, आप सुनते नहीं है कि आपसे कहा जाता है कि पालक खाईए, जिससे क्या होगा, आयरन की कमी पूरी होगी, समय रहे हैं, तो आपके लिए भी ही खनिज पदार्त बहुत ही जरूरी होते हैं, खनिज क्या है आके, भो बेग्यानिक के अमसार खनिज एक प्र परकिती में नेक रूपों में बाय जाते हैं, जिसमें कठोर हीरा नर्म चूना तक सम्भली थे, खनेज इतने विवित हैं, यानि कि आप देख सकते हैं कि हीरा एक तरफ सबसे कठोर नर्म जैसे चूना ले सकते हैं, अब चट्टानों के विशे में पढ़ पहले ही पढ़ चट्टाने खनेज के समरूप तक्तों के योगे के हैं, कुछ चट्टाने जैसे चूना पत्तर किवल एक ही खनेज से वनी होते हैं, लेकिन अधिकतर चट्टाने विविन अनपात के अनेक खनेजों का योगे, यग पी 2000 से अधिक खनेजों की पहचान की जा चुकी अभी त लेकिन अधिकतर चट्टानों में किवलकुछी खनिजों की वहतायाद है एक खनिज बिसेस का जो निश्चे तक्तियों का यह हुए उन तक्तियों का निर्माण उस समय के भूतिक बारसानिक परिस्कितियों का पहिडाब है इसके फालसरूप ही खनिजों में विविद रन, पहिए उड़ता, चमक, घरत तथा विवित किष्टल पाये जाते हैं भूविज्ञानिक इनी विशेस्ताओं के आधार पर खनिजों का बरिगी करते हैं इनी का कुवाधार मानते हुए खनिजों का कई भागों में बारते हैं भोगोल विदों बाग भूविज्ञानिकों द्वारा खनिजों काते हैं भूगोल विदो इस्थालाक्तियों की बहतर जानकारी हे तुख खनिज का अध्यान भूविष्ट के एक अंसकिरों में करते हैं भूगोल विदों खनिज संसादनों के विदरन भा खनिज्चियों से सम्दित आर्टि किरियाओं में जाधर बर्येत टेज रहेंगे खनीज भरगी के हैं ए निवनिया पेकाल क्यों जैसे लोहा हो गया ऐस मेगनेज, निकल, कोबाल्ट आदी आलोई खनिज की बात करें तितामा हो गया, सीसा हो गया जैसता अगॉकसाइड आदी बहुमोली खनिज जैसे सौना चानी प्लेटनियम जादी अपस हीरे को भी इसमें रख सकते हैं अधात प्रिक की बात करें तो अ खनिज की उपलब दिता के बारे में हम लोग बात करें तो खनिज कहां पाये जाते हैं कि सामान तक खनिज आयस्क में पाये जाते हैं किसी भी खनिज में अनवयवय या पिर तत्तों के मिसाण या पिर संचैन संचैन ही तो आयस्क सब्द का प्रियोग किया जाता है खनन का आर्थिगमात तभी है जब आयस्क में खनेजों का संचेंट परियाप्न मात्रा में हो खनेजों की खनन की सुगधा इसके निर्माणवा सरजना पर निवर करती है खनन सुगधा इसके मूल को निधारित करता है अता हमारे लिए मूल मुख सेल समूव को समझना अत्यांत आवसक है जिनमें ये खनेज पर निमन सेल समूव में सिपराप्त होते हैं अगने तथा कायंतिक चट्टानों में खनिच, दरारों, जोडों, भेंसों बबीद्रों में मिलते हैं आपको देखने को छोटे जमाव सिराओं की रूम में और बेहर जमाव परत की रूम में भी पाया जाते हैं इनका निर्माण भी अधिकतर उन समय होता है जब एक तरल अथवा गयसी अवस्ता में दरारों के सारे भूपिट की ओर धकेले जाते हैं उपर आते हुए ये ठंडे होकर जम जाते हैं मुक्ता धात्वी खनेज जस्ता तावा जिंक सीचा अधी इसी तरह की सिराओं बस जमाव की रूम में प्राप्त होते हैं अनेक खनेज अवसादी चक्टानों की अनेक खनेज संस्तरों में या पर परतों में पाय जाते हैं अध्यदिक उर्समा वद्दवाव का पैड़ा में आउसादी चक्टानों में दूसरी सेंडी के करेंजियों में जेपसम पोट टास नमक वा सोडिय हम सम लेते हैं इनका अनिमाट विसे इसका सुस्क पिदेशों में वास्वी करेंड के पल सुरू होता है आपने सुना होगा ना कि कोईला हो गया फिर कच्चा तेल हो गया इन्हें बनने में लाकों साल लगते हैं समय रहे हैं यानि कि जैसे सूर हो गया, पानी से बनने बाली गूर जाओगे, फिर बायू से प्राप्त हो जाओगे, क्योंकि ये ऐसे नभी करनी है इस रोत हैं, कि जो जब तक धरती रहेगी, जब तक हमारा रास्तित रहेगा, तक तक बनी रहेगे, कोईला एक समय के बाद कच्छा, ते प्राइस के वाली अपसिष्ट चटाने रहे जाती है, बॉकसाइड का निर्माड इसी पिकार होता है, पाहडियों के आधार तधा गाटी तलकीरेत में, जलोड जमाओ के रूम में भी कुछ खनिच पाये जाते हैं, इन में ब्रया ऐसे खनिच होते हैं, जो जल द्वार घर प्रक्सिद नहीं होते हैं, इन खनिचों में सोना, चांदी, टिन बापलेटी नम प्रमोक हैं, माहसागरिये जल में भी विसाल मात्रा में खनिच पाये जाते हैं, लेकिन इन में से अध्रिकांस के ब्यापक रूप से बिसरत होने के कारण इनकी आर्थिक समाथ सार्थकता क है, आने वाले दुनों में हो सकता है कि इसे भी निकालेंगी सुग्धाफ हो जाए, फिर भी सामान नमक मेगनेशियम ब्रूमाइन, जनत समुदरी जल से ही प्रग्रहित यानि की मिलते हैं, माहसागरिये तली में भी मेगनीच ग्रैंतिकाओं में भी धनी हैं हमारी रेट हॉल, खनन, क्या आप जानते हैं कि भारत में अधिकांस खनिज राष्टी के थे, इसका निस्करप्शन सरकारी अनमती के पश्चाती संभव है, आपने देखा होगा टेंडर डाले जाते हैं, कई प्राइविट कंपनी आप से लेती हैं, या नहीं कि सरकार की अनमती क बगेर आपलो, इन्हें नहीं खुदाई कर सकते हैं, खनन नहीं कर सकते हैं, किन्तु उत्तरपूर भी भारत के अधिकांस जन जाती हैं चेत्रों में खनिजों का स्वामित, ब्यक्तिगतियवा समधायों को पराते हैं, मेगाले में कोईला लोहे अस्क, चूना पत्तर का सुवाई बदचेरा पुझी में कोईले का खनन परिवार के सदस्द्वारा एक लंभी संकीट सुरंग के रूम में किया जाता है, जिसे रेट हॉल खनन कहते हैं, नेशनल ग्रेन ट्रिव्यूनल ने इन किरिया कलाबों को अवेद बोसित किया और सलाय दीकी इसे तुरंत र संसादन मिलते हैं, यागिपी इनका वित्तिरण आसमाने, मौटे तोर पर प्राइदीपी ये चट्टानों में कोईले, धात्वी खनिज अब्रक बाँन अनेक अधात्मी खनिजों के अधिकांस बंदार संचित हैं, प्राइदीप के बश्चिमी और पूरुफ आसमाने, ग उत्तिवी भारत के विस्तत जलूड मैदान आर्तिक भारत के खनिजों से लगबग बिहीन हैं, एविविन्यताएं खनिजों की सरचना में अंतरगिर्ष्त, भूगर्विक सरचना, पिक्रियाओं उसमय के कारण हैं, आईए अवह हम भारत में कुछ प्रमुक खनिजों के व भूमिका निवाते हैं, अता हमां की पूर्टी के लिए अनेक संभव विकल्पों में से चैन करना पड़ता है, ऐसा हो जाने हैं कि बाद यह खनिज निच्छे अधवा भंडार खनान में बरिवर्दित हो जाता है, सबसे कहले हम लोग बात करते हैं, लोई खनिज, लोई ख अच्छा, बड़ी मात्रा में धादविक खनिजों का निर्याद भी करता है, यानि कि हमारी पास इतना है लोई खनिज मिल जाता है, हमारी यह निकलता है, कि हम अपने घरेलों जो भी हमारी मान होती हैं, उसे भी हम लोग पूरा कर लेते हैं, और बाकी के देशों को हम अच्छा, लोई एस्क, आयरन, लोई एस्क एक आधरवुद खनिज, तता उद्धोगिक, उद्धोगिक विकास की रीड है, भारत में लोई एस्क की विपोल संसाधन बिद्धमान है, भारत उचकोटी की लोई एस्क योग्त लोई एस्क में धनि है, मैगनेटाइट सर्व बिसेद रोग से उपयोगी है, हेमेटाइट सरवादिक मात्रोंड दोगिक लोग ऐस्क है, जिसका देखत मात्रा में उपयोग हुआ है, किन्तु इसमें लोहांस की मात्रा मेगनेटाइट की अपिक्छा थोड़ी सी कम होती है, इसमें लोहांस आपका 50-30-60-30-30 तक पाये जा तक बावंद 30-30, तक पावंद 36-30, करणा तक 16-30, जारेगंट 11-30 और अनराजियों में 7-30 देखिए एक समय हमारे यहां खेती कैसी हुआ करती थी एक समय आपने देखा है कि डंडों से खेती होती थी खोद कर फिर आपने देखा है कि लुहा का उतपादन लुहा की उतपती हुई तो लुहा में खोज भी और लुहा हम सब यूज करना लगी तो फिर हम लोगों ने फा प्रियापार में अभी आपने देखा है फैक्टरियों में किस तरह से इसका उपयों भूने लगा है करनडभासा में कुद्रे सब्द का अर्थ होता है गोड़ा करनाटक की पश्टमी घार की सबसे उची चोटी गोड़े के मुख से मिलती जूलती है बैला डीला की पाड़ियां बैल के डील से मिलती जूलती है जिसके कारण इका नाम पढ़ा है अब आपका से कई बार कुश्टन्स बन जाते हैं इंटर्वी में भी पूछ लेते हैं क्या आप सोचिए कि करनाटक की पश्टमी घाट की सबसे उची चोटी जो है यह आपकी इसे क्या कहते हैं पर आपने सुना आओ गया एक बैला डील की गईल बारत में लोई इसके की पेटियों की बात करें तो उडिसा जालखंड पेटी, उडिसा में उचकोटी का हमेटाइट किस्म का लोहा, लोई एसक मयूर वन्यवाब, केंदू जर्ग, जिलों में बादम पहाड, पहाड खदानों से निकाला चालता है, इसी सिफ्ट सन्यद जाल आकन्ड के सिंभूंग, जिले में गुआ, नुवा मुंडी से हमेटाइट केस्क का खनन किया जाता है, पर आप देखते हैं, दुर्ग वस्ता चंदपूर पेटी, या पेटी महराश्त बाद चतिसगड राज्यों के इंतरगत पाई जाती है, चतिसगड के वस्ता जिले में बेला डीला पहाड़ी, सिंकलाल में अती उत्तम कोटी का हमेटाइट लुहा पाया जाता है, जिसमें आप देखेंगे कि इसकी गुडवत्ता की लोहे कि चौदे जमाव मिलते हैं, इसमें इस पात बनाने में आवस्त सर्वसिष्ट बहुती गुड़ बिद्दमाने, इन ख चिक मंगलूर तुम कोरू पेटी, करनाटक की इस पेटी में लोहे अश्क की बेल ब्यहत रासी संचित है, करनाटक में पश्टमी गाट में अवस्तित कुद्दे मुग की खाने सतकती सत नरयात एकाई है, कुद्दे मुग निक्षेव संसार की सबसे बड़े निक्षेवों में से एक माने जाते हैं, लोहे अश्क करदम, रूम में पाइपलाइन द्वारा मंगलूर की निकट एक पतन पर भीजा जाता है, महराष्ट गौा पेटी, या पेटी गौा तथा महराष्ट राज्जी की रजनागी जिले में पिस्तित है, या भी यहां का, लोहा उत्तम प प्रिकार का नहीं है, तदापी इसका दक्चिता से दोवन किया जाता है, मर मगाओ पतन से इसका निर्याद भी किया जाता है, पर आप देखते हैं मैगनीज, मैगनीज मुक रूप से इस पात करी भी निर्माड में परियोग किया जाता है, एक टान इस पात बनाने में लग जबी नए आंग्डे आते हैं, आर्थिक सर्वेक्षण होता है, और जो आपकी बजट आता है, तो इसलिए तो कहा जाता है, कि उस समय आप लोग जो भी नए अपडेट हो रहे हैं, और करेंटे पहर से आप लोग जोड़े रहे हैं, क्योंकि आर्थिक सर्वेक्षण में आप अपको बाकि अंगर आखिया उसमें 2,30 आपको मेंगनीच उत्पादन देखने को मिलेगा यह देख रहे हैं आप भारत हमारा प्यारा यह पाकिस्तान हो गया आपका पड़ोसी यहां आफगारिस्तान प्यों के वाले हिस्ते से लगता है है जम्गु कस्मीर को आपका दो बागोमेर्ट इन्घा रहा है अब देखिए आप लोग यहां आपको देख रहा होगा यह देख रहा है लानटैप की यहां भी देख हैं तो यहां भी देख रहे हैं यहां भी देख रहे हैं इसमें यह लाल है जो चंदपूर यह लुएस के खाने हैं यहां दुरूग, बैलाडीला, गुवा, कैंदजूर, मयूर बंज, इसके बाद आप देखेंगे गुवामिम, आप, मारमागाउ, रत्नागिरी, फिर कुद्दे हैं फिर आप देखेगे की यहां एक देख रहे हां आप लोग यहां kाली रंग में लोइस के निर्यातं पटन ही हो गिए, मंगलोर, पटना, पिशाका पटनम, यहां कगवामिम, यहां आपका यहां से पारादीब यहां से अंग देश हो गए, नाम पुरॉवाला गाट, य ये सभी आपके चेन वॉक्साइड के अब्यक जैसे गया हजारी बार बेवार अजमेर ये आपके क्या हुगया अब्यक अब्प्राइड बारत में उडिसा मैखनीच का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य वर्स 2000 से 2001 में देश के कुल उत्पादन का एक तयाई भाग यहां से प्राप्त हुगा पर आपके आलोवे खनीच बारत में आलोवे खनीच की संचित रासी वा उत्पादन अधिक संतोर जनक नहीं है यह पी भारत में कामे के बंडार वा उत्पादन के रांती रूप से निवन है यानि की कम है धात वर्ट तन और ताप सुचालक होने की कारण तामे का उपयोग मुकता बिजली के तार बनाने इलेक्टोनिक्स और रसायन उत्पयोग में किया जाता है आप लोग देखते होगे ना क चिला भी तामे का मुक्त उत्पादक है राजिस्तान की खेतवी खताने भी आपकी तामे के लिए पिसित है मलाजगंड में तामा खना यह देख रहा है मद्विदिश में आप लोग सुनते है पर आपका बॉक्षैट यागि पी अनेक ऐसकों में अलुमिनयम पहले आता है परन्तु सबसे अधिक ऐलुमिन त्क के लिए जैसी दिहानेगने वाली जैसे दिखने वाली पदा बॉक्षैट से प्रांपर डचना, अलूमिनियम से लिए केटों से समड़़ भ्याप सब्ढ बारत में बॉक्साइड के निचे मुक्ताब को अमर्कंटक यानि कि मत्विदिस पठाग अमर्कंटक पठाग मेहकाल पाड़ी हैं गिलास्पूर कटनी के पठारी चित्रों में देखने को मिलीगा एफ बॉक्साइड उत पादन में राज्यों कांस की बात करें तोड़ी साउ गुजराद 24 पिती सच जहारी खंड़क 9 पिती सच चतिस गड़ापका अठीच अनराज आपके दो पिती सच ठीक है बॉक्साइड खना खदानों का खनान हो रहा है इस तरह से आप जखेंगे उडिसा वारत का सबसे बड़ा बॉक्साइड उत्पादक राज्ये 2016 सब्सक्र समराड नैपोलियम तितिये अपने कपड़ों पर अलूमीनियम से बने खुकुबा बटन पहनना पहनता था तथा अपने खास महमानों को अलूमीनियम से बने बरतनों में बोजन कराता था तथा तथा आम महमानों को सोने बाद चांदी की बरतनों में बोजन परोसा जाता इस गटना के 30 बर्स बाद पेरिश में बेकारियों के पास अलूमिनियम के बर्तन एक आम बात थी आज समझ सकते हैं कि पहले किस तरह से जिन इनका उपयोग होता था आज तो नाव के बराबर आपको देखने को मिलेगा फिर आता है आपका अधात्वी खनेच इसमें अब्वैक अब्वैक एक ऐसा खनेच है जो पिलेटों अधवा पत्रन क्रम में पाय जाता है इसका चादरों में विपार्टन आसानी से हो सकता है ये परते इतनी महीन हो सकते हैं कि इनकी 1000 परते कुछ सेंटीमीटर उचाई में समायत हो सकती है अब्वैक पारदर सी काले हरे लाल पीले अधवा भूरे रंका भी हो सकता है इसकी सरोच पराविद्दू सकती पूर्जा एरास का निम्न गुडांक बिन सवाहन की गुड और उच बोल्टता बॉल्टिज की पिती रोधक रोधिकता के कारण अब्वैक बिद्दूद वा इलेक्टोनिक उद्दोगों में भी प्रयोक्त होने वाले आप रिहार ठनिजों में से एक है इसे आप लोग देखते हैं बिद्दूद और इलेक्टोनिक सामनों में 20 का उपयोग करते हैं अब्वैक के निचे में चोटा नागपुर पठार की उत्तरी पठारी किनारों पर पाए जाते हैं मैंगनिसियम कार्बोनेट से बनी चट्टानों में पाय जाता है या अधिकान साउसाधी चट्टानों में पाय जाता है चूना पत्तर सेमेंट उत्द्व का एक आधार बूद कच्छा माल होता है और लोई पेगलन भी की भंटियों के लिए भी एक अनिवार होता है यह आप करेंगे चूना पत्तर उत्पादन में राज्यों कत्रम मद्विदेश में गया रहे राजिस्थान 21 अब तेलंगरा आठ तमिलाड़ू आठ गुजरात करनाटक 36 गर आंधिश याद रखिए जिस समय आप लोग जाते हैं उस समय करेंट के जो भी आंकड़े हों उससे देख कर जाया करिएगा जब पेपर देने आप जाते हैं उस समय आप लोग अपडेट कर लिया करेंगा यह तो बस आपके लिए समझाने के लिए खानन को घातक उद्योग बनने से रोखने के लिए दर्ड सुरक्षा वी निमय और पर्याबणी यह कानूनों का किरियानमन अनिवयार कर दिया गया है पहले आप देखते थें कि नदी में से आप लोग रेट भी उठाते थी तो कितना उठा लेती थी कोई पावंदी नहीं हुआ करती थी लेकिन आप देखते हैं आप लोग के एक सीमित कर दिया गया है कि इतनी बालू आपको खानी है इससे जाना नहीं करना है तो परियाबाण का भी हमें ख्यार लखना है समझ रहे हैं तरक्की से जाना हमें परियाबाण का भी ख्यार लखने की जरूगत है खननेनिंगे जोकिम खत्रों की बात करें तो क्या आपने कभी खनीकों द्वारा आपके जीवन को सुविधा जैक बनाने के लिए कि ये गए प्रयासों के बारे में सुचा है खनन का खनीकों के स्वास तथा परयाबन पर क्या प्रभापड़ता है खदानों में काम करने वाले सेमिक लगाता है धूल बहानी कारण धूए से में सांस लेते हुए फैंपड़ों सम्मंदी बीमारियों के सिकार हो जाते हैं खदानों की छतों की गरने सैलाबाने जल पिलावित होना कोईली की खदानों में आग लगने आदी खत्रे खदान सेमिकों के लिए अज इस्थाई हैं खदान शेत्रों में खदान की कारण जल संदूसित हो जाते हैं आउस्थिष्ट पदालतों तथा खदानी तरल की मलवी में कि खत्ता लगाने से भूमी बा मिट्टी का आउच्छय हो जाता है और सरजदाओं नदियों का नदियों भी पिदूसर्ण हो जाती हैं कई बार आप सुनते हैं कि कोईले की खान में आग लगने से भी स्पोर्ट हुआ वहां इतने लोगों की मौत हो तो यह भी नुक्सान होता है और आपका जो जल है इसे भी इसे पिदूसर्ण होता है उसके आसपास आप लोग जब जाईए जब वो चल रहा हो तो किस तरह से धूल उड़ती है आपको देखना बंद हो जाएगा या पिर आप लोग जब जाईए कभी आप लोगों को टाइम मिलता है आपके आसपास केशन मसीन हैं वहां के देखे पेड़ पोदों को ये आपके नियूस्पेपरों की कटेंगे हैं इन्हें भी देख सकते हैं अब बात करते हैं खनीज्यों का संदक्चन हम सभी को दो और किर्सी की खनेज निच्छेपों और उनसे निर्मेद पदार्तों पर भारी निर्भर्ता सुप पेक्चित है खना नियूग निच्छेप की कुल रासी आसार तक अंसे अर्ताद घू परबड़ी का एक पितीसत जिन खनेज संसादनों के निर्माड़ वा संदर्ण में लाफों वर्स लगी हैं हम उनका स्थिक्ता से उपयोग कर रहे हैं खनेज निर्माड़ की भूगरविक पिक्रिया इतनी दिमे हैं कि उनके वर्तमान उपयोग की दर की तुल्ला में उनके पुनरवर्ण की दर आपरीमित रूप से थोड़ी है इसलिए खनेज संसादनों संसादन सीमित हैं तथा आनवी नभी करण योग हैं खनेज संब्रदिक खनेज निच्चेप हमारे देश के अत्यदिक मूलवान संबत्ति हैं लेकिन एक अल्ग जीवी हैं आयसके के सतत उत्खनन से लागत बढ़ती है क्योंकि खनेजों के उत्खनन की गहराई बढ़ने के साथ उनकी गुडबत्ता घटती जाती है सीधा यहां कहने का मतलब यह है कि आपके जो भी खनेज हैं फिर चाहे आप लोहा देखिए फिर चाहे आप लोग बाकी का सामन देखिए देखिए लोहा का problem नहीं है लोहा में क्योंकि लोहे को आप लोग एक बार यूज़ कर लेते हैं पर उसे दूसरी बार भी बदल सकते हैं लेकिन कोईला को आप देखिए कच्छे तेल को आप देखिए इसे आप लोग यूज़ कर लेते हैं तो यह पूरी तरह से खतम हो जाता हैं तो इतनी रप्तार से हम लोग चल रहे हैं तो इसकी भरफाई करपाना मुस्किल है आपने खले संसादनों को सुनी जिए उजित एवं सतत पोष्णिये ढंग से प्रयोग करने के लिए एक तालमेल युक्त तर्यास करना होगा निमने कोटी के ऐसों का कम लाखों पर प्रयोग करने के लिए उन्नत परोधगी कीवों का सतत विकास करते रहना होगा दातों को पुना चक्रन, रद्धी दातों का प्रयोग और अन्न पित्ती इस्थानों का उप्योग भविस में हरामारी खनेज संसादनों के सरक्षन की उपाय हैं इन्हें छोड़ी है आप लोगों ने सुना होगा कि आपकी जो रद्दी होती किताबें होती है इन्हें किस से बना Mario नहीं पेड़ों की छलदों से पेड़ काट करेई इन्हें मनाया जाता है तो कहा है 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 कि अमेरिका में एक बार बुक्स छपने के वाद, उसे 7-8 बार बच्ची यूज कर लेते हैं, समझ रहे हैं, और आपकी यहां दिखा होगा कि एक बार आपकी बच्चों को बुक्स दिलाई जाती है, वो एक साल में ही उन्हें बरबाद कर देते हैं, यानि कि उन्हें दूसरा बच्चा पढ़ने उर्जा संसाधन, उर्जा सभी के रिया कलापों के लिए आवसके, खाना पकाने में रोसनी वाताप के लिए गाडियों के संचालन तथा उद्धोहों में, मसीनों के संचालन में उर्जा की आवसकता होती है, उर्जा का उत्पादन इनन खने जैसे कोईला, पैटॉलियम, प्राक्तिक गैस, यूरिनियम तथा बिद्धो से किया जाता है, उजैसन साधनों को परंपरागत तथा गैर परंपरागत साधनों में बरगी कित किया जा सकता है, परंपरागत साधनों में हम देखेंगे तो लकडी हो गया, उपले हो गया, कोईला, पैटॉलियम, प्राक् गेरामीट भारत में लगडवा उपले बहुतायात में प्रेयोग किया जाते हैं, आप लोग देखते हैं, अप दीखतर लोग खाना इसी से बनाते हैं, इसी का उपयूग करते हैं, आप फिर चाहिए आप लोग इंट के भडटे में उपयूग देख लिजें, लगड़ी और उपले का ही प्रयोग करते हैं एक अन्मान के उस्वार गिरामीट घरों में आवस्ट कूज्या का 70-30 से अजिक इन दो साधनों से पराथ हुता है लगड़ी और उपले उपले वही होते हैं जो कंडे करा जाता है कई छेत्रों में जो पसुंगों के गोवर से बनाया जाते हैं जिसे किर्सी में प्रयोग किया जा सकता है अब देखते हैं थाद की बात की जा रही है परामपरागत उर्जा की सरोतों की बात करें तो कोईला बारत में कोईला बहुतायात में पाया जाने वाला जीवास मीदने या देश की उर्जा वस्टक्ताओं का मात्कून भाग किना जैसा कि आप पहले ही जानते हैं कि कुईले का निर्माड पादपदारतों के लाखों परस तक संपीडन से हुआ है इसलिए संपीडन की मात्रा गहराई और दबने के समय की आधार पर कुईला अनेक रूप में फाय जाता है दल दलों में छह होते पात्मों से पीट उत्पन हो पर निम्ने ताप चमता होती है पीट कुईला में लेगनेडाइट एक निम्ने कोटी का भूरा पूला होता है या मुलायम होने के साथ यह आप देख रहे हैं न कुईला खदान का आंत्रिक दरस नमियुक्त होता है लेगनाइट के प्रमों बंदार आपके तमिलाडू में निविली में मिलते हैं और बित्धुत उत्पादन में प्रयोग किया जाते हैं गहराई में दवी तथा अधिकताम मान से सरभावित कुईली को बीटूमीनस कुईला कहा जाता है वाडिज्जे प्रयोग में सरवादिक लोग प्रिया धातू सोधन में उच सैडी के बीटू सोरी 200 लाक वर्स से कुछ अदेख है और दूसरा आपका तरसीरी निच्चिप जो आपका 55 लाक वर्स पुडाने है गौडवाना कुईली जो धातू सोधन कुईला है किप्रमुक संसादन दामोदर घाटी पश्चिम बंगाल और जारकंड में जरिया रानीगन बोकारू में सब्सक्राइब कोईली के जवाँ पाया जाता है याद रखे कि कुईला स्थूल पदार जिसका प्रयोग करने पर भार भीड़ता है क्योंकि यह राक में परिवर्तित हो जाता है इसी कारण भादी उद्दोवों बाता विद्दुद कि रह कोईला चेत्त दवां उसके निक वारा पत्रियोग करने लाएं कि बस्ता भी नहीं है रिधे आपके कोईला स्यित हो गया ठीक है प्लाथ यह डाकर संगयुनु ऑलख फिल चॉब भी ठीक है और यह आप लाइन देख रहा है लाइन टाक की ए एच भी ये प्राक्तिक येस पाइप लाइन होगे गुरुगराम दिल्ली सौनी पत हजारी वाग अंक्ले सर जावुआ विजैनगर आंता औरेया जगदीश पोर ठीक है अब बात करते हैं पैटॉलियूम बारत में कोली की बच्चात ओर्जा का दूसरा प्रमुक साधन पैटॉलियूम या फिक खनिश्टेल है यह ताब बाप विकास के लिए इंधन मसीनों को इस नियक आनिक वी निर्मार उद्योगों उद्योगों को कच्छा माल पिदान करता ह तेल सोधन सालाय संसलेसित वस्त और वरग तथा आसन के रसाइन उद्योगों में एक नोडिय बिंदू का काम करता है बारत में अधिकास पैटॉलियूम की उपस्तिती टर्सरी योग की सेल रसरचनाओं की अवनती अपनती बभरंश टैप में पाई जाती है वलन अपनती गुम्मदों वाले पिदेसों में यह वहां पाई जाता है जहां उद्ध वलन्स की सीश में तेल टैप हुआ होता है तेल धारत धारक परत सरंद चूना पत्थर या पर बालू पत्थर होता है जिसमें इसे तेल प्रभावित हो सकता है मदवती आसरंद परतने तेल को और उ की होने की कारण खनछ के तेल की ऊपर पाहिआ बारत में मुंबई हाई गुजरात और असंख प्रमुक प्यट्टॉलीयम उत्पादक चैत हैं बारत के मानचेत में तीन प्रमुक अपघ्टट यह चैत तेल चेत जन्निक करें अंकलेस व गुजरात का सबसे महत्मूर तेल चेत है असम भारत का सबसे पुराना तेल उतपादक राच है यहां सबसे पहले आपने देखा हुआ सबसे महत्मूर तेल उतपादक राच है यहां कि हम लोग 85-80% अपना जो भी कच्छा तेल उतपाद मतलब उतपादक होता है उसका 85-80% तक हम लोग बाहरी देशों से आयात करते हैं कच्छा तेल फिर उसे हम लोग अपने हां अलग जैसे पैट्वल हो गया गैस हो गई और ड पर आप सुनते हैं प्राक्तिक गैस प्राक्तिक गैस एक मतकों सफ्च उर्जा संधन है जो पैट्वलियों के साथ अतवा अलग भी पाइजाती है इसे उर्जा कि एक साधन के अत्ilt too यिया और ऑच्च्छा जो गया जाता है इसलिए एक बरत्मान सदावधी का इनन है, आप में सुना होगा है कि carbon dioxide सबसे जंदा उत्सरजन होता है प्रचाया आपको इलाले लिए या पर देख लिए diesel, petrol में, तेल में, तो आप कहानी जाथ है कि hydrogen है जो भविस्थ का इनन है, यानि कि इससे ना के बराबर आपका carbon dioxide इसलिए deviation में प्राक्तिक गेस के विसाल भंडार खोजे गया, पश्चिमी तटके साथ मुंबई, हाई और सनित, शेत्रों को खंबात की ठाड़ी में पाए जाने वाले तेल शेत संपूरित करते हैं, अन्डवान में कुबार दूइप समूव में भी मत्पूर शेत हैं, जह अन्डविक चित्रों से जोड़ती है, इस दमनी से भारत के गयस उत्पादन को संभेग मिला, उर्जा वा उर्वरक उद्द्योग प्राक्तिक गयस के प्रयुकता है, गाडियों में तरल इंधनों का संपीरन प्राक्तिक गयस सी एन्जी से पिती स्थापन देश में लोग पर यह हो रहा है, यह आप देख सकते हैं, ओर्जा, ओर्जा सेयन थे यहां के, देख लिए एक बार हम लोग यह लाल कलव में केगा होगे, यह आड़ भी कूर्जा की सुरों थे हैं, यह आपके ताप यह इन्न और हो गया, विजय बाड़ा, आंगे हम लोग इन्ही के बार टाइम टाइम से पानी पीना जरूरी है, दिल्ली फरीदाबाद, नरोरा, लाउद भाटाई, आणडविकूजा, काक्रा पारा, तारापुर, केगा कुलप, कलपक्कम, ठीक है, विद्दुद, आदोने की विद्दुद की इन्नुपियोग इतने ज्यादा विस्तित हैं, कि इसके पिती व्यक्ति उखो को विकास का सूजकांक माना जाता है, विद्दुद मुकता दोपिकार से उत्पन की जाती है, फिर वाही जल से जो हाइड्रो टर्वाइन चला कर, जल विद्दुद उत्पन करता है, आप लोगोंने सुना होगा ना, कि आपके याँ बड़े- गेस को जलाने से भी तरवाइन चला कर, ता विद्दुद उत्पन की जा सकती है, एक बार उत्पन हो जाने के बाद विद्दुद एक जैसी ही होती है, फिर चाहे आपकी चाहे जल की हो, फिर चाहे आपकी किसी हीधन द्वारा उत्पन की जाती है, जो एक नवी करन योग स बारत में एक बहु उद्देशी प्रयोजना है जो विद्धूत उर्जा उत्पन करते हैं जैसे भागड़ानागर, दामोदरघाटी कार्पूरेशन, कोपिली हाइडर प्रयोजना आदी, ता विद्धूत जिसमें कोईला पैटॉलियम प्राक्तिक गैस के प्रयोग से उत्प किया जाता है, क्योंकि इनसे आपका ना के बराबर आपको मिलेगा जो पिदूसंट फिलता है, कारवन डाय उपसाइड हो या फिर बाकी गैसों का उत्पन हो, एक कम ही उत्पन होती हो से, लेकिन आप पैटॉलियम से देखते हैं, कोईला से आप देखते हैं कि इतनी बुर किमते हैं, तथा इनकी संभाव कमी ने भविस में उल्जा अपूर्टी की सुरक्षा किपती अनिश्चिताएं उत्पन कर दी हैं, इसके राष्टी ए अर्दवस्तागरी की विद्धी पर गंबीर पिरफा पड़ते हैं, इसके अतरिक्त जीवास में, इंधनों का प्रयोग गंबीर परयावणी है, समस्याएं उत्पन करता है, अता हनभी कहने योग उर्जा संसाद मुनों, जैसे सूर उर्जा, पवन उर्जा, जवारिय उर्जा, जवेक उर्जा, और आपस्ष्ट पदाल जनेत उर्जा के उप्योग को बहुत जरूरत है, ये उर्जा के गयर पर पर जने लगते हैं उर्जा, तो जब तक हमारी जीवन रहेगा इस तहर्थी पर, तब तक आप सूचिए पानी भी रहेगा, ज़द दिन पानी खतम हो जाए, हबा कतम हो जाए, उस दिन वैसे भी हमारा अस्तित खतम हो जाएगा, तो अब जाना जोर दिया जा रहा है इन्ह कारिकरम भी बनाए गया है आप सोचिए कि धूम में से उर्जा मिले लगी सूर से तो हमारे यहां वैसे भी सूर अच्छी रोसनी पड़ती है तो हमारे यहां आपने सोलर लाइट देखी होगी ना सोलर फ्लेट उन से भी वही है आपका परमाडू अत्वा आडवी कूर्जा परमाडू अत्वा आडवी कूर्जा अड़ू की सरचना को बदलने एक से पराप्त की जाती है जब ऐसा परिवतन किया जाता है तो उस्मा के रोम में काफी उर्जा बिमुप्त होती है और इसका उपयोग बिद्धुत उर्जा उत्पाधन करने में किया जाता है इूरेनि की मात्रा पाई जाती है कि सौर उर्जा भारत एक उफन कटिवंदिये देश है जहां सौर उर्जा दोवन की असीम संभाव में है फोटो वोल्टाइक प्रुद्ध की द्वारा दूप को सीधे विद्धुत में परिवतित किया जाता है बारत में ग्रामीड वा सुदूर च परियाबन स्ट्रक्षन में इवदान देगा और किसे में भी खाल्दी की परियाफ्त आप उठती होगी अभी आपने रीवा में देखा होगा सोलर भार्ग इसी का उधारन है अब कर देखते रहते हैं इस तरह कि आप लोग देखते होंगे गाहों की तरफ सौर उर्जा नागर कुएल से मदुरेई तक अवस्तित है इसके अतरिक कांद पिदेश करनाटा गुजरात केरल महराश और लच्चिदी में भी मात्पून पवन उर्जा फाल में नागर कुएल जैसल में इस देश में पवन उर्जा के प्रभावी प्रयोग के लिए जाने जाते हैं वायो गयस उत्पन की जाती है जैविक पदार्तों के अवगर्टनन से गयस उत्पन होती है जिसकी ताफिया सक्षमता मिट्टी के तेल उपलों वच्चालकोल की अफिक्चा अधिक होती है आकि वायो गया सेयंद नगरबाली का सहीकाजता तथा निजी इस्तर पर लगाये जाते हैं पसुगों को गोबर प्रेयोग करने भालि-सयंत ग्रामीड भारत में गोबर gas plant के नाम से जाने जाते हैं एक किसान को दो बिकार से लावान वीद करते हैं एक उढ़िए की ज्वारी यह उड़ जाता है। जाता है। और टरवाइन गुमती है। उससे आपका विद्धुत उत्पन होती है। क्योंकि बड़ती गहराई के साथ प्रगामी डंग से तप्त होती है। जाहां भी भूत आपिये प्रवन्ता अधिक होती है। वहां उतली गहराईयों पर भी अधिकता अभ्मान पाए जाता है। ऐसे चेत्रों में भूमीगत जल चट्टानों से उस्मा का आउसूसन कर तप्त हो जाती है। या इतना तप्त हो जाता है कि अपित्वी की सतय को और उठता है। और या भाब में परियोगत हो जाता है। इसी भाब का उप्योग तरवाइन को चलाने और विद्धो तुत्पन करने में किया जाता है। भारत में सेक्रों गरम पानी के चस्में हैं जिनका विद्धो तुत्पादन में प्रियोग किया जा सकता है। भूत अब ताफिये उर्जा के दोहन के लिए भारत में दो पर आये गएक परियोजनाय शुरू की गई है। एक हमाचल पिदेश में आप मड़ी करन मनी करन के निकट पारवती गाटी में इस्ते थे थे हैं। उर्जा संसादनों का संरक्षन की बात करें तो आर्थिक विकास के लिए उर्जा एक आधार वूर आवसकता है। राष्टी अर्द्रवस्था के पिदेख सेक्टर पिर चाहिए आपका क्रिसी हो दो परिवान हो वाइडेज जो फिर घरेलू आवसकताओं की पूर्थी के लिए हो। उर्जा के निवेस की आवसकता है। उर्जा की आवसकता इन सभी छेत्रों में पढ़ती है। सुतंता पराप्ती के वश्चात क्रियानवित आर्थिक विकास की परिप्टियों जिनाओं को चालू रखने के लिए उर्जा की बड़ी मात्रा की आवसकता थी। फलसवरूप पूरी देश में उर्जा की सभी प्रिकारों का उपयोग धीरे-दीरे बढ़ रहा है। इस पेष्ट पो में उर्जा की विकास के सततकोष्णिय मारिक के विक्सित करने की तुरंत आवसकता है। हमें उर्जा के सीमे संसादुनों की नियाए संगत ओपयोग के लिए सावधानी पूर्वक पूर वागम अपनाना हुगा। उधारन के लिए एक जागुरूप नांगेरिक के रूम में हमें यातायत के लिए निजी बाहन की अपेक्छा सारविजनिक बाहन का उपयुब करें करके जब प्रयोग ना हो रही हो तो बिजली बंद करके बिद्धु बचत करने वाले उपकरणों की प्रयोग से गैर प्रयोग में देखते हैं तो आप काम हो या ना हो लाइट आपकी ओन रहती है तो उसे बंद करके भी आप यहुदान दे सकते हैं या फिर आप देखते हैं कि आप कहीं ट्रैफिक जाम है तो आप गाड़ी चालू रखते हैं दिखावा करने के लिए तो वहाँ भी भाई ब दोटा ही सही लेकिन एवदान दे सकते हैं तो यह आपका अध्याय पांचवा था खाने तता हुजासन सारण इससे संबन देखते रहिए और टेलीगराम पर एवी पीडियाप आपकी डेली हुई है वहां से डाउनलोड करके इसे पढ़ लीजे ठीक अब अध्याय चाह दे चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे NCEIT कप्छा दस्वी की समगारी भारस सेकेंड के राम से जो आपकी वोक से उसी के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे तो इसमें आपके पांच चेप्टर खितम कर चुके हैं छटबा चेप्टर है हम लोग बात करेंगे बी निर्मार्ट उद्द्यों के बारे में याद रखिए आप लोग अगर सिविल सर्विस या फिर किसी स्टेट पी सीस की तेजारी कर रहे तो आप लोग समय रहते हुए NCEIT को पढ़ लें क्योंकि इनका कोई दूसरा विकल्प नहीं है इन्हें आपको पढ़ना ही है तो क्यों नहीं पहले करते रही है आप लोग कपछा 6 मीजे कक्छा 9 फी की सभी बुक्स हम लोग कपड़ेट कर चुके कपछा 10 फी एक बुक्स लोगतांतरी की राजनीती शेकर्णे के नान जाए यो आपकी बुक्स है उसे भी कवर कर चुके और ए समकाली बारस शेकर्णे इसके बाद पूरी 12 तक आपकी यानि की भारवी तक की सभी बुक्स जो आपके लिए जरूरी है उन्हें करवर करेंगे हैं लोग चलिए हम लोग देखते हैं इस चेप्टर को दीवाली के अउसर पर हरीस अपने माता पिता के साथ बाजार गया उन्होंने उसके लिए कपड़े ततना जूते खरी यानि की मिट्टी के दीव खरी थे हरीस ने देखा कि दुकाने अत्यदिक सामान से भरी थी चीजों को इतनी अधिक मात्रा में देखके रहा है है रान था उसके पिता ने समझाया कि जूते कपड़े चीनी आदी बड़े उद्योगों में मसीनों द्वारा बनाए जाते हैं चोटे उद्योगों में बनाए जाते हैं तो द्वी दीप जैसी चीजें बैक्तिकत तोर पर कारीगरों द्वारा घरेलू उद्योगों में बनाई जाते हैं आप लोग याद रखिए जो भी आपकी N.C.E.R.T. हैं वो इतनी साधान सब्दों में लिखी गई इसरव सब्द के साथ ने पढ़ना है आपको कोई भी ऐसा सब्द नहीं मिलेगा इसमें अगर अच्छे से बढ़ते हैं जो समझ में ना है बस आपको धेयर रख के पढ़ना है कच्छे पदार को मूलवान उत्पाद में परिवर्तित कर अधिक मातरा में वस्तूओं के उत्पादन को वी में आप या पर वस्तू निर्माड कहा जयता है कि आप जानते हैं कि कावल लकडी से चीनी गन्दे से लोह इस-पाथ लोह एकसक से तथा एलूमिनियम बॉक्साइड से निर्मित है क्या आप यभी जानते हैं कि कई किसम के कपड़े ऐसे रेसों से बनते ही जो रेसा उत्द रिचित का मतलब सिधनी है आप लोग लेख सकते हैं इक प्रात्मीक चित होता है जहाँ आप देखेंगे, जैसे फसल ठीक है जैसे आप ले ले लिजे forcément कि प्रात्मीक दुद्यक्षेत में किसे रखेंगे जहां इसका चीणी में बदला जा रहा होगा उसे आप लोग उद्ध्योग कह देते हैं उद्ध्योग धंदा लगा हुआ है उद्ध्योग लगा हुआ है समझे हैं दुधियक कारवों में लगे ब्यक्ति कच्चे माल को परिसकत बस्तूओं में परिवर्दित कर देते हैं इस्टील कार कपड़ा उत्देओं बैकरी तब हम प्रेव पदारतों संबंदी उत्दोगों में लगे सर्मेक इसी बर्ट के अंतरगत आते हैं कि दुधियक चेत की कुछ व्यक्ति से वाय पिदान करने में रोजगार पाते हैं इस सद्ध्याय में दुधियक किर्याओं के इंतरगत बी निर्माड उत्देओं की विशह में पढ़ेंगे याद रखें किर्सी चेत आपका प्रात्मिक चेत में आता है और आप सोचिए उससे कि जो भी ग्यों होता है अगर उससे ब्रेड बनाए जा रहे हैं या विस्केट बनाए जा रहे हैं जो भी हो रहा है जैसे गंडे से आपकी चीनी बनाए जा रही है लकडी से लकडी आप प्रांत्न एक्षेत्त में सामिल होगी और उससे कावेत् बनाए मंगत जातीग arada क्यात्थीक चत्थ त्रोट्पर त्रोटSas Haz dalla vaut, hopes ite नुडषाया पर गे에 कुणा करें, किसी देश की अर्थिक unna-t Avengers रिख रिढेंर की ल कि अजक के ने बने लोगत। की बात करें तो बी निर्माण उद्यूग सामानता विकास की तथा विशेष्ट आर्थिक विकास की रेड़ समझी जाते हैं क्योंकि बी निर्माण उद्यूग ना किवल किरसी के आधुनी की करण्स में सहायक है वर दुतियवा तितियक सेवाओ में रोजगार उपलब्द कर अगर किसी पर हमारी निर्वर्दा को भी कम करता है आप लोग देखते हैं कि दुतियक छेत आपके देश में अगर पिछड़ने का कारण है तो दुतियक छेत पर हम लोगों ने जाना पल नहीं दिया और डारेक्ट हम लोग तितियक छेत पर पहुंच गें तो एक खिरम होत से दुतियक छेत में कम ही जोड़ दिया और डारेक्ट तितियक छेत में पहुंच चुकी है इसलिए रोजगार हमारे यहां जाना कुछ पैदा ही नहीं हो पाए समझे रहे हैं कि मतलब अगर उद्वोग धंदे चल रहे हो तो आप सुचिए हम तरह से रोजगार में लेंग किस्तापना कउदेश भी छेत्रिय आसामानदाओं को कम करता है निर्मित वस्तूओं का निर्यात वड़ेक्ज व्यापार को बढ़ाता है जिससे आपेश्चित विदेशी मंत्रा की प्राक्ती होते हैं विदेश विक्सेत हैं जो कच्छे माल को विविन तसा अधिक मूलमा तयार माल में बिनिमित करते हैं भारत का विकास विविद वासी कुट वहीं विकास में नहीं थे यहां आपको बता दू कि देखिए आप लोग किरसी पर किनको काम करते हुए देखते हैं जो बिल्कुल अनपढ़ है एक तरह ऐसे माल लिजए यह नहीं कह रहा हूँ में कि अगर आप पढ़े लेकिए तो खेती नहीं कर सकते हैं, इसमें कोई दोराया नहीं, लेकिन अधिकतार निरक्षा जो जन्ता है हमारी वही खेती के कामों में लगी रहती है, और सेवाओं के कामों में लगी रहती है, जो काभियात तक अच्छे से पढ़े लेकिन जो मध्यम ब कोई भी देश विक्सित तभी होता है, अब जापान को ले लिए, जापान के पास कच्छा माल नहीं है वहाँ, लेकिन भी विक्सित है, क्योंकि आपने देखा है कच्छा माल वो अन देशों से आयात करता है, उसके बाद उससे विक्सित करके, यानि कि उसे उप्योग मूल निर्वान तयार माल में बदल कर, यानि कुण का निर्वान करके, जैसे आप ले सकते हैं कि उन्होंने क्या मंगाया, आपके आप से एक किलो कच्छत लोहा मंगाया, ठीक है? उन्होंने वहाँ जाके क्या किया कि आप सोचिए कि चापू में बदल कर मतलब उधारत दे रहा हो चापू बदल दे कीलों में आप सोचिए कि मतलब छोटे-छोटे पुर्जे बना कर आपको में दिये अब बहुत से 25 रोपे का कच्चा लोगा होगा उसे बना दिया हजारों रोपे में बदल दिया तो यही तो तफनीकी है एक तरह से आप बिजनिस कहे लिजिए चाहे से इसलिए आप देखते हैं कि जापान सबसे है पिक से 300 में है और सोचिए कि दो बात परवारू हमला भी ज तक नहीं है एक दूसरी के पूरक है उधार अड़ता भारत में किर्सी पराधारीत उद्धों को ने किर्सी पैदावार बड़ोत्तरी को सहत किया यह उद्ध्यों कच्चे माल के लिए किर्सी बनिर्वर है तथा आइन के द्वारा निर्मित उत्पाद जैसे सिचाही के लि जावा मेला अपरतु उत्पादर विक्रिया भी सच्चम हुई यानि कि उत्पादर में भी बड़ोत्तरी हुई है आज बेस्वीकरण के यूंग में हमारे उद्धों को अधिक पितिसपर्दी तथा सच्चम होने की आवसकता है केवल आत्मेरभर ही कापी नहीं है हमारी व उधारन कोई भी हो बस आपको समझ में आना चाहिए समझ रहे हैं मैं तो कहता हूँ उधारन कहीं से भी उठाएए बस आप लोगों को समझ में आ जाना चाहिए किसी भी चक्टर को यहां एक सलसा उधारन आप लेजिए मोबाइल का देखिए चाइनीज पॉंड आपके यह आपका मोबाइल 10,000 का है माल लिए और क्वाल्टी भी उसमें अच्छी नहीं है वही चाइनीज पॉंड आपका 5000 का मिलना है फीचर भी अच्छे हैं उसमें तो आदमी उसे ही खरे देगा एक समय के लिए देशवक्ती ठीक रहती है कि आप सुचें 10 दिन 15 दिन आप देखत ठीक जिनके पास खाने के लिए दो वक्त की रोटी ना हो वो देशवक्ती नहीं दिखा सकते ही इन कामों में समझ रहें आप लोग कि अपने देश की चीज़ें खरीदें अब बात करते हैं घराष्टी एर्थवास्था में उद्वों का युगदान पिछले दो दस्कों से सकल गहरेलू उत्पात में वी निर्माड वो दोग का युगदान 27-35 से 17-35 ही है क्योंकि 10-35 भाग खनेज खनन, गैस बितुद, ऊर्जा का युगदान है भारत की अपेक्षा अन पूर्वी एसे आई देशों में वी निर्माड का युगदान सकल गहरेलू उत्पात का 25-35 पिछले एक दसक से भारतिय वी निर्माड चित में 7-35 पिती वर्ष की दर से बढ़ोत्री हुई है बढ़ोत्री की एदा अंगले दसक में 12-35 अपेक्षा वर्ष 2003 से वी निर्माड चित का अभिकास 9-10 पिती वर्ष की दर से हुआ है और प्योगत सरकारी नीतियों और अंगले एक दसक में अपना लक्ष पूरा कर सकता है इस उद्देश से राठ्टिये वी निर्माड पितीस पर्दा परिच्छा दियानी की नेसमाल और मैनुपैक्चरिंग कॉंपिटेटिवनेस काउंसिल की स्थापना की गया हमारे देश में अब बात करते हैं उद्दोग पूजी सकती के साधन और वाजाराधी की उद्दोग से प्रभावित होती है आपकी याद रखे किट्वमाल की उद्दोग की उद्दोग को चला ले जाए तो मुश्किल है इस सभी कारकों का एक इस्थान पर पाय जाना लगवाओ और संभवाओ क्योंकि आप देखते हैं यहां कछा माल है वहाँ पानी की सुध्या नहीं है पानी की सुध्या है तो वहां सरम सकती नहीं है तो इन तीन चारों को आप सोचें कि एक ही इस्थानों पर सभी कारकों को लाना पूंक मुश्किल ल merciful रहता है। फ़लस्वरूप बीणे बार उद्दयों की स्थापना के लिए वही स्थान उपयुकत है जहां ये कारक उपलव्द अथ्वा जहां इन्हें कम कीमत पर उपलव्द खराया जा सकता है उद्दोगे क्रिया के पैरम होने के साथ नगरीकरण पैरम होता है कभी-कभी उद्दोगों उद्दोग सहरों में या अगर उनके निकट लगाए जाते हैं इस पेकार उद्दोगी करण तथा नगरीकरण साथ-साथ चलते हैं नगर उद्दोगों को वाजायत तत्म सहवाएं जैसे बैंकिंग, भीमा, परिवाहन, सैमे, वित्तिय, सलाय, आदिव उपलब देखराते हैं नगर केंदोद्वार की गई सुविद्याओं से लावानवित कई बार बहुत से उद्दोगों नगरों के आसफासी केंदित हो जाते हैं दूरस्त देशों से व्यापार पड़ा अधारिट थी जैसे मुंबई कोलकाता बच्चन नहीं आदी फईडाम सुरूप कुछ एक नहे नगर उद्धोगिक केंद के रूम में उबरे जो ग्रामीड किरसी बेट भूमी से घिरे थे यह आप देख रहे हैं उद्धो बाजार सं निवे इसका चमाल अत्वा उसकी घठक उत्पादन हो गया भूंबी पूंजी सरम उद्धिमी आवसर चन यह सभी आपके समझ रहे हैं उत्पादक घठक हो गया इनमें सामिल की जाना परिवान कार खाना तेयार माल उत्पाद परिवान फिर बाजार तक इसकी पहुंच प होता है सरकारी नीतियों तथा निपोड सरमेकों की उपलंदता भी उद्धोगों की अवस्कति को परभावित करते हैं याद रखिए उद्धोगों के तहट अगर उद्धोगों की अनुपूल वहां आपका आदर्स दसाय नहीं है तो आप सुचिए कोई भी कंपनी आपके देश में नहीं आए आप ही अपने आपको ले लीजे कि आप उत्व धणदा कोई भी करना चाहेगे तो कहां करना चाहिए जहां आपको सभी तरह की सुगधायों जहां आपको गरहत पीव मिल सकते हो सасти सरमसक्ती भीneys मिल सकती हो सफ़े रहें चलती आप अपने तो करेंगी उद्दोगों की आदर्स अवस्तिती की बात करें तो उस इस्थान पर गच्छा माल पराप्त करने की लागत उत्पाधन की विद्रण की लागत उस इस्थान पर उद्दोगों की स्थापना का नेड़ है उस इस्थान पर उत्पादन की लागत ये सब ही आपकी उद्धो की आदर्स अवस्तिति होती है उद्धों का अगर हम लोग बर्गी केड़ करें यानि कि ने कितने भागों में बाट सकते हैं रोज मरिया की इस्तेमाल की विविन ने उद्धोंगी कुत्पादों की सूची में बनाया जैसे ट्रांजिश्टर, बिली कावलब, बरस्पती देल, सेमेंट, काच का सामान, पैटॉल, मार्चिस, इसकूटर वाहन दवाईयां आ दिया है यदि हम विसे इस मापतन्नों की आधार पर बात करें तो किसी आधारित सूथी बस्त उणि बस्त पट संजरिसम बस्त रबल हिनी, चाय कौफी, बनस्पती तेल उद्धिव आपके किसी आधारिक उद्ध्योगूँ खाने जा आधारिक अगर उद्ध्योग की बात करें तो इसमें लोहा तथा इसपाथ, सेमेंट, ऐलुमिनियम, मसीन, ओजार, तथा पेट्टो रसाइन इसमें सामिले आपके हैं, अगर हम लोग फिर्मोग के भूमिका की आधार पर बात करें, त अधारिक उद्ध्योग, जो उत्पादन उद्ध्योग की सिदेओ के हेतु करते हैं, जैसे वाकचीनी, दंद, मन्यन, कागज, पंके, सिलाई, मसीन, इसमें सामिले आपके हैं, अब हम बात करते हैं, पूझी निवेस के आधार पर अगर बात करें, तो एक लगू उद्ध् अधार निवेस के आधार पर की जाती है, या निवेस मूल समय के साथ बदला है, गया है, वह अरत्मार में अधिक्तम निवेस एक करोर रुपे तक सुईकार किया गया है, अगर स्वामित्य के आधार पर हम लोग बात करें उद्ध्योगों की, तो सार्वजिनक चेत्म में लगे सरकारी एजिंसियों द्वारा पिरवंदीत, तो सा सरकार द्वारा संचालित उद्ध्योग, जैसे भारत हैवी एल्डेक्ट, अलेक्टिकल लिमिट्ड भेल, और इस्टेल अथोर्टी ओप इंडिया लिमिट्ड सेल आधिव, निजी चेत के उद्ध्योग जिनका एक ब्यक्ति की स्वामित में, और उसके द्वारा संचालित अथ्वालोगों की स्वामित में, या उनके द्वारा संचालित, जैसे टिस्को वजाज ऑटो लिमिट्ड दावर उद्ध्योग आधिव, एक तरह से आप कह सकते हैं कि इन पर जो भेल है, इस पर सरकार का कब जा रह प्रियास के चला जाते हैं, वाहल इंडिया लिमिटेड, आप जानते हैं कि जैसे आप सोचिए कि सरकार का भी यूगदान है उसमें, और किसी खास बेक्ती आप समभू का भी देख सकते हैं, उसका भी अगर यूगदान है, जैसे आप किसी भी चीज को ले लिए, अगर जाते हैं, उसमें आपका सरकार का कुछ हिस्सा है, और आपका कुछ हिस्सा है, यानि कि माली जिए 59% सरकार का हो गया, 49% आपका हो गया, तो आप दोनों पार्टर्नर हो गया, ठीक है? सहकारी उद्धिव, जिनका सौमित कच्चे माल की पूर्टी करने वाले उत्पातकों, सिम्खों या पर दोनों के हाथों में होता है, संसादनों का कोस सहयुप्त होता है, तथा लाभानी का विवाजन भी अनुपातिक होता है, जैसे महराष्ट के चीनी उद्धिव, केरल क पर आधारित उद्धिव, इस तरहे की सहकारी उद्धिव है, कच्चे तभा तेयार माल की मात्राव भाहर के आधार पर बाल करें, तो भाहरी उद्धिव, जैसे लोहा इस पात, हलके उद्धिव, जो कम भाहर वाली कच्चे माल का प्रेयोग कर, हलके तेयार माल का उद्ध यह सब्सक्राइब शर्णों से जा है, इसके गीवत ज्र град बात करते हैं अब बाद करते हैं, जीवेद ने किते हैं थी फ़ह को सै क्योंकि इसका उद्धोगी उद्फादर में महत्पून यह उद्धान है, देश का यह अकेला उद्ध्य हुए, जो गच्चे माल से उच्चितम अत्रिक्त मूल उद्फात की संकला में परीफून तथा आग मिरुभर है, एक बात आप लोगों के याद होगा, कि हमारे देश क जो बस्त निर्मार था आजादी से पहने, इतनी महाँ थी कि आप सोचिए कि विदेशों में जो अनराज्यों के राष्टत देख चुआ करते थे, राजा महराजा हुआ करते थे, वो भी हमारे देश के बस्तरों की यानि की बस्त पहनते थे, इतने मतलब फैमस हुआ करते आज हम लोग देखिये किसे स्तिति में पहुँच चुके हैं, समझ रहे हैं तो, तो उस समय हमारे हाँ या तो कारियर अच्छे रहे होंगे, या बस्त अच्छे कारियर ही अच्छे होंगे, जिससे डिजाइन कीजाते होंगे, कि इतने अच्छे फैमस थे कि विदेशी भी अपने कपड़े कि मांग अपते थे अपने यहां की सूती वस्त उद्योग पराचीन महारत में सूती वस्त हास से बकताई और हद करगा बुनाई तक्नीकों से बनाये जाते थे अठारी भी सदापदी के बाद विद्धूतिये करगों काउप्यों होने लगा ओपने वेसिक काल के द्वारान हमारी परमपरगत उद्ध्यों को बावत्धानी हुई क्योंकि हमारे उद्ध्यों इंगलेंड की मसी निर्मित परस्तों से 30 परदा यानि कि इस परदा नहीं कर पाएंगे और याद रखिए आप लोग ही सोचिए कि एक आप अपने खेती के ले लिएजे एक अपने छोटे से हम लोग उधारन को बात करिए हम भारी भं भरकम उधारन को कभी ही नहीं लेंगे इसमें आप ले लीजे कि आपका पड़ोसी है और आप दोनों का एक खेत है आप क्या करते हैं आपके अपने खेत में बैल से जुदाई करते हैं खल बैल से और वो क्या करता है कि टेक्टर से जुदाई कर देता है यानि कि वो अधुनिक जो भी इलक्टोनिक सामान जो भी सामान है यानि कि फिर चाहे आपका टेक्टर है या और इस तरह की कोई उपक इसी तरह आप लेज सकते हैं कि उसे सचाई करने के लिए वो नए नए पंप सैट लिया है और आप वही पुराने जाम आने का करगट नहीं देखते थे कि मतलब बैलों से चलता था उससे सचाई कर रहे हैं तो कौन आगी रहेगा वो आगी रहेगा आप उसके पितियस परदा नहीं कर सकते हैं इसी तरह आप लेज सकते हैं बस्तों में क्या होता है कि कपड़ा बनाने में आप सूचे कि एक मसीन लगी हुई है वो एक गंटे में दस सैड बना के फिक दे रही है। वहीं आप लोग अगर खुद बना रहे हैं सैड उसकी डिजाइन कर रहे हैं तो एक दिन में हो सकता है दो दिन में एक सैड बनें। तो क्या आप लोग उनसे पितीस परदा कर सकते हैं। और याद रखिए उनका सस्ता है। उनका जो कपड़ा है सस्ता मिलेगा बज्याद में। और आपका महेंगा तो कौन करी देगा आपका कोई ने। तो इससे आप लोग पिछड जाएंगे। यहीं हमारा हुगा देश का। रेशा मुत पादन कच्छा रेशा, दुनाई कताई सूथ, बुनाई कपड़ा, रंगाई वा परिश्कित वस्त गार्मेंट, वस्त भी निर्माड़। इस जैसे इस तरह के आप लोग पॉइंट भी याद रख लिया करेंगा, कभी इंटर्विव में भी पूछ लेते हैं, कई बार आपके वंडेग जाब में पूछ लिया जाता है, पहला सफल सूती वस्त होते हो, अठारह सो चंगर में मुंबई में लगाए गया था, पहला स इस जूज रहा था, तथा भारत एंगलेंड के अधीन था, ऐसे में एंगलेंड में कपड़ों की मांग, आपोर्ती ही तुभारती सूतिवस्त उत्यवक को फुरोसाहत मिला, आरंबी आरंबीक वरसों में सूतिवस्त उत्यवक महारात और गुजरात के कपास उत्पादन च किरसी छित का निकट संबन्द, और किसकों और कपास चुनने वालों, गांट बनाने वालों, कताई करने वालों, रंगाई करने वालों, दिजाइन बनाने वालों, पैकेट बनाने वालों, सिलाई करने वालों, को यह है जीविका यानि की रोजगार पिदान करता है, इस उत उद्यों के कारण रसायने के रंजट में इस्टोर और पेकेजिंग सामगरी इंजिनरिंग उद्यों की मांग बढ़ती है फाल स्वरूप इन्हें उद्वों कभी कास होता है यह भी कताई कार महराष्ट गुजरात तमिलाडू में केंद्रित हैं लेकिन सूती रेसम जरी कसीदा कारी आधी में बुनाई की परंपरागत कोसल ओटे जायें देने के बुनाई अत्य देख भी केंद्री के थें बारत में कताई उत्पादिन विस्ट का विस्ट इस्तर का है लेकिन बुना बस्त कम गुडबत्ता वाला यानि कम क्वाइल्टी वाला हुद है क्योंकि यह देश में उत्पादित ओच चिस्तरी ये धागे का अधिक प्रेयों नहीं कर पाता है बुनाई का कार हद करगों और बिद्धुत करगों बामिलों में हुदता है हास से बुनी खादी कुटी रूद्धों की रूम में बुनकरों को उनके घरों में बड़े प्रमाने पर रोजगार कदान कराता है भारत जापान को सूत का निरयाद करता है भारत में बने सूतिवस्त के अनुवायातक देशों की अगर बात करें तो सहिव राज जमेरिका, इंग्लेंड के रूज, प्रान, पूरे भी एउरोपी अदेश, नैपाल, सिंगापूर, स्री लंका और अफीका के देश हैं यानि यह कहने का मतलब है कि जो आपके यहां के सूति बसते हैं उन्हें हम लोग इन देशों को बेंचते हैं, निरयाद करते हैं, ठीक है, सूति रेशे के विस ब्यापार में हमारे देश की भागेदारी कापी महत्कूर भी है, यह कुल अंतराष्टी ब्यापार का लगभग एक चोथाई भाग है, हमारे यहां कताई कारखाने विस इस तर पर विधिसपल्दा कर सकते हैं, और हम जो सूत पैदा करते हैं, उसका उपवोग करने में सच लेकिन बुनाई कताई तथा क्रमन एकाईयां देश में उत्पन किये उच गोटी के दागे का उपयोग नहीं कर पाती है, इस चेत में कुछ ही बड़े और आदूनीक कारखाने तथा अधिक छोटी वाविक्री हुई एकाईयां ही है, जिनका उत्पाना निस्थाईयां वा करता है, कहने का मतलब हैं कि हम लोग कच्छा माल एक तरह से निर्यात कर देते हैं, वहां से आपका बदल देते हैं उसे दूसरे सामानों में उन्हें हम लोग आयात कर लेते हैं, दागा बचासी रूपे पिती किलोगराम की दर से बेंचा जाता है, अगर यह है पकलून की में बेंचा जाए, तो इसी कीमत 800 रूपे पिती किलोगराम है, रेसे से धागा, धागे से कपड़ा, और कपड़े से परिदान बनाने के प्ते चैन्ड पर मूल में बिद्धी होती जाती है, कहने का मतलब आप लोग इस यहाँ छोड़िए, दूद का ले लीजे आप लोग दूद बिद्ध का क्या रहता है, कि आप सोचिए कि आगर आप घर से बेंचते हैं, तो कितने कीद्धे का विक्एगा 30 रोपे, 30-35 रोपे का, और उसे ही आप लोग अगर सोचिए कि आप लोग दुकान पर बैठ के ले जाते हैं, सजा देते हैं दुकान, और डेरी कुल द देते हैं तो उरह 40-45 आराम से विकेगा हूँ कि आप वह सूचे कि आपने दही वे बदल दिया या पर आपने गी में बदल दिया या पर आपने कोई में बदल दिया तो वह महेंगा होता जाएगा इसी तरहे आप लोगा कि कच्चा माल आप जब बेंचते हैं इस बहुत सस्ता बिखता है और आप सुचिए कि इन्हें आप लोग अगर बदल कि उद्ध्यों में उद्ध्यों करके या इनका उद्ध्यों काम करके कई नए उपयोक लाए सामान बना कर अगर बेंचे तो यही जो आपका 85 रुपे के लोग दागा था यह कई रुपे जाना बिकेगा ठीक है इसकी कीमत बढ़ जाएगी यह अगर भी लंबे रेसे वाली खपास के उताद में महत्पूर बिद्धी दर्च की गई तदापी से आयात करने की आयात करने की आवसकता मैसूस की जाती है विसेस्ता बुनाईगी पा अन संबंधी चित्रों में अनेमित बिद्धुतापूर्ती को दूर करने तथा नई मसीनरी के उद्ध्यों किया हो सकता अन समस्याओं में कम सर्मिक उत्पा लगता तथा किंतिम बस्तुत्यों कि से पितीज़द्धा आधिसामिल एक बार आप लोग देख लिए यह हमारा 11 अब आपके जम्मु कस्मीर को दो भागों में बार दिया गया लंता जम्मु कस्मीर तो 28 राजबच्ट को है आपके और आट के अंदर सासी तक्रेश यह आप देख रहे हैं कि काले यह वरद्धा जैसे जलगाउं औरंगाबाद पूरे मॉंबई यह सभी सूधी बस्त के के आगरा, मुर्सी दाबाद, हुगली, हावडा, राजकोट, पोरवंदर, एहम दाबाद, जो आप लोग लाल रंग देख रहा होगा है यह आपके उनिवस्त्रों के कैमरा जैसे भी कालावर, जैपूर, ग्वालियत, आगरा, साजहापूर, गुरुग्राम, पानेपद, ठी और जो आप लोग यह देख रहे हैं न, यह आपके रेसम, बस्त रुद्ध्यों गया, पर बाकूरा, बाकी उपर जाएगी सिरी नगर, अनन्तनाग, बारा मूला, ठीक है, यहाँ आपके पड़ोसी देश है, पाकिस्तान, यहाँ अपगानिस्तान है, पीयो के बाली, इससे हमारा इससे सीमा लगती है, यह आपका चीन, नैपाल, भूटान, बंगलादीज, यह आपका स्री लंका, ठीक है, चली आगे हम बात करते हैं परसन उद्ध्यों के बारे में, भारत परसन बापरसन निर्वीत सामान का सबसे बड़ा उत्पादाग है, तथा बंगलादीज क परश्चा दूत्रा बड़ा निर्या तक भी है, सन 2011 में भारत में लगवक 80 परसन उद्ध्यों थे, इनमें अधिकास पर्षिम बंगल में होगली नदी पर, तरपर, 98 किलो मीटर लंबी और 3 किलो मीटर चोड़ी एक सब्री मिकला में इस्थित्ते सभी, पहला परसन लेकिन 3-4 जूट उत्पादक्षित, पूर्वी पाकिस्तान, 8 जिसे आज आज आप लोग बंगलादेश कहते हैं, इसमें चली है, आप सुचिए कि आपके पास मिले हैं, यानि की कहने का मतलब यह है, उद्धोग जहां कारठाने हैं, वो तो आपके पास रह रहे हैं, लेक का गांदी के समय में, हुगली नदी तट पर इनक्के इस्तित होने के निम्नकारण थे, परसन उत्पादक, छेतरों की निकता, सस्ता जल परिवान, सडक, रेल, बजल परिवान की जाल, कच्चे माल का मिलों तक ले जाने में साहिक होना, कच्चे परसन को संसाधित करने में पिचुजल, पश्चे मंगाल तथा समीबर्ती राज उड़ीशा विहार उत्तरपजी से, सस्का स्रेमिक उपलब्द होना, कोलकाता का एक बड़े नगरिये के अंद के रूम में बैंकिंग, बीमा, जूट के समान के निर्यात के लिए पतन की सुपजाय फिदान करना आदी आप सोचिए यही तो मैं हमें चाहिए किसी उड़े उधन्दे को लगाने के लिए, आप एक तरह से कह सकते हैं यही तो आधारिस्तम है इनके उड़ेव के, समझ रहे हैं आप, तो जो परिस्तिदिया अगर अच्छी तरह से उपलब्द हो जाए तो व्यक्ति वहीं करेगा जाना रोजगार, यानि कि इस तरह के उड़ेव, इस उड़ेव की चुनोतियों में अंतराष्टिय वाजार में किन्तिम बस्तों से और बंगलादेश, बेराजील, फिलिपिन्स, मिच्स, तथा थायलेंड जैसे अन्न देशों में कडीश पल्दा, पितीश पल्दा समिलें यागे भी पर्ट्सन पेक, किंग की अनवार पेयोकिस की सरकारी नीती के कारण इसकी घैलू मांग बड़ी, तता पी मांग बड़ा नहीं तो उत्पाद में वेविताग भी आप सके पर्ट्सन की प्रमोग खरीदार अमेरिका कनाडा घना, साउधी एरव, युनाइटिट के गिणम और और उस्टिलिया हैं, बड़ते बेस्विक परियावन अनकूलन, जैब निमनी करन पदार्थों के लिए विसकी बड़ती जाग रूपता ने पुनाहा जूट उत्पाद चीनी उत्पादन में विस्व में दूसरे नंबर पर हैं, लेकिन आप देखेंगे कि गुड है जो खांड सारी है, इसके उत्पादन में हम लोग पहले स्थान पर हैं, इस उत्पादन में प्युक्त कच्चा माल भारी होता है, और धुलाई में इसमें सुक्रोज की मातरा अगट जाती है, चीनी मिलों का 60-30 तता बिहार में है, या उद्यव मौसमी तता अता सरकारी चेत लिए उपयोगते हैं, क्या आप बता सकते हैं साक्यों, एक बात और हमें सही याद रखिए, कि इसके लिए बहुत बहुत बेहतर मतलब एक पिक्रिया होनी चाहिए, कि आप आप सोचिए गंडे को जितने जल्दी से जल्दी अकर इसके इससे रश निकाल लिया जाए, तो बहुत रहता है, इसलिए कि बहुत जल्दी से बादलने की फिक्रिया होनी चाहिए, यहां मतलब फुर्तीला काह होनी चाहिए, क्यूंकि आप सोचिए और प्रग है, उसमें इतना ही रस इसमें से कम होता जाएगा इतना ही नुफसान होगा तो इसलिए आपने देखा होगा कि गुड़ अगर बनाया जाता है तो खेत के पास ही अपनी एक तरह इसे मतलब अपना उद्योग की तरह काम कर लेते हैं उसे बदलने के लिए ठीक है वहीं आपका लगा लेत जाते हैं उद्यों और गुड़ में बदलन लेते हैं तो इससे क्या होता है फायदा भी होता है कि रस ना उड़िए का मतलब रस भी कम नहीं होगा और बहतर फायदा भी हो जाएगा पिछले कुछ वर्सों से इन मिलों की संख्या दच्ड़ी और पच्च्मी राज्य में व पच्च्चा जादा होती है मतलब एक तरह से आप समझेए कि इस ते फायदा होता है सुक्रोष की मातरा कम होगी तो आप सोची उससे क्या फायदा होगी अपेक्च्चा के ठंडे ठंडी जल वाई हुई गुड़कारी है इसके अतरे इन राच्यों में सहिकारी सम्तियां भ गन्य का समय पर कारखाना ना पहुचना खोई का अधिकतम इस्तेफाल ना करबाना इस्ठेत की कुछ समस्तिया हैं कि अब बात करते हैं खने जादारीत उद्द्दोगों की तो बे उद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् इसी में तो आता है आपका सामिल रहता है समझ रहाए ना तो आपका लोहा दत्हा इस पात उत्तिव एक आधार गूत यानि कि वेसे खुड्ध हो गए क्योंकि आप जानते हैं कि अगर किसी वी उद्ध्युग को बढ़ावा मिला है तो इसमें सबसे बड़ा युगदान लोह कर रहा है आज सोचिए आप लोग खेती एक समय हुआ करती थी डंडे से खोद कर खेती की जाती थी लेकिन आज आप देख रहे हैं कि किस तरह से बदला हुआ और हल टेक्टरों से आप खेती की जाने लगी तो लोहे का सबसे ज़्यादा अपयव तो हो रहा है तो एक तरह से आप कह देते हैं कि यह आधारबूत उद्ध्यों है क्योंकि जो अन सभी भारी हलके और मध्यम उद्ध्यों इनसे बनी मसीनरी पर ही निर्वार रहते हैं विवित्पिकार के इंगिनिरिंग, सामान, निर्मार्ण सामगरी, रक्षा चेकिस्ता, टैलीपॉन, विज्ञानिक को परन और विभिनिव exploding की उबभता बस्तूथ के निर्मार के लिए इस पाद की आवसिता होती हैं इस पाद के उतपदान की तथा खभत को फुरा एक बिश की विकास का पर्वाना माना जाता है लोहा तता इस पात के बारी होते हो क्योंकि इसमें फेवत कच्चा ततन तेयार माल दोनों ही बारी और इस्तूल होते हैं इसके लिए अधिक परिवान लागत की आवसकता होती इस उद्द्यों के लिए लोएस्क, कोकेंग कोल, चूना पत्तर का अनपात लगबग आपता चार अनपाते, दो अनपाते, एक है इस पात को कठोर बनाने के लिए इसमें मैगनेज की कुछ मात्रा की आवसकता होती है इस पार उद्द्यों की आदर्स इस्थाफना कहा होनी चाहिए या याद रखे कि इससे निर्म माल को बार्याद और भोगताओं तो पहुचाने के लिए भी सक्चम परिवान की आवस्तिकता होती है 2016 में भारत 956,00,00 टन इस पात का निर्माड वी निर्माड इस पात का वी निर्माड करसंसार में कच्चा इस पात उत्पादक में तीसरे स्थान पर था यह एस पांज यह लोहें का सबसे वड़ा उत्पादक है इस पात के अधिक उत्पादन के बार चुद्पी 2016 में यह पिती बर्स पिती ब्यक्ती कफद केवल 63 किलोग्राम थी जब कि इस समय ग्रिस समय पिती ब्यक्ती औसत खपद 208 किलोग्राम हो गई है पिती ब्यक्ती में ठीक है याद रखें भारत में कुल इस पात उत्पादन की बात करें तो 2010 में मैंट्रिक 10 की बात करा हूँ आपकी 2016-17 में बढ़कर 101.3 होगी और याद रखें आर्थिन जो सर्विक्षंड हाती है उन्हें देखते रही है समय समय कर पदलती रहती है इस समय भारत में 10 पिरमोग संकलित और देवक तथा बहुत चोटे इस पात सहन थे इस पात इन्रिमाड पिक्रिया की बात करें तो कच्छे माल कारखानों तक परिवान जोगदार बटी लोहे इसके का गलाया जाना चूना पत्थर एवं सहाय खनिच हैं जो इसमें मिलाया जा जाता है आयसके को गर्म करने के लिए कोग का इनन की रूम में इस्तिमाल फर धलवा लुआ तलर पदादों को सांचों में डाला जाता है जिससे धलवा लुआ तेयार होता है इस पात बनाना धलवा लोहे को पुना विला कर ऑक्सी करण द्वारा आउस सुद देता हटा कर तता मेंगनेज निकल कॉमियम मिला कर सुद्ध किया जाता है और धातु को अकर देना इस तरह से रोलिंग पिरिसिंग धलाई और गड़ाई इस तरह से आपका धातु में बदल ले जाता है यह आप देख रहे होंगे यह हैं लुआ उत्पादक राओकिरा बिलाई बुगा पर करती रद्धी इस पाथ पाथ स्पंज आइरन का प्रियो घुख होता है इनमें री-वलार रही होते हैं जिनमें इस पाथ शिल्यों का इस्तिमाल किया जाता है आपकिर्ट या निर्दारित अनिपाद की मिदू मविस्र इस पाथ का उत्पादन करते हैं एक संक्लेद इ कर्तित करने से लेकर इस पात बनाने उसे जालने उसे आखा देने तक कि पिते क्रिया की जाती इसमें सारवनिक खित की लगवग सभी उक्रम अपने इस पात को आप लोगों मालूओने चाहिए कि आपका देस 1947 में आजाद हुआ है यानि कि आपके आजादी से दो वर्स बात चीन को आजादी मिलती है और आज आप देखते हैं कि कई मावलों में हमसे आगी चीन है तो कुछ तो कमी रही हमारी नेतियों के आज हम लोग इसे देख रहे है बारत में चुटा नांगपूर की पठारी चेत में अधिकान सुलोहा तथा इसपात उद्यों के साख एंदर थे इस देश में इस उद्यों के विकास के लिए अधिकानपूर सापिक्चिक परस्तितियां भी है यहन में लोह आसकी की कमलागत उचकोटी के कच्चे माल की नि अधिक देश है यहक्ति हम इनके पूर्ण संभाब का भीकास नहीं कर पाएं इन में निमने कारण है उच्चे लागत तथा कोकिंग कुवेले की सीमें तुबलब देता कम सरमे को उत्पादता उर्जा की अन्यमेद पूर्दी और आभिक्सित अउसल इतना आदी इस पाद दूसरे देश से आयात करते हैं क्या बोला जा रहा है आयात करते हैं यानि कि हम उच्चकोटी का इस पाद दूसरे देशों से खरीदते हैं हमारे यह इतनी सुग्दा नहीं है कि उच्चकोटी काम लोग इस पाद बना रहे हूं हाला कि हमारा कोल इस पाद उत्प और वितास के संसाधनों को नियत करने की आवसकता है यह आप देखता है भारत में भारत चीन में कच्चा इस बाद उत्पा देखिए दोहजार भारत में चीन है यह आपका भारत है 37.3 और यहां देखिए 731 यह आपका उत्पादन टन में है और दोहजार तेरह में 21.3 आट सो बाइस चाच्छी दसमलो पाँच आट सो बाइस दोहजार सोले में 95.6 आट सो आट समलो चाट आप समझेगे कि जमीन आत्मान का परक है समझ रहे हैं कि मतलब चाइना कहां है और हम कितने पीछे हैं कई रैंकिंग अभी आप लोग देख रहे हो आती रहती हैं उसमें भी आपको देखने को मिलता है कि हम लोग बहुत पीछे हैं हकीकळ यही यह सच्चाई आप नहीं मानना है तो आप लोग मने रहे हैं अंदभक्ती में लेकिन अकिकट यही है कि हम लोग चीन से बहुत बिचडते जारे हैं एलूमिनियम पिगलन, भारत में एलूमिनियम पिगलन दूसरा सरवालिक मत्पून धातू सुधन उद्धियोगे, यहल का जंग अवरोधी, उस्मा का सोचालक और लचीला तथा अन्य धातू के मिसरण से अधिकटो बनाया जा सकता है, हवाई जाज बनाने में बरतन तथा त एलूमिनियम पिगलन, सयंत, ओड़ी, सपक्षिम, मंगाल, केरल, उत्तर, पिदिश, 36 गर, महाराथ, तमिलाडू, राज्यों में इस्तित्यार के, यह आपके नाल को पिगालक में पट्टीले मिले, पिगालकों में बॉक्साइड का कच्छे, पदार्थ के रूम में युभ इस्ताफना की दो मात्पूर आवस्ता है, नयमे तूर्जा की आप पूर्ती और कमी कीमत पर कच्छे माल की सुनिष्ट किता, एक तरह से कह सकते हैं कि इस दोनों आधारगूर जरूरते हैं, यहां आप तो देखिए, बॉक्साइड कच्छा माल, बॉक्साइड खनन, पर प प्रगालक इस्तल तक भारी आइस्क का पहुँचना, सोज ताला से केल्सिया मेफ बैटॉलियम कोक, कोईला खान से पिच, और अलूमिनियम प्रगालक, अलूमिनियम प्रगालक, एक पिगली दातु को अलेक्ट्रोलाइट का काम करती है, यह आपका बिंदूत 18,600 पिती टन और ऐस्क के लिए जरूरी रहती है, यह त्यार की, बूल जाओ, अब बात करते हैं, रसाइन उद्देव, बारत में रसाइन उद्देव तेजी से विक्सित हो रहा है, और फैल भी रहा है, इसकी भागेदारी सकल गयरेलू उत्पात में लगबग आपकी तीन पि पिकार की विनिमाड़े काई यह समल लेते हैं आपकी, अकार्वनिक और कार्वनिक दोनों छेत में ती बिद्धी दरज की गई है, अकार्वनिक रसाइनों में सल्फिरी कमल और वरक, किंतिमबस्त, पिलास्टिक, गॉन, रंग, रोगन, डाई, आधी के निर्मान में प्रि प्रियुक्त होने वाली रसाइन, तथा कार्ष्टिक सोड़ा आधी सामिले आपकी, इन उद्धोगों का देश में विस्तित फैला हो है, क्या आप बता सकते हैं कि इसा क्यों है, कार्वनिक रसाइनों में पेट्टॉलियम सामिले, जो किंतिम बस्त, किंतिम रवर, पिलास् पाईया, औसत रसाइनों की बनाने में प्रियुक किया जाते हैं, यह उद्ध्योग तेल सोदन सालाओं या प्रेट्टॉ रसाइन सेयंतों की समीर पेस्थापित यानिकिन की स्थापना की जाती है, रसाइन उद्ध्योग अपने आप में एक बड़ा उप्भोगता भी है, आधार, भूत, रसाइन उद्ध्योग अपने आप में एक बड़ा उप्भोगता भी है, आधार, भूत, रसाइन एक प्रिया द्वारा अनर रसाइन उद्पन करते हैं, जिनका उप्योग उद्धोगी अनुप्योग हो, किरस्ती तथा उप्भोगता पाजारों के लिए कि यह रिख उत्पादों की एक सूची बना सकते हैं, और बरक उद्ध्योग, और बरक उद्ध्योग, नाइट्रोजनी, और बरक मुकतापका इूरिया, फास्पेटिक और बरक, डी एपी, आमोनियम फास्पेट, उमिस्तरित और बरक, जिनमें तीन मुक पोसक और बरक, यह रिखते हैं, और इन्हें आप देखते हैं कि किर्सी चेत में अधिक आप उप्यक किया जाता है, इवडिया हो गया, डी एपी हो गया खाथ, सामझ रहे हैं, आप लोग संते रहते हैं, हरिद किरांती के बश्चात या उत्योग देश के अन्न भागों में फैल गया, खुल औरवर्क उत्पादन का लगभग आपका 40-300 उत्पादन करते हैं, अन्न मात्मों उत्पादन गराज्य में अन्धविदेश उडिशा राजिस्थान, बिहार महराष्ट असंपश्चिम्भंगान, गुवा दिली, मद्विदेश तता करनाटक आपकी सामिन, फिर आता पाई वाई स्थूल कच्चे माल जैसे चूना पत्तर हो गया, सिलिका, जिपसं, आदी के आवसकता होती है, रेल परिवान के अतरिक इसमें कोईला तथा बिद्धुत उर्जा भी उर्जा की आवसकता होती है, इस उडिव की इकाईयां गुजरात में लगाई नहीं, क्यों गुडवत्ता में सुधार के कारण भारत की बड़ी गरहलू, मांग के अतरिक्त पूर्वी एसिया, मद्द पूरू, अपीका और दच्छड एसिया के बाजारों में मांग बड़ी है, या उडिव उतपादन तता निर्यात दोनों की इरोपों में प्रगती पर है, इस उड परिवान के साधन होते हैं, भारत में विवने के अंद्रों पर आपके ट्रक देखेंगे, बसें देखेंगे, कारें देखेंगे, मौटर साइकल, स्कूटर, तीप आया और बहु उपयोगी बाहन भी आपको देखने को मिलेंगे, इसमें मौटर गाड़ी उत्द्यों में य आया जाते हैं, उधारी करण के पक्षात नए और आधुनिक मोडल के बाहनों का बाहजार तथा बाहनों की मान बढ़ी, और जिस्ते इस उद्द्यों में वेसेस का स्कार दो परिया, तथा तीफईया बाहनों में अपारविद्धी देखने को मिली, बढ़त्री देखने को मिली, या उद्द्यों दिल्ली कोडगाव मुंबई, पूरी चेर्ने कोलकाता लखनाव एंदोर हैदरावाद, जमसेत पर बैंगलोर के आसपास आपको देखने को मिलेंगे, फर आपको देखने को मिलेगा सूचना परुद्धी तथा इलेक्टोनिक उद्द्यों, टेलीजन, टेलीफॉन, सेलूलर, टेलीकॉं, टेलीफॉन, एक्ट्यन, रडार, कंप्यूटर, दूर संचार होते हो, के लिए उपयोगी अनेक अनुपकर्ण तक बनाए जाते हैं इसमें, बैंगलोर भारत का की इलेक्टोनिक राध्धानी की रूम में उबरा है, आप मुंबई देखने को मिलेगा, दिल्ली, हैद्रावाद, पूरे, चैन्नाई, कुलकाता और लगनग में भी देखने को मिलेगी, इस उद्ध्योग का सरवाधिक संकेंदर बैंगलोर, नोईडा, मुंबई, चैन्नाई, हैद्रावाद, पूरे में देखने को मिलेगी, या भी पी उद्धोगनों की भारती और दोस्ता की विद्धी बविकास में मत्कून भूमिकार है तता पी इनके द्वारां बढ़ते भूमि, बायू, जल तथा पर्यावण पिदूसर्ण को भी नकारा नहीं जा सकता है उद्ध्योग चार पिदूसर्ण के लिए उत्तर दाई है बा पिदूसर्ण करने वाले उत्दोहों में ताप बिदूतोगरे भी आपका समगिक थे, बायू की दूसर्ण इसने देख रहे हैं, HCl केबल निर्वार्ट पष्चिममंगल में हो रहा है, केबल निर्वार्ट, केबल बंडर्द, अब बात करते हैं बाइू की दूसर्ण, दरभी यह दोनों ही पिकार के कड़ होते हैं जैसे धूली इस्प्रेण कोहासा दुहाइं रसायन वा कागल उद्डियो इंटों के बंटे तेल, सोधन साल आए पिगलन उद्डियो जीवास, मीधन, दर्न और छोटे बड़े कारखाने पिदूसन के नीमों का ओर्गन करते हु इमारतों तथा पूरे परियावन पर दुस्त प्रभाव डालते हैं। यह आपकी याद रखिए जो भुपाल गेस्त राज़ती की बात की जाती है। यहां से आपको एक सीखने को बात मिलती है कि आप सोचिए कि 1984 की बात है। मैं गलब नहीं हूँ तो साइद यही डेट है ना। 1984 बोपाल गेस्त राज़ती। आप सुपचिए जापान में परमाडू हमला हुआ। उसके बाद भी आज आप देखते हैं कि ठीक मगलब इस्तिती पे पहुंच चुका है आपका जापान। और हमारे भौपाल को देखिए कि अभी भी उसका अभी भी आपको देखने को मिलेगा उसका जो परभाव अभी भी एक वहां देखने को मिलेगा भौपाल के स्टिराज़ती का। याद रखिए आपकी 2-3 दिसंबर 1984 की रात में हुई थी, ठीक है? याद रखिए बहु बाल में. एक कुश्चन और इससे बनता रहते हैं, आपका अक्सर आपने देखा होगा की और इंडर्वी में भी पूच लिया जाता है. इसमें निकलने वाली रेसा होने वाली गयस कौन सी थी? M-I-C-MIC या पर इससे मेथाइल आइसो साइनाइट. थीक है याद रखिए. फिर आप बात करते हैं जल्पिदूसन. और देवों द्वारा कार्वनिक और तथा अकार्वनिक अपसिष्ट पदार्थों की नदी में छो कारण कागच, लोगदी, रसायन बस्त, तपना रगाई उत्योग, तेल सोधन, सालाय चमड़ा उत्योग, एलेक्टो प्लेंटिंग उत्योग. आपने सुना होगा कि जो चमड़ा उत्योग एकाईया थी कानदपूर में उसी के कारण सबसे जाना गंगारादी प्रभावित पिदूसित थी, तो उससे अब काफियत तक कंट्रोल किया जा रहा है, तो दूसरी जगह इने सिप्ट किया गया है, जो रंग, अपमार्च, अंब, लवण, भारी धातों में जैसे सीसा पारा की ना सा करुबरग, कार्बन पिलास्टिक और रवण से, किंतिम रसायन आदी जल में बाहित होते हैं, और भारत की मुख अपसिष्ट पदार्थ में, फिलाई, एस, फॉस्पो, जिप्सम और लोहाइच पात की असुदिया भी जल में मिल जाती है, यही आपकी जलकों की दूसित कर देती है, यहां आपकी कुछ प्वाइंट है, यह क्या है, कुछ गार्गाम, मुहाली, नुवेडा, जयफुर, इंदौर, गादी नगर, मॉंबई, पूरे, गुआटी, कॉलकाता, भूमनेशौर, बेसाका प्रणम, हैद्रावार, एबेंगलोर, मैसूर, चन्राई, और थिरू वनंदपुरम, फिर आपका है तापी यह पिदूसन, जब का देखने को होगा, देखिए, याद रखिए, अब जब आप लोग गरम ठंडा किये बिना, और काल खानों से जो गरम जल रहेगा, उसे छोडेंगे, तो आप जो जल में जीवे, जलिये जीव रहते होंगे, उनकी भी मित्यों हो जाती है, उनकी भी मित्यों उड़ी, तो उन अपना ही धर्दी पर हखे जितना की हमारा है, लेकिन बस हम लाजची है, और वो बिचारे सीदे सादे हैं, परमाडू उर्जा सेंतों के अप्षिट, परमाडू सस्त उतपादक, कारकान से कैंसर, जर्म जाद विकार, तथा अकाल पेसो जैसी बीमारियां होती है, मेर्दा अपना है, बर्सा जल के साथ ये पिदूसक जमीन से रिष्टे हुए भूमीगत जल का तक पहुंच जाते हैं, और जल को भी इस तरह से पिदूसक करद देते हैं, पर एक सब्द आप सुनते हैं, धौनी पिदूसक, धौनी पिदूसक इसे खेंड़ता, उत्तेजना ही नही वरन सेरवन आसम, आज सक्चमता, हिदाइगती, रक्त चात, अनिक आइक बिववदायें भी बढ़ती हैं, अंचाही धौनी उत्तेजना मालसिक चिंता का सरोत है, उत्दोगी तरह निर्मार कार्यों कार्खानों में, कि उकर्ण, जनरेटर, लकडी चीने के कार्खाने, गै लकडी का चीने के कार्खाना हो, तो उस तरफ से जो मतलब भहन कर धोनी आती है, या फिर आपका रोड के पास आपका धर है, तो आपकी दिमाद को डिश्टर कर देती है, और आपको बड़ा गुस्ता टाइब का आने लगता है, समझ रहे हैं, तो एक सीमित होती है हर चीच सबकी एक मतलब नीमित मातरा रखी गई है, अब उसमें हेर फिर होगा तो वो पिदूसित हो जाएगी, उससे नुक्सान होने लगईगा, समझ रहे हैं आप लोग, वही है कि खाना था सभी प्रोटीन बगएर खने लेकर आपको एक अच्छा बोजन खाना था, लेकिन आप आपने बाकी देखेंगे आप लोग की बिटामिन भी पूरी तरह से कम कर दिया, और आप बिना बिटामिन सबके खा रहे हैं चीजे, तो क्या फाइदा होगा, कुछ नहीं फाइदा होगा, तो ये इसलिए तो खाया जाता है कि एक सीमित मतलब सभी आपको एक सीमित मातरा म लेना है, और सीमित मातरा में गैस में भी आप सोचिए कि जल में भी एक सीमित मातरा में सभी खनीज मिले रहते हैं, आप लोग जानते हैं कि सभी जल में भी सभी खनीज मिले रहते हैं, लेकि एक सीमित मातरा है, अब उसमें जाना किसी की मातरा बढ़ जाएगी, बिदूस वो तो खराब होई गया, साथ में ये आठ लीटर जल को भी दूसित कर देता है, इसी तरह से कह सकते हैं कि एक आदमी तो डूबा है किसी तयला में, वो अपने साथ आठ को और ले डूबा है, और दोगिक पिदूसर्ण से सौक्ष जल को कैसे बचाया जा सकता है, इसके कुछ सुझाओ दिये गए है, वेवेने पिक्रियावों में जल का नियुनतम उपयोग तथा जल दो या अधिक उतिरोप्तत अवस्तावों में पुनारे चक्रण द्वारा पुना उपयोग किया जाए, या रही करे इसका उपयोग एक से अधिग बार किया जाए, जल की आपूर् जल यानि की संगर्ण यानि की खटा किया जाए, नदियों बातालावों में गरम जल तथा अपसिष्ट पदार्दों को परवावित करने से पहले उनका सोधन यानि की उन्हें सुद्ध करके छोड़ा जाए, ओद्वविक अपसिष्ट का सोधन तीन चर्णों में होता है, याद दरिक साधनों द्वारा पराद्मिक सोधन, इसमें अपसिष्ट पदार्द की चटाई, उनके छोटे-छोटे टुकडे करना, ढखना, तलचट जमाव आधी समिलेत रहता है, दूसरा आपका जविक पिक्रियाओं द्वारा न्दुतियत सोधन, तीसरा जविक रसायन पिक्रियाओं द्वारा देती है सोधन, इसमें अपसिष्ट जल को पुनाचक्रण द्वारा पुनाफरेव योग बनाया जाता है, जहां बोमीगर जल का इस्तर कम है, वहां उद्धों द्वारा इसके अधिक निसकासन पर कानूनी बिक्तिबंध होना चाहिए, बायो में न करने के लिए उप करण होना चाहिए, कारखानओ में कोले के प्रेक्ष्छा तेल यापर गयास के प्रयुकνसी द्वारे के निसकासन में कमी लाया सकती है, आपने देखा होगा कि एक समय ट्रेने होगा करती थी वह कोले से चला करती थी, तो जब वो चालू होती थी, स्पील पकड़ती थी, तब आप देखती थे कि पूरा बादल काला पड़ जाता था उसके दूए से, वहीं आज आज आप देखते हैं डीजल वाली तेरने आ चुकी हैं, इलेक्टोनिक वाली तेरने आ चुकी हैं, उसमें आपको ना के बरावार दुआ देखने को मिलेगा, समझ रह साथ पोषनिये विकास की चुनोटियों के लिए परियावणी संचेत्रा में सेयुक्त आर्थिक विकास की जबूरत है कि आप किसी भी साधन का उपना उपयव करें कि आपकी आने वाली पीडी को वो बचा रहे ऐसा नहीं कि आने वाली PD उससे बंचित हो जाए, आप ही उसका पूरा उभ्यों कर लेए फरीदाबाद में यमना यक्षन पिलान के अंतरगर वहत मल उप्चार सेंथ लगाए गया है तो राष्टी इताब विद्दुदग्रें एंटी पीसी द्वारा दिखाये गया मार्ट भारत में राष्टी इताब विद्दुदग्रें कारपूरसन विद्दुद पिदान करने वाली प्रमुक निगम है इसके पास पर्यावणी पर्यावण प्रबंधन तंत 14001 के लिए ISO प्रमाट पत्र भी है या नेकम प्राक्ति पर्यावण वो संसादन जैसे जल, खनिज, तेल, गयस तताँ इन सर्वेप्चन नीती का हमार्ती भी है तथा इन्हें ध्यान में रखकर ही विद्दु सेंतों की स्थापना करता है ऐसा नेमन उपायद्वाना संभावण आधुनिक्तम तक्नीकों परादाजित उपकरणों का सही उपयूग करके तथा विद्दमान उपकरणों में सुधार करके अधिक्तम राख का इस्तिमाल कर अपसिष्ट पदार्थों का निम्तम उपतार उथपार पारिष्टित की संतोलन बनाये रखने के लिए हरिचेत की सुरक्षा बब्यक्षर ओपन के लिए पेरिद करना तरल अपसिष्ट प्रवंधन राख तिप्त जलिये पुनल चक्रन तथा राख संग्रें प्रवंधन द्वारा पर्यावन की दूसर को कम करना सभी उड़्या संतों का परिष्टित की रूप से मॉनिटर बस समिच्चा करना और ओनलाइन आपड़ों का प्रवंधन करना इसमें आपका सांग्रें यह आपका रामा गुर्णम सेयंत है ठीक है तो इस अध्याय से संबंदी थे आपके कुश्टन्स दिये गए हैं इन्हें भी आप लोग देख लीजिए और पीडियेप आपकी टेलीग्राम पर लीए है वहां से अच्छे से डाउनलोड करके उससे भी आप लोग एक बार पर सकते हैं ठीक है और यार पता है मुझे खुद नहीं पता चलता हैंगी आप लोगों को आकरे इसमें क्या समझाओं क्योंकि इतने सरल सब्दे लिखे गए हैं कि इसमें समझाने लाइक मुझे खुद आप से विल सर्विस की तैयारी के चेत में उत्रे हुए इस्टेट पीसी इसमें तो इतना तो माल लिया जाता है कि आप लोगों को अक्षर तो समझ में आ रहे होगी तब ही आप लोग इस चेत में उत्रे हुए हो परना आप लोग वंडे एक जाम रटने वाला काम ही करने लगते ही। तो मुझे लगता है इतने तो आप लोग समझदार है। चलिए तो हम लोग छट बात ध्याद देख बे due to be साथ्या में मिलते हैं राटी तक आपके 6 चैप्टर पूरी तरह से खतम कर चुके हैं यह लाश्ट चैप्टर है साथ बन आज बात करेंगे राष्टी है अर्द्विवस्था अर्द्विवस्था की जीवन रेखाएं देखेंगे एक बात हमेसा याद रखें अगर आप सिविल सर्विस या फिर किसी स्टे इन से चार बार भी पढ़ सकते हैं जितना जादा पढ़ेंगे उतना बेहतर रहेगा आपके लिए और आप सभी को कौन-कौन सी वोक्स जरूरी है वो सभी मैंने टेलीगराम पर डालती है वहां से डाउनलोड करके अपने पास रख लिजे टेली लोगों को क्या रहता है कि ब्रहम रहता है कि कौन सी पढ़नी है कौन सी नहीं पढ़नी है तो इसलिए पूरी डाल दी गई हुआ किलियर की ठीक है हम अपने पिती दिन के जीवन में बिभिन में सामग्रियों एवं सेवाओं का प्रियों करते हैं इन में से कुछ हमारे पास आसपास उपलब्द होती ह जब कि कुछ अन्य चीजों की जरूरतें दूसरे स्थानों से लाकर पूरी कि जाती है वस्तुएं तथा सेवाओं मांग स्थल से आपूर्ती स्थल तक इस्थल पर अपने आप नहीं पहुंचती है वस्तुएं तथा सेवाओं की आपूर्ती स्थानों से मांग स्थानों त अब पहुँचाते हैं उसे हि हम लोग उन्हें क्या कहते हैं व्यावपारी कहते हैं। अताह देश के एक देश के विकास की गति बस्तों और सेवां के उत्पादन के साथ उँनके एक स्थान से दूसरे स्थान तक वहन की सुभिधा पर निर्वर करता है। इसलिए सक्षम परिवाहन के साधंती बेविका से तु पूर आप देखा होगा कि आप सावन खरी नहीं जाते हैं, दुगा से आप घड़ी यानि कि सक्कर भी खरीते हैं, चीनी खरीते हैं, आप लोग चाय पती इस तरह के जो भी material हो, देखें इसे यह बनता कहीं और है, लेक बीच में आपके बिचवलिया कह देते हैं आप लोग या पर कह देते हैं आप लोग ब्यापारी कह देते हैं इन लेवों को, जो बीच का काम करते हैं, आप तर पहुंचाने कर, बस्तून हो तथा सेवाओं का लाना ले जाना बिदवी के तीन महतून चेत्रों पर, चेत्रो परिवहन के साधनों की अगर हम बात करें तो इस थल इसमें आप पाएंगे शड़क परिवहन हो गया, रेल परिवहन, पाइपलाइन, समझ रहे हैं, पाइपलाइन का मतलब वो है कि आप देखते हैं कि तेल एक देश से दूसरे देश तक या फिर गैस को इस से पाइपलाइन से पहुंचाय जाता है, जल की बात करें तो आंतरिक जल परिवहन और समधरी परिवहन, वायू की बात करें तो घरेलू विमान से वाय, सार्विनिक पिराधिकर, निजी विवान से वाय भी है, और अंतराष्टी विमान से वाय भी आपकी होती रहती है, बहुत समय तक ब्य एक जगह से दूसरी जगह जाने आ जाने में आसानी है दो आप सोची है कि एक समय अमेरिका से हम लोग व्यापार करना बहुत मुश्किल होगा अब आप सोची है हवाई जाजों के द्वारा या फिर आप देखते हैं जलमार्ट द्वारा भी वहां पहुंचा जा सकता है सक्षम बतीब गती वाले परिवहन से आज संसार एक बड़े गाउन में परिवर्टित हो गया है परिवर्टन का यह विकास संचार साधनों की विकास की साहता से ही संभा हो सका है इसलिए परिवहन संचार बव्यापार एक दूसरे के पूरक है एक समय आप लोग देखा करते कि आपको अगर 30-40 किलो मीटर दूर जाना पड़ता था तो बहुत टाइम लगता था और अब इस दूरी को आप लोग एक गंटे में आराम से फार कर देते हैं तो आज हमें ऐसे लगने लगा है कि पूरा विस एक गाउन की तरफ बन चुका है कि जंबन है तब गूम के आ स से जुड़ा हुआ है रेल बायू एव जल परिभान समाचारपत्य रेडियो दूर्वी दूर्दसन सिनेमा इंटरनेट आधी इसके सामाजी कार्थिक विकास में अनेक विकास से सहायक भी है इस्थानिये इस्थानिक से लेकर अंतराक्ष्ठी इस तरिये व्याबान है और हमारे जीवन को संब्रिद किया है और आराम दायक जीवन के लिए सुबिधाय भी और साधनों में भी बड़ोते किया इस अध्यार में आप पढ़ेंगे कि किस पेकार आधुनिक संचार तथा परिवहन के साधन हमारे देश और इसकी आधुनिक अर्थिवस्ता को संचालित करते हैं अताहा यह इस परश्टे की सखन बसक्चम परिवहन का जाल तथा संचार के साधन आजविस राष्ट वाइस्थानिये ब्यापारी दू पूरु अपेक्चित हैं परिवहन ट्रांसपोर्ट सबसे पहले बात करते हैं इस्तल परिवहन भारत विस्त के सरबादिक सड करेंट आपकेड़े आते हैं उनसे भी आप लोग जुड़े रहें करेंट से इसलिए तो आप से कहा जाता है कि एक न्यूच पेपर आप लोग पढ़ते रहें कम से गम हो भारत में सड़क परिवहन रेल परिवहन से पहले प्याराम हुआ निर्मार्ट विवस्था में को कि निर्मार्ट लगद बहुत कम है अब एक चाकित उबर खावर्डवा फिचन भू भागों पर सड़के मना जा सकती हैं लेकिन आप देखते हैं लेकिन लेकिन आप देखते हैं पूरी संतल जमीन बनानी परते हैं उसके बाद ही इसका निर्बार किया जाता है रेलवे प्रवर्ता तथा पहाडी चित्रों में भी सड़के निर्मित की जा सकती हैं, अफ्यक्चाक्रिट कम बैक्तियों, कम दूरी वा कम बस्तुओं के परिवान में सड़क मिध वैई हैं, यह घर-घर सेवाय उपलब विकरवाता है, तथा सामान चड़ाने वा उतारने की लागत सड़क परिवान अनुपरिवान सादनों के उपयों में एकडी के रूम में भी कारिकता है, जैसे सड़क रेलबे स्टेशन बायू बासमुद्री पतनों को जोड़ती है, अब आप सोची है कि आपको कोई दलेवरी करना है, यानि कि गाउं गाउं पहुंचाना है, तो हर ग छह बारगों में भर्गी कित किया गया है, तो राष्टी है राजमारगों के मांचित देखें, पेजन सड़कों की मत्पून बहुंचा बताने, पहले आपकी स्वैडरेम चत्तुर्भोज महा राजमारग, भारव सरकार ने दिल्ली, कोलकाता, चैन्ने, मुंबई, बाद द चैन्ने, मुंबई, इन्चार सहरों को जोड़ता है, चत्रभोज, इसलिए गयते हैं, इस परियोजना के देखें, दो गल्यारे पिस्तावे थे, पिथम आपका उत्तरदच्छन गल्यारा, जो स्रीनेगर को कन्याकुमारी से जोड़ता है, और दूती है जो आपका पूर प योजना भारा सरकार निराश्टी है, राजमार्ग परादिकान के अधिकाल चित में है, याद रखें, इसे भी याद रखना है, किसके अंतरगत है, राश्टी है राजमार्ग परादिकान, पर आपका राश्टी है राजमार्ग, राश्टी है राजमार्ग देश के दूरस जोड़ते हैं एक पर आत्मिक सड़कतन थे हैं जिनका निर्माड बार रख रखाओ केंद्रिय लोख निर्माड पिभाग यानि की CPWD के अधिकाल चित में आता है अनेक प्रमुक राष्टिये राजमा कुफ्तर सिदर्चेड और पूरवक से बश्चिम दिशाओं में फैले ह हुआ है दिली वा अमिर्सर की मद्द इतियासिक सेशासूरी मारग राष्टिये राजमार संख्या एक के नम से जाना जाता है यह आपका बहुत पुराना मारग है दिली वा-अमिर्सर की मद्द जो फैला हुआ है यह आका एनेच फ़र्ट है एह आहमदाबाद बढ़ोद दुद मार्ण। फिर आपके राजीUD मार्ण। राज़ों की राजधानियों को जिला मुख्छालैवéo से जोडने वाली हैं। सड़खें राज राज्यराजं। कहलाती हैं। राज्य तथा केंदसासे चित्नों में इनकी तो निर्वाड का दायत राज कि सारुजनिक निर्वाड विभाग यानि कि PWD का होता है फिर आपके आते हैं जिलाबाइग इस सड़के जिले की विभेन पिसास ने केंदों को जिला मुख्याले से जोड़ती है इन सड़कों की विवस्ता का उत्तरदायत जिलापरिशत का होत उसके बाद आप देखतें कि कोलकाता उसके बाद इर्व दिल्ली है ठीक है उसके बाद उत्तरदच्छन गल्यारा देखें कि उत्तरदच्छन गल्यारा एक कन्या कुमारी से लेकर उत्तरदच्छन गल्यारा आपका यहां यह जाता है स्रीनगर तक ठीक है पूरा पर्षिन गल्या यह आप देख रहे होंगे पूर बंदर से यह आप जा रहा है सिल्चर तक राष्टी राजमारक संख्या पांच यह आपकी एक हो गई पंदर है ठीक है बागी देख लेना इसमें आगे पता है हम लोगों ने बात की अभी आपके पूरी तरह से इनके बारे में कि कौन कहां तक यह आप देख रहा होगा यह आपका है जो राष्टी राजमारक संख्या पांच यह आपका देख रहा है पांच तो इन्हें अच्छे से आप लोग आपके जीएस में अभी हमने जो किरन सामान गयां की खतम की हुई है उसमें आपका बताया गया है विस्ताज से कौन सा कहां तक जाता है फर्ष्ट कहां तक जाता है फर्ष्ट कहां तक जाता है सेकेंड कहां तक जाता है तो उसमें भी आ दिकास को business pro, साहन दीना है, इन परियुजनाओं के कुछ business फ्राउधान है, जिनमें देश के पिदेख सहल से पक्की सड़कें, बे सड़कें जिन पर वर्ट बहान चल सकें, द्वार जोड़ना होता है, सीमान सड़कें, उपयोग सड़कों के यतरिक्त भारा सरकार प्राधीकर्ण के दिन, सीमा सड़क संगठन है, जो देश की सीमान चित्रों में सड़कों का निर्मारवाण की देखरेक करता है, यह संगठन 1906 में बनाए गया है, जिसका कार उत्तर दता उत्तर पूल भी चित्र सड़कने में पयाँक्त पदायातार पर भी चट्ची बापकी सड़कों में वर्गिक्त किया जाता है, पक्की सड़कें सेमेंन कंक्रेट बा तार्कोल द्वाराम बनाए जाती है, यह 12-е- ono, और जिसका सड़कें होती है, कच्ची सड़कें बरसा रितू में अनुप्रों म होती है अब समस्क्राइब किस तरह से बनाए गया है देखिए कितना मुस्किल उबा हो गया है यह आपका उत्रिपुर्वी सीमा सड़क पर याता है अर्णा चलती इसमें विवस्था की गई है इसमें क्या होता है कि बता है आपको भारसरकार के द्वारा प्रादिकर्ण जो आपका आप सोची कि जहां मारी सामरी की स्थिति यानि कि आप सोची चाहिना का बॉर्डर है पाकिस्तान का बॉर्डर है प्र जाए आपका नेपाल बंगला देश नहीं भी हो तो इस तरह की सड़कें वहां बनाई जाती है और यह आपकी जो भारसरकार पर आधी करिण के अधन है रेल परिवान ठानेक कारियों में साइक जैसे ब्यापार मर्ती त्यात्रह लंबी दूरी तब समान समान का परिवान आती एक प्रमुक परिवान के साधन के अतरिक्त पिछले 150 बलसों से भी अधीक समय से भारतीय रेल एक मात्कूर समर्वयक के रूम में भी जानी जाती है भारतिय रेल देश की अध्वयस्ता उत्द्योगों बक्रिसी के तीब गती से विकात के लिए भी उत्तर दाई है इस तरह के पॉइंट जो हुगा करें उन्हें भी याद रखती चाहिए भारतिय रेल परिवान देश का सरवाधिक बड़ा सारगनेक छित का पराधी क देश की पहली रेल 1903 में मुंबई और थाड़ी के मद्द चला गई थी आपकी 34 किलोमीटर की दूरी तै करती थी याद रखना 1903 भारतिय रेल परिवान को सोले नहीं है आपके 18 पिखनों यानि की जोनों में विवाजित किया गया है करेंट में बात करा हूं 2020 की ठीक है या देश में रेल परिवान के वितरण को प्रवावित करने वाले कारकों में भू आक्रिती आक्तिक आर्थिक पिसास की ये कारक पिरमों के उत्री मैदान अपनी विस्तत सम्तल भूमी सगन जलसंक्या गनत संपन केसी वा पिच्छो संसादनों के कारण रेल परिवान के विकास बाविंदी में सहायक रहा है यगी पी आसंक नदियों के विस्तत जलमार्गों वा पुलों के निर्मार में भी कुछ बादा है आई है प्राधी पी भारत में रेलमार्ग उबर खाबर वाली चित्रों चोटी पाड़ियों और सुरंगों आधी से उकर उजरते हैं हिमालई परवक्षित में चित्भी दुल्लव उच्चावच विरल जन संक्या दथा आतिक अफसरों की कमी के कारण रेलवे लाइन की निर्मार में पितीकूल परिस्तितियां उत्पन करता है इसी पिकार पश्चमी राजिस्तान गुजरात के दल ली भागों में मदव देश के बंच्चेत चतीजगर उड़ी सावा जहार करने में रेल लाइन निर्मार करना कटे नहीं लेकिन अब हर जगय लगवग पहुंच चुकी है सहाद्री और से सनिज्य चेत को भी घाट या अक्रदर्नों के द्वारा ही पार करना पाना संभव है कुछ बर्स पहले भारत के मात्कूर आर्टिक चेत में पश्चमी तट के साथ कॉंकर्ड रेलवे के विकास नहीं या नेत्यात्र वस्तुओं के आवगवन को सुविधाजनक बनाया है यागिपी यहां असक के समस्यां थी जैसे भूज, खलन और तथा किसी-किसी भाग में रेलवे ट्रेक का धसनादी इस तरह की समस्यां देखी जाती थी आधराष्टी वस्ता में परिवाण के अन सभी साथुनों की ब्याक्षा रेल परिवाण फिर्मूफ़ वहा है क्योंकि यह सस्ता भी है, यागिपी रेल परिवाण समस्यां से मुक्त नहीं, बहुwsती यात्तरी विनाट्र के टेयात्र करते हैं, रेल समपत्ती की हानी तत्ह चोरी जैसे समझाय भी पूर्था समाप्त नहीं हुए जल्जीर खिंच कर या तरी कहीं भी अनावसक रोग से गाड़ी रोगती है जिससे रेलवे को भारी हानी उटानी पड़ती है जड़ा सोचिए हम अपने रेल गाड़ीों को निर्धाय समाप को चलने से कैसी मदद कर सकते हैं आप सोचिए कि हम लोग प्राइवेट को दे देते हैं प्राइवेट हाथों में दे देते हैं किसी चीज़ को तो बहुतर सुगिदा मिलने लगती है क्योंकि उनका एक अच्छे से आय होती है आय होगी तब ही तो आप सोचिए कि हर तरह से मरम्मत की जा सकती है उनकी और एक प्राइवेट के हाथों में रहती ही तो जिम्मेदारियां रहती है उसकी किस समय पर पहुंचने चाहिए बनना ऐसा हो जाएगा बनना मुआप जा देना पड़ेगा इस तरह की सुगदाय हो जाती तो इससे भी क्या होता है कि उन्हें भी थोड़ा जल्दी करना पड़ता है और आप सोचिए कि जिम्मेदारी हो किसी पर तो वो बहतर काम करता है उसको अब बना जिम्मेदारी की छोड़ दीजिए कि चलते रही है चलते रही है मालू चला कि आज ट्रेन में बैठी दो दिन बात पहुँच रहे हैं हम लोग रास्ता है दस गहंटे का अलग रहा है पचास गहंटे तो इस तरह की समस्या भी देखी जाती है बड़ी लाइन गेज मीटर में रूट होगा है बाहर यह बदलते रहते हैं इसके लिए जादर टेंसन मत लीजे इना जब भी आप लोग पेपल देने जा रहे हूं उस समय आप लोग करेंट से जोड कर देख लिया करिए बड़ी लाइन आपकी 1.666 मीटर मीटर लाइन की बात करने को एक मीटर छोटी लाइन आपकी 0.762 मीटर में आपकी रहती है ठीक है पाइपलाइन भारत की परिवान मंचित पर पाइपलाइन एक नया परिवान का साधन है पहले पाइपलाइन का उपयूग सहरों वागद्धुमों में पानी पहुंचाने ही तू होता था आज इसका प्रियोग कच्छा तील पर टॉल उतपाद तथा तेल से प्राक् परिवर्टित कर पाइपलाइन द्वारा ले जाये जाता है सुदूर आंतरिक भागों में इस्तिव सोधन सालैं जैसे बरवनी मत्वरा हो गया पानी पत तथा गयस पराधारित और वर्वर्ट कारखानों की रज़िस्ताफना पाइपलाइनों के जैल के कारण ही संबभ हो हो पाइए पाइपलाइन पिछाने की पैरंबीक लागत अधिक है लेकिन इसको चलाने की लागत नहीं उठतформ है आपकी एक बार पाइपलाइन डाल देते हैं इसके बाद हजारों साल के लिए हम लोग फुर्सत हो जाते हैं समझ रहें तो फिर उसके बाद खर्च ना के बराबर होते हैं वहनां अंतरंट देरी तुथा हानिया इसमें लगबर नहीं होती हैं क्योंकि इसमें टैफिक का कोई मामला ही नहीं रहता है बरसाद हो मौसम कैसा भी हो यह अपना काम करता रहते हैं देश में पाइबलाइन परिवान के तीन प्रमुक जाल हैं उपरी एसम के तेलचेत से गवाटी बरोनी बाइलावाद के राश्ते कानपोर उत्तरपिज़ देश तक इसकी एक साखा बरोनी से राजबंद होकर हल्दिया तक है दूसरी राजबंद से मोरी गिराम तक तथा गवाटी से सिल्ली गुडी तक बिस्तत है पर गुजरात में सलाया से बीरम गाओं मत्रा दिल्ली बसौनीपत की राश्ते पंजाब में जलंदर तक इसकी अन साखाएं बरोद्रा की निकट कोईली चक्सू बा अन इस्थानों से जोड़ती है गेर्स पाइपलाइन गुजरात में हजीरा को उत्तर पिदेश में जगदीश पोसे मिलाती है या मत्रतिश की विजैपूर के रास्ते उकर जाती है इसकी साखाएं राजिस्थान में कोटा उत्तर पिदेश के साह जापूर बवरालावा अन इस्थानों पर भी फेली हुई है यह आप देख रहे होंगी क्या है रेल मार गये है जम्मू कस्मीर बाती देखते रही है आप लगवग आपकी हर जगह में पहुंच गई है आप कैसा कोई भी ऐसी जगह नहीं ह देखने को नहीं मिलती थी लेकिन अब आपकी हर जगह देखते हैं कर्णिया कुमारी से लेकर ऊपर आप देखते हैं जम्मू कस्मीर तक सब जगह पहली हुई है ठीक है यहां राज गुजरास से देख सकते हैं लान्रिया बागी यहां तक देखते हैं धन्गोरी यानि के अबडा चलती देखतर ठीक है जल परिवहन की बात करें हम लोग तो भारत के लोग प्राचीन काल से समुत्री आक्तराई करते रहें याद रखी जल परिवहन आज की बात नहीं है यह प्राचीन बात त्यानी की आप समझ सकते हैं कि अडपा सब बता के आसपास से ही आपको बिदेशियों से व्यापार करने के साख्च प्राफ्ट होने लगते हैं इसके नाविकों ने दूर तथा पास के चेत्रों में भालतिय संस्किती बाव्यापार को फेला है जल परिवहन परिवहन का सबसे सस्ता सादन है यह अद्रखीर सबसे रेलवे से भी यह सत्ता है यह भारी वाइस थूल का अवस्तून होने में अनकूल है यह परिवहन सादनों में उर्जा सच्चम तता परियावन अनकूल है बारत में अन्ता इस्था लिए 900 चालन जलमार्ग पंद 14,500 किलोमीटर लंबा है इसमें केवल 5,685 किलोमीटर मार्ग ही मसीरी के नोकाओं द्वार निम ने जलमार्गों को भारत सरक्या दोरा राष्टी जलमार्ग होसित किया है हल्दिया तता इलाबाद के मद्द गंगा जलमार्ग जो 1620 किलोमीटर लंबा है इसे आपका नौगम में जलमार्ग संख्या एक दीगा गया नाम सदियावा धूरी धूबरी के मद्द 891 किलो चंप कारा नहर जो 205 किलोमीटर है एक नौगम जलमार्ग संख्या तीन का आगया है काकी नाड़ा और पदुचेरी नहर एक टेच के साथ साथ गोदाबरी और कृष्णानदी का विश्यस दिस्तार एक आपका 1078 किलोमीटर है एक राष्टी जलमार्ग आपका चार के नाम स से जाना जाता है इसी माताई नदी महानदी के डेल्टा चैनल और ब्रह्मणी नदी और पूर्वी तकिये नहर की सासत ब्रह्मणी नदी की विश्यस दिस्तार है ये 588 किलोमीटर है राष्टी जलमार्ग संख्या पाँच कहा जाते हैं से कुछ अनंतर जली जलमार्ग भी ह जिंपर परिवाहन होता है इसमें मांडवी जुआरी कंबर जुआ संदर्वन बराक किरल का पश्चिजल समय लें इन सब के अतरिक्त विदेशी ब्यापार भारतीय तट पर इस्तित पतनों द्वारा किया जाता है देश का पंचानव पितिसत ब्यापार मुद्रा रूम में आपका अर्सर पितिसत समुद्री द्वारा ही किया जाता है ठीक है अब हम बात कहते हैं पिरमुख समुद्री पतन भारत की साथ 7,516.6 कि लिए लबी समुद्री तट्रेका के साथ 12 पिरमुख और 200 मध्यम बार चोटे पतन है यह पिरमुख पतन देश का 95 पितिसत ब्यदे ब्यदे भारत की समुद्री तट्रेका कितनी है पत्चतर सो 16.6 जानि की 7,516.6 किलो मीटर तो के सुतंथा प्राप्ति के प्राप्ति के कच्च में कंडला पतन पहले पतन की रूम में विक्सित किया गया है यानि की कहने का मतलब है कि सुतंथा निस सो सेंतालीस के बाद जो कांडला पतन था, यह पिक्सित किया गया था ऐसा देश बिभाजन से कराची पतन की कभी को पूरा करने तथा मुंबई से होने वाले व्यापारिक दबाव को कम करने के लिए किया गया था कांडला जैसे देंदयाल पतन के नाम से भी जानते हैं आप लोग यह एक ज्वारी अपतन है यह जम्मु कस्मीर, हमाचल पिदेश, पंजाब, रियाणा, राजिस्थान, गुजरात के उद्धों के तथा खाद्यानों के आयात निल्यात को भी संचालित करता है मुंबई बेहतम पतन जिसके प्राक्तिक खुले विश्तित वस्तो चारूप होता से है मुंबई पतन के अधिक परिवान को ध्यान में रखते हुए इसके सामने जवाहलाल नहरो पतन विक्सित किया गया जो इस से इस पूरे छित को एक संभू मुंबई में पतन में जहाज पर्टे को हो ले जाती हुए समझ रहे है एक ट्रेक पतन की सुविधा भी पिदान कर सके लो हैस के निर्याद में के संदर में मार मागाव पतन देश का सबसे मत पूर्ण पतन है यहां से देश के कुल निर्याद का आधा यानि कि बचासफ पिती सा लोहे एस्क निर्याद किया जाता है यानि कि भीजा जाता है कर्णटक में इस्तित आपका नियू मैंग लोर पतन कुदे खाणों से निकले लोहे एस्क का निर्याद यानि कि बाहर भीजने का काम होता है सुदूर दच्चित बच्चित में कोचीन पतन है या एक लेंगून के महाने पर इस्तित एक प्राक्तिक पोतास रहे है नीम आंगलों पतन पर टेंक का द्वारा कच्चित तेल का निर्वहन देख रहा है आपको पूर्वी तटके साथ तमिलाणू में दच्चित पूर्वी छोर पर तूती कोरन पतन है या एक प्राक्तिक पोतास रहे है तता इसकी पेश्ट भूमी भी अतेंत समध्ध है अता यह पतन हमारे पड़ोसी देशों जैसे स्रिलंका हो गया माल्दीव आधी थतन भारत के ब्यापार को संचालित करता है चैन नहीं हमारे देश का प्राचिंतम किंतिम पतन है ब्यापार की मातरत है लदे सामान के संदर्व में इसका मुंबई के बाद दूसरा इस्थान है वेशा का अपना इस्तल से घरा गहराव सुरंचित पतन है प्यारम में यह पतन लोएस्क निर्याद के रूम में विक्सित किया गया था औरीष समय स्थित्म पारादी पतन वईसिसता लोइआस्क निर्याद करता है कोलकाता एक अत्यम्त अंत्त इससलिए नादिये पतन है यह पतन आपका गंगा प्रमपुत वेसिन की वेहथ वासमरत्विस्टमुमि की सेवाय पत करता है जुआरिया पतन होने की कारण तथा हुगली के तल छट जमाव से इसे नेमित रूप से साफ करना पड़ता है कोलकाता पतन पर बढ़ते व्यापार को कम करने ही तू हल्दिया सहाइट पतन की रूम में भी विक्सिप किया जा रहा है कोलका था पतन के व्यापर के को कम करने के लिए उस पर कम बाहर पड़े इसलिए मतलब वहां व्यस्त ना रहे इसलिए इसे बिकल्प के रूम में बिक्चिप किया गया बड़े आकार के कारगो को उठाने रखने की सुविधा से तूती कोरिन पतने यह यह लगे देख यह ओक देख रहे हैं आपको यानि कि सभी सुविधाये यहां में उपलब्द हो गई बायू परिवहन की अगर हम बात करें तो आज बायू परिवहन तीबितम आरामदाय बप इतिश्ठीत परिवहन का साधन है इसके द्वारा अती दरुगम इस्थानों जैसे उंचे परबत हो गए मरूस्थनों घने जंगलों लंबे समुदरी रास्तों को सोगंता से पार किया जा सकता है वायू परिवहन के हवाव में देश के तरुख पूर्वी राज्यों के वि जाने की सुध्या ना हो जहाँ आप सुचिए कि सडके मनने लाइक ना हो वहाँ भी आप हवाई या आज के द्वारा पहुंस सेंते हैं एक समय आप सुचिए कि आपक यहां से बौडर पर सेना को बेजना बहुत कठिन होता था क्योंकि आप देखते थे वहाँ नादू सड लेकिन आप आप देखते हैं कि वहां भी पतर आपके हवाई अड़े बना दिये गए यह वहां भी जाकर कुछी पलों में आप किसे ना पहुच जाती है ठीक है सन 1903 में वाई परिवाहन का राष्टी कर्ण किया गया यानि कि सभी के लिए कोद दिये गए इसके द्वाद आप तर ये संक्रियाओं में तथा अगम्म बा दुल्लब्भू भावू जैसे उत्तरपूर वीराज जम्मू कस्मीर हमाचल पिदेश बा उत्तराकर्ण की आंत्रे छेत्रों में भी हेलिकोप्टर श्रिवाय उप्लम देख आता है इसे देख लिए आप लोग ये आपके समुद्री पतन है ये जवाला लहरू विशाकपटनम हल्दिया कोलकाता कांदला ये आपके क्या है समुद्री पतन मारमा गाओ निव मंगलोर चैन्नाई तूती कोरें कोची तूती कोरें ठी और जी ये आपके हवाई पतन है थिरू थिरू अनंत्पुरम फिर आप चाहे यहा आप लोग हैधराबाद को ले दीजिए सिवाजी नेता जी सुवाश्यंद बहुत एक कोलकाता बश्यम बंगाल में दिल्ली इंद्रा गांदी अंतराष्टी है अड़ा है अमरसर में राजा सांसी ठीक है यह सभी आपकी मुख पतन हो गया और समुद्री पतन हो गया हवाई पतन यानिकि हवाई इंडिया से समच में नहीं है कि बल उत्तरपूर्वी राच्यों में इन रिवाओं को आम आद्मी तक खुल उपलब्द करानें तो विसेस प्रवंजन किये गया याद रखिए अभी हाल अभी आपने देखा होगा यह उजना चली हुई थी उड़े भारती है हर भारती है समझ रहे हैं तो उसके दैज आप हर कोई उड़ सकता है सरच्ता किराया भी कर दिया गया है लेकिन आप सोच यह कितना भी सर्च्ता कर दिया आज लेकिन हर ब्यतरी उड़ने कि क्यावल उनकी कि बहिन करना बसकी बाग नहीं है क्योंकि हमारा देश बहुत गरीब है आपको लगता होगा उपर से देखने में लेकिन अभी आप समझगे कि एक ऐसे समूगी रहते हैं हमारे ऐसी एक बड़ी जलसंग क्या है जिन्हें खाने के लिए दोबक्त की रोटी के लिए भी लाले बढ़े रहती आप समझे कि बहुत बुरी स्थिति है आपको लगता है कि हम ठेक स्थिति में और आपके जो आकड़े आते हैं गरीबी के और अमीरी के यह भी बड़े दिल चस्में चौकाने वाले आप सोचिए आपके यहां उन लोगों को गरीबी की रेखा में रखा जाता है जो जिनके प अप सोचिए कि 1000 रुपे अगर आपके सहरों में 1000 रुपे महिने की खर्च अगर जुक्कन्य आय एउंग है उससे गरीबी की रेखा से उबाहर कर दिया जाता है और आप सोचिए गाव में 11,710 रुपे अगर इतना माल लिया है तो सोचिए दिन का खर्च आप साहर में रहत तो यह बहुत बड़ी आसा मानता है, आपको लगता है कि आप का देश अमीर है या इतनी गरीबी जन सक्या है, वो साकड़ों को देखिए कि उन ब्याकड़ी किस तरह से बनाया जाते हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि क्या इस्तिति है, संचार सेवाएं, जब से मानव पि या संदिस बिजने वाले की गत्ति भीहिन, रहते हुई भी लंभी दुरी का संचार बहुत आसान है, निजी दूर संचार तता जल संचार ने, में दूर दसन रेडियो समाचार पत, प्रेश, सनेमा, आदी, देश के प्रमुक संचार साधन है, भारत का डाक संचार तंत बि या द्वारा पहुंचाए जाते हैं, दूतिय से निजी की डाक में आपका रजिस्टर पैकेट, कितावें अख़बार, मैंगजीन सामिल है, धरातली डाक द्वारा पहुंचाए जाते हैं, और इने के लिए स्थल वजल परिवाहन का प्रियोग किया जाता है, बड़े सेरो ब्यापार चैनल, भारी चैनल, और दस्ता भी चैनल के नाम से जाने जाते हैं, यह आप देख रहे हैं, राष्टी राजमार एट पर एक आपका लीन कॉल बॉक्स भी डला हुए, एक समय सूची है आप लोग की चिस तर ऐसे व्यक्ति संपर्ख करता होगा अगर विदेश म तो आप एक पत्त लिखते होंगे, दो, साथ, दो, चार, दस दिन के बाद वो पत्त पहुच रहा है, उसके बाद दो, चार दिन के बाद होँआ से पत्त आ रहा है, आज आप देखिए कि आप लोग एक पल नहीं लगता है, एक मिनिट में फौन आप पात पूच लेते हैं, क्या हाल है, कमा रहे हो, क्या कर रहे हो, आप तो मैंने सुना है यह पता है, ओनलाइन मतलब चैटिंग-चैटिंग में इस तरह से कॉंटेक्ट होन लेगे हैं, कि आप अगर जम्मू कसमीर में रह रहे हैं, तो आपको दच्छन वारत के आनी के तमिलाडू में जाकर किसी से प्यार हो जाता है, ओनलाइन, सोसल मीडिया पर, या फिर आप जम्मू कसमीर, या फिर आप बिहार के किसी गाउन से रह रहे हैं, और मैंने सुना है किसी अमेरिकी लड़की से प्यार हो गया उसे, लड़की को, समझी है आप उस लड़की ने दोनों साधी भी की, तो आप बड़ा मतलब चलन हो गया, हम लोग बहुत आगे पहुच चुक हैं इस मामलेक, आप सोची, समझा रहे हैं, दूर संचार तंत में भारत, एसिया महादीम में अग्री है, नग्रियत शित्रों के अतरिक्त भारत के दो त्याई से दिख गाउं, स्ट्री दूरभास से कि विशेश प्रबंधन की, फूरे देश बर में एस्टेडी की धरों को भी नेमित किया है, यह सब सुचना संचार वा अंतरिक्ष पुरद्व की की, कि समन्विल विकास से ही संभव हो पाया है, एक कहानी बता था हूँ है, यह हमारी जिंदगी की बड़ी दिन चस्प कहान है, कि मैंने जब कॉल किया, एक बार आज से वही मैं बात कर सकता हूँ, आपका 2006-2005 के करीब की बात है, तो मैं मेरे पता जी बाहर रहते थे, और उहां उनके पास फॉन था, और हम लोग गाउंगे रहते थे, तो क्या हुआ कि उसके बाद कभी नहीं हो जाता है, गाउंबालों को ज्यादा सपने आते हैं, खराब खराब, सपने आ जाते हैं, कि यह हो गया, यह हो गया, तबियत खराब हो गई, यह हो गई, तो मेरी मम्मी बड़ी मतलब रोने मेरे की बिचार करने लगती है, नहीं सम बख्या नहीं हुगा तो बदा है मैं जाता हूं मतलब हमारे यहां से दो से चार किलो मीटर दूर एक गावा मतलब थोड़ा सहर ठीक है मतलब वहां सुग्धा थी तो उस समय पांच साथ रुपे एष्टडी का कॉल लिया करता था वह आदमे तो हम तीन मिनिट मतलब तीन से चार मिनिट बात किये और समझे आप लोग उस समय ग्यमू या कुछ लेकर हम लोग जाते थे बात करने के लिए भी समझ रहे हैं तो मतलब ये दो जा चार की साथ बात है तो आप समझे कि ग्यमू समय आपका वही 6-7 रुपे किलो 6 रुपे किलो साथ बिखता था और कम बिखता था इतना ही तो आप समझे कि अगर 5 किलो ग्यमू ले जाए तब जाकर 2-4 मिनिट बात हो पाती थी फिर उसके बाद हमारे यहां फौन आया आपने देखा होगा नौकिया का आता था बहुत पुराना सेट जिसे कितनी बार ही फोर दीजे गिरा दीजे उसी कुछ नहीं फर्क पड़ता था फिर वो फौन आया सबसे पहले फौन समझे रहें तो मंतलब बड़ी यादें पुरानी जुड़ी रहती हैं इस तरह की बातं भूलते ह मुखंते भी नहीं है क्या आप्स बहुत कुक्च का आनि हो तुर आप भी सेयर कर सकते नीचे जन संचार मानों को मनव्यवन्यंत्यकton के साथ बहुत से राष्ट्री कार्करवों बानीतियों के विशाय में जागू करता है इसमें रेडियो दूर्दर्शन समाचार पत्य पतिकाएं कितावें तता चल्चत संभलेते हैं आकास बाणी ओल इंडिया रेडियो राष्टी चित्री तता इस्थानिय भासा में देश के विविन भाग के व्यक्तियों हेतु मनुरण्जन मनुरण्जन ग्यांपर दक बखेत जगत समंधी कार्करव स्पिसारित करता है बारत में बरस बार अनेक समाचार पत्य सामवरीक पत्तिकाएं पिकासित की जाती है ये पत्तिकाएं सामरीक हुद्ने के नातियर जैसे मासिक सब्ताहिक क्योंकि आप जानते हैं कि हमारे यहां यही भासा कुछ जान्दा ही लोगों की द्वारा यूज़ की जाती है इतके बाद अंग्रेजी बाउदू के समाचर पत्वी हमारे यहां आते हैं बारत विस्व में सरवादिक चल्चित्रों का उत्वादक लिए यह कमाउदी वाले फिल्में वीडियो फीचर्स फिल्म छोटी वीडियो फिल्में बनाता है बारतिय ब विदेशी सभी फिल्मों को प्रिमार्ड करने कि अरिकार केंद्री ये फिल्म प्रिमार्डन बोर्ड यानि कि Central Board of Flame Certification को है पर आपका अंतराष्ट कि व्यापार राज्यों बादेश में ब्रतियों के बीच बस्तूं का आदान प्रिदान व्यापार कहलाता है वाजार एक ऐसी जगह है जहाहे इसका बिणीव होता है दो देशों के ब्यापार अंतराष्ट के ब्यापार कहलाता है यह समुद्री हवाई इस थलिये मार्गों दौना भी हो सकता है यह 22 इस थानी व्यापार सहरों कस्वों वाग adam में होता है राजिसनर ये व्यापार दो प्रियादिक राज्यों किमद्ध रहता है एक देश के अंतराष्टी व्यापार की प्रग्यति उसके आर्थिक बिर्भौर का सूचक"- इसलिए ऐसे राष्ट का आर्थिक बैरुमीटर भी कहा जाता है सबी देश अंतराष्टी व्यापार पर भी नेवा है क्योंकि संसादनों की उपलंता चित्री है और इनका वितरन आसमान है आयात तथा निर्याद व्यापार के गंड़क है आयात बा निर्याद का अंतर ही देश के व्यापार संतलन को निर्धारित करता है आप सोचिए कि अगर आपका निर्याद जानदा है और आयाद कम है तो तो आपकी ठीक इस्तिती है यानि कि आप दूसरे को बैच जानदा रहे हैं खरीद कम रहे हैं लेकिन आपका जब आयात जान्दा हो जाता है, यानि कि दूसरे देश से हम लोग जान्दा करीदते हैं, बेज़ते कम हैं, तो ये संतुलन, व्यापार संतुलन घाटा कहलाने लगता है। अगर निर्यात मूल आयात मूल जोसे अदिक है, तो से हम लोग अनुकूल व्यापार संतुलन कहते हैं, अगर इसके विपरीत है, तो निर्यात किया पेक्चा अदिक आयात आसंतुलिद व्यापार कहराता है। बिस्व के सभी भॉगली पिदेशों तथा सभी व्यापारी खंडों के साथ भारत की व्यापारी संब्देश भारत में रियात होने वाली पिरमुख बस्तुमों में रत रतन हो गया जवरात हो गया रसाइन एवाल सममादीत उत पाद एवाल किसी एवाल सम्मदीत उत अफपाद हैं भारत में आयात्वस्तवों में कच्चा पैठुलियम उत्पाद और रतन बाल जवाहारा आधार दात्वी मसी ने कृसी बार अन्य उत्पास सामने बारत अंतराश्टी इस तर पर एक सॉपक्यूयर महासक्ती की रूम में उबरा है तो था सूचना वरुदविकी की मात्यम से अत्य देख गिदेशी मुद्रा अर्जित करा है परेटन एक व्यापार की रूम में कैंसे भी हमारे देश में अर्दव्यवस्था में बहुत बड़ा युगदान मिलता है कई लोग इससे रोजगार भी बिलते हैं अब सोचिए आप कहीं मांग लीजे आग्राव ठीक है आगरा में गूमने के लिए लोग आते हैं तो हां होटलों का भी काम चलेगा क्योंकि खाना तो खाएंगे वहां रोकेंगे तो आप देखते हैंगे कि रेस्टोरेंट होंगे या फिर रहने हैं कि जो भी होटल होंगे उनका भी काम वहां जो ब्यक्ति काम कर रहेंग कि उनका भी रोजगारों से चलता है तो यह बहुत बड़ा इस्सा देता है में अर्ध्वयोसा में यूगदार करता है पिछले तीन दसकों में भारत में परेटन उद्देव में महत्पून बिद्दी हुई है एक सोपचास लाग सी अधिक बेक्थी परेटन उद्देव में प्रितेक चरूप सी सलगन है परेटन राष्टी एक्ता को पुरुसायत करता है तिथा इस्थानी हस्तकला और सांस्कितिक उद्दुगों को भी पेसेत दीता है परेटन को बड़ावा जयने के परियास भी किये जा रहे है आपके अरवना चल्पेदेश हो गया बुलंद हो दी जा रही मेडिकल टूरेंज छित इंडिया रैंक्ट वर्ड फॉर्थ बेस्ट फॉलिडी हेवन चौत्रे नमबर परवारत तो चलिए इससे आपके कुश्टेंस दिए गए इसी अधिया से समझ दिए और यहां पर रखिए आपक आपको बहुत कुछ मदद मिलेगी इससे आपको बहुत कुछ मदद मिलेगी इससे झालцию है तो अभी तक हम लोग कक्छा चटवी क सबी जğer लिए ज्यूरूरी है उन्हें कपर करके कुकर कुआं कप्छा दस्वी की पी दो बुख और बचती है कपुए गरेंयों और सभी इसके लेक्षरों की बात करेंगा हम लोग कक्छा चटवी से कक्छा पूरी बार भी तरके आपको सभी मिलेंगे NCEIT कून कवरेज के नाम से जो पिले लेश्टर सूची है उसी में डले रहेंगे टीक मिलते हम लोग आगे एक नई बुक के साथ